हलो ब्रीबन नमश्कार वेलकम टू लेट्सक्राइग यूपी अशी से हिंदी मैं प्रोफेसर सुनी लविवक्ति दिल्ली मुघर्जी नगर से आप सब का स्वागत करता हूं बच्चों क्लास थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गए थी कंटेंट कट रहा था लेकिन फिर से हम मैं क क्लास स्टार्ट कर रहे हैं और रिज्वाइन अपने अपने दोस्तों को जो भी हैं उनको मैसेज कर दीजिए को सब रिज्वाइन कर लें क्लास ठीक हो गई है क्योंकि रोकने का कोई फायदा नहीं था तो आज हम लोग सेवन्थ क्लास की हिस्ट्री यानि चेप्टर नंब 3 से चेप्टर नंबर 10 तक कंप्लीट करेंगे मेरे प्यारे बच्चो और पूरा फोकस प्रिलिम्स पर रहेगा हिस्ट्री प्रिलिम्स यानि 2023 का 24 का प्रिलिम्स और उसके साथ ऑप्शनल और GS1 मेंस भी आपको जहां जहां आएगा कंटेंट वो बताता चलूंगा लेकिन मै ने जैसा कि कहां मेरा हमेशा से फोकस रहता है किस चीज़ पर मेरा फोकस हमेशा से रहता है कि इस मतलब मेंस पर लेकिन अभी मेरा पूरा फोकस हो गया है प्रिलिम्स पर तो सब कुछ परफेक्ट है बच्चो एक बार फिर से बताते सारा चीज़ परफेक्ट है तो हमें ज इंडिया का largest learning platform, unacademy, इंडिया के top educators के साथ आप अपनी UPSC की journey यहाँ पूरा कर सकते हैं, उनी में से एक मैं हूँ, और इस experience का फायदा उठाएं, और आप हमेशा देखें कि पढ़ें उन से, जिनका इस exam में एक experience है, तो मैं इस exam में interview दे चुका हूँ, तो इस से आपको होने का फायदा आपको हमेशा मिलेगा मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान रखेगा, तो चलिए, आगे बढ़ते हैं, और unacademy का UPSC, CSE, GS subscription, प्लस, iconic, iconic unacademy का personal mentorship program है, इसके साथ जो है light यानि test series, तो कोई साब या आप unacademy पर ले, इंडिया का best platform है, याद रखेगा, इस से best platform नहीं है, UPSC की त्यारी के लिए, इसके live code ही मेरा code है, इसी को यूज करके आप admission लीजेगा, तब आप मेरे साथ मेरे group में जुड़ पाएंगे, और मेरे पहरे बच्चों, आप EMI के साथ admission ले सकते हैं, EMI के साथ admission कैसे लें, उसके लिए ये number unacademy ने जारी किया है, UPSC super combat unacademy conduct कराता है, और ये मतलब देख सकते हैं, 4 करोन से ज़्यादा की scholarship, यानि scholarship की scholarship test की test, प्रतेक संडे सुबाई 11 बजे, ये आपको देना चाहिए, और जो भी बच्चे UPSC की त्यारी यहाँ unacademy पर करेंगे, मेरे साथ 2023, 2025 में अगर आप मेंस लेखना चाहते हैं, प्री पास करना चाहते हैं, तो आप मेरे साथ जूड़ सकते हैं, और ये मेरे counselor का number है, आप यहाँ पर connect हो सकते हैं, मेरे प्यारे बच्चों ध्यान रखें, और Hindi literature optional, जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं, वो तुरंट join कर ले, admission open है, close होने वाले हैं, और history optional, जल्द ही सुरू करने वाला हूँ, और जो भी बच्चे ये lecture देख रहें, उनसे कहूंगा, कि वो YouTube पर साम कुछे बज़े, दा हिंदू का मेरा analysis जरूर देखें, और वो बिल्कुल live देखें, यानि recorded ना देखें, चुकि live जब आप देखते हैं, तो ऐसा लगता है, कि आप offline देख रहें, क्या देख रहें, बिल्कुल offline देख रहें, तो चलिए, start करते हैं, आज की अपनी class मेरे प्यारे बच्चों, लेकिन उसके पहले, मैंने इतिहास बिशे को क्यों पढ़ाना चूज किया, मेरा experience इसमें अच्छा खासा रहा है, यानि मैंने BA किया history में university आप लाबाद से, इसके बाद मैंने MA किया history से university आप लाबाद में, इसी history बिशे से देख सकते हैं, UGC net qualify हूँ बच्चे, history बिशे स से ही, और उसके साथ साथ एक प्रतिस्ठित university में, मेवार university में मैं इतिहास बिशे का professor भी हूँ, और UPSC का interview भी मैंने इसी इतिहास बिशे से दिया है, तो एक अच्छा खासा experience इतिहास में, अगर आप अपना optional इतिहास लेते हैं, तो आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं, चलिए हम chapter 3 पढ़ाएंगे, तब chapter 2 का आपको जो अभ्यास प्रस्ण होता है, जो solution होता है, वो कराएंगे, जिससे आपका chapter 2 revision हो जाए, सभी बच्चे ये याद रखें कि chapter number 3 से chapter number 10 तक हम आज complete करेंगे, यानि complete NCRT 7th class की हो जाएगी, और ये बिल्कुल compare मत करिए कि daily और Sunday क्या होत है, यानि Sunday को अगर मैंने एक NCRT एक बार में complete करा दी, तो आपको कितना फायदा होगा सोचिया, या मान लिजे एक NCRT दो बार में खतम हो रही है, तो भी आपको कोई नुक्सान नहीं है, क्योंकि आपका समय बच रहा है, यानि आप एक साथ पूरा का पूरा NCRT पढ़ ल नए राजा और उनके राज जोडे बनाओ, तो जोडे बनाओ यानि जैसे गुर्जर प्रतिहार किस छेतर में साथन करते थे, रास्टकूट किस छेतर में साथन करते थे, पाल और चोल, तो आप एक बार देखें, ये लोग कहां साथन करते थे, मेरे प्यारे बच्चे, तो यह सब आप याद करते चलिए पहला कोशन यह हो गया और यही प्रशन UPSC में पूछा जाता है जैसे देखे सुमेलित कीज़े यानि ऐसे ही देगा सासक बंस और उसके बाद यहां देगा उनका चेत्रा तो कौन सुमेलित है सुमेलित नहीं है ऐसे प्रशन है कौन मैच है तो ऐसे प्रशन आप से पूछे जाते हैं तो आपको तैयार रहना चाहिए मेरे प्यारे बच्चों अब देखे जैसे दूसरा कोशन पहला कोशन हो गया दूसरा कोशन हो गया त्री पक्षिये संगर्ष में लगे तीनों पक्ष कौन कौन से थे तो मेरे प्यारे बच्चों कौन कौन से थे त्री पक्षिये संगर्ष में चलो पटाफट बताते चलो त्री पक्षिये संगर्ष में उत्तर है गुरजर प्रतिहार थे राष्टकूट थे और पाल थे दो उत्तर भारत की सक्तियां थी गुरजर प्रतिहार और पाल और बन सकता है अब इसके बाद मेरे प्यारे बच्चे ये भी देखे ये question भी prelims में आ चुका है अगर आप previous years question चेक करेंगे चोल सामराज में सभा यानि जो सभा होती थी उसकी जो समितियां होती थी यानि सभा की किसी समिति का सदस्य बनने के लिए आविश्यक सरते यह हम कह सकते हैं आविश्यक योगताएं क्या थी what were the qualifications necessary to become a member of a committee of the Sabha इंदा चोला एंपायर तो चोल सामराज में सभा की किसी समिति का सदस्य बनने के लिए आविश्यक सरते क्या थी अब देखे चोल सामराज में सभा की किसी समिति का सदस्य बनने के लिए यह सरते आविश्यक थी पहला कोई वीव्यक्ति जो सदस्य परना चाहता था उसको भूमी का स्वामी होना चाहिए और ऐसी भूमी का स्वामी होना चाहिए जहां से भूराजस वसूला जाता है लेंड ड्रेवन्यू वहां से लिया जाता है ऐसा नहीं किसी भी भूमी का स्वामी है फिर उसके बाद उसका अपना घर होना चाहिए उसकी प्रशास्निक मामलों का जानकार हो यानि क्या क्या क्वल्टी इसके लामा देखे रिपिटीशन ना हो इसलिए पिछले तीन बर्सों में किसी और समीति का सदस्य से ना रहा हो और इसके लामा उसके उपर कोई बकाया ना हो यानि वह अपने और अपने संबंदियों के खाते जमा करा चुका यानि जो भी उसने उधार वगरा लिया है वो सब जमा करा चुका हो ठीक है किसी भी प्रकार का उसे ठीक है मेरे प्यारे बच्चो ठीक है क्लियर हो गया ठीक है अब अगला कोशन आता है द्यार नखेंगे क्या आता है अगला कोशन चाहमानो यानि चौहान साँसकों के नियंत्रण में आने वाले दो प्रमुख नगर कौन से थे? तो अब आप कहेंगे सर ये क्यों पढ़े तो ऐसे नहीं पुछेगा चाहमानों के नियंत्रण में, लेकिन वो पूछ लेता है जैसे मैच करने के लिए, जैसे सुमेलित करने के लिए मुख नगर चामान तो देली जिसे इंद्रप्रस्त भी का जाता था और अजमेर तो चौहान दिल्ली और अजमेर दोनों से कनेक्टेट थे यहां से वो साशन करते थे मेरे प्यारे बच्चो फिर एक प्रश्ण पूलता है कि रास्टकूट कैसे सक्षिशाली बने यानि रास्टकूट टाकत वर क्यों बने तो अब रास्टकूटों के बारे में देखे पूरी जानकारी इसलिए मैंने का अभ्यास प्र प्रश्ण जैसे आज यह द्यान रखेगा तो पहले प्रश्ण कर लेते हैं फिर मैं अपनी बात करता हूं रास्टकूट कैसे सक्षिशाली बने आप देखे रास्टकूटों के बारे में सारी जानकारी यहां पर आपको मिलने वाली है प्रारम में रास्टकूट बच्चे ये मत सुचना मैं खड़े होके पढ़ा रहा हूं, बैट के पढ़ा रहा हूं, आप केवल मेरे साथ इस content में डूब जाईए, मैं फिर इक बात कहना चाहूंगा, कोई भी बच्चा ये नहीं सोचेगा कि सर खड़े होके पढ़ा रहें कि बैट के पढ़ा रहें, लगबक 5-6 गंटे की क्लास चलेगी, मैं पहले बता रहा हूं, लगबक 5-6 गंटे की क्लास चलेगी, तो खड़े हो करके पढ़ाने में समझ्या हो जाती है, ठीक है न, धान रखेगा, तो इसलिए बैट के पढ़ाने का संकल्प लिया है, तो आप लोगो को क्या करना है, केवल मेरे जो मैं PT बोलू, तो PT पर focus करिये, मेंस बोलू, तो मेंस पर focus करिये, इंटर्वी बोलू, तो interview focus करिये, यानि जहां पर भी मैं focus कराऊं, आपके लिए focus content होना चाहिए, मैं नहीं कि सुनील अभिवक्ती बैठे है, नहीं बैठे है, फोटो दीख रही है, फोटो नहीं दीख आपको अरजुन की तरह केवल चिडिया की आँग, या मचली की आँग, चिडिया और मचली की आँग दोनों में से दोनों दिखाई देनी चाहिए, यह हमें से, यानि अपना target देखना है, और आपका target क्या है, सुनील अभिविव्यद्थी कितने जोर से बोल रहे हैं, नही आपका target है prelims, आपका target है mains, आपका targets है interview, तो सुनील अभिवक्ति किसी भी position में अगर आपको ये तीनों पास कराने की स्कितिती में है, तो आपको ये कत्ता ही नहीं सोचना चाहिए, कि वो बैट के पढ़ा रहे हैं, या कड़े हो के पढ़ा रहे हैं, या कैसे कर रहे हैं, कैस साथ आप सब भी डूब जाएए, अब हम content के लावा किसी चीज पर विचार नहीं करने वाले हैं, राष्ट कूट कैसे सक्तिशाली बने, पहला topic आपके सामने आता है, मेरे प्यारे बच्चों प्रश्न के रूट में, तो राष्ट कूट कैसे सक्तिशाली बने, क्यों ये प coordinate थे, तो प्रारम में राष्ट करनाटक में सासन करने वाले चालुक के राजाओं के अधीनस्त थे, यानि उनके अधीन थे, इसलिए पुछा कैसे ताकत वर बने, तो मेरे प्यारे बच्चों, आठवी सदी के मद्ध में, एक राष्ट कूट सासक थे, जिनका नाम था दंत दुर्ग, तो इस राष्ट कूट सासक दंती दुर्ग ने क्या कहा, कि भाई हम अब करनाटक के चालुक के राजाओं के अधीन नहीं रहेंगे, कहा कि, और फिर उसने उन्हें हराया, और स्वतंत्र राष्ट कूट राजवन्ष की अस्थापना करी, और उसने हराने के चालुको याद है, पटा-पट बताएं, चली बताईए, तो उसने हरने गर्व नामा कि एक अनुस्थान कराया, और ब्रामणों की शाहता से, तो हरने गर्व यग उसने क्यों कराया, ये प्रिलिम्स का कोश्चन है, कि हरने गर्व यग क्या है, नंबर वन, दूसरा हरने ग पीटी के रूप में आपको जानी चाहिए तो हिरन गर्वियक किस ने करा है तो आपको पता है राष्ट कूट सासक दंती दुर्ग ने करा है पहला पॉइंट आपका किलियर हो गया अब दूसरा पॉइंट आपके सामने ये आता है कि हिरन गर्वियक क्यों तो हिरन गर्वियक ये कराया जाता था आई हो दोनों point clear होगे एक बार सारे बच्चे बताएं क्या हिरन्य गर्वियक ये clear हो गया ठीक है किसने कराया number one और दूसरा क्यों कराया तो किसने और क्यों यानि ये point ध्यान रखेगा फिर इसके बाद नए राजवनसों ने स्वगिर्थी हासिल करने के लिए क्या किया ठीक है नए राजवनसों ने स्वगिर्थी हासन करने के लिए ब्रामणों की सायता से रहन ने गर्व नावा के अनुस्टान किया ये मैंने आपको बताया देखे अलग से ही फिर एक और प्रशन था नमबर तू में तमिल छेत्र में किस तरह की सिचाई व्यवस्ता का विकास हुआ वाट काइंड आफ इरिगेशन वर्क्स वर्ट डेबलड इन्दा तमिल रीजन तो अब योसे तमिल छेत्र में सिचाई की व्यवस्ता क्या क्या थी याद रखेगा यानि कि डेल्टा चेत्रों में बार्ट को रोकने के लिए तटबंद बनाए गए और पानी को खेतों तक ले जाने के लिए नहरों का निर्मान किया गया कुछ इलाके में कुएं को दे गए और कुछ इलाकों में बारिश के पानी को इकठा करने के लिए विशाल सरोवर बनाए गए तो इस परकार की चीजे भी आप ध्यान रखें इंसे आटी में है तो क्या पता एक्जाम में आ जाए फिर देखे चोल मंदिरों के उपर प्रस्ण है कि चोल मंदिरों के साथ कौन कौन सी गदविदियां जोड़ी होई थी मेरे प्यारे बच्चों तो याद रखेगा चोल मंदिर में केवल पूजा और अराधना नहीं होती यह पीटी का कोईश्चन है कि चोल मंदिर में क्या-क्या जो है कारिक्रम होते थे तो केवल पूजा और आधना नहीं होती थी वह आर्थिक समाजिक और सांस्कृतिक जीवन के किंदर थे यानि वहाँ पर आर्थिक गदविदियां भी होती थी समाजिक गदविदियां भी ह होती थी आप ध्यान रखेगा तो आप देख सकते हैं यह सब आपको देखने की जरूरत नहीं है ठीक है ना चातर स्वयम करें मैपिंग और अब देखें जिस तरह के पंचायती चुनाओं हम आज देखते हैं उनसे उत्तर मेरूर के चुनाओं तो आपको पता होगा यह चो के साच मिलते हैं तो उत्तर मेरूर चोल सासक परांतक इसका नाम रता उसी काभिलेख है चोल सासक परांतक काभिलेख है क्या उत्तर मेरूर उत्तर मेरूर एक अभिलेख है इसको रट लीजेगा और यहीं से यानि चोल काल के चुनाओं के साच मिलते हैं कौन से चुनाओं के चुनाओ समितियों के चुनाओ याद रखेगा तो आप देखें बर्तमान के पंचायती चुनाओ उत्तर मेरूर से मिले हैं लेकिन बर्तमान और उत्तर मेरूर के चुनाओ दोनों अलग होते थे यानि दोनों की सर्तें अलग होती थी क्योंकि जो बर्तमान के पंचायती चुना है उसमें सारभावमिक बयस्क मताधिकार है ठीक है ना जबकि उत्तर मेरुर के चुनाओं में लाटरी पद्धती के आधार पर चुना होता था ठीक है तो ये सारी चीजें हैं तो ये आप धान रखें बर्तमान के जो पंचायती चुना होते हैं उसमें नागरिक बिभिन प्रतियोगियों के गुणों और गुणों के आधार परियोग्य परत्यासियों का मतान दौरा चैन करते हैं जबकि उत्तर मेरुर नहीं चोलकाल के चुनाओं पूर्ण रूप से प यह भाग नहीं लेती थी यह आप ध्या ना क्या था च्छोल काल में स्थियां चुनाओं में भाग नहीं लेती थी kate आप दिन देख सकते हैं हम लोग chapter two complete कर चुके हैं एक बार सभी बच्चे अपने अपने लिए clap करें, chapter number 2 हमारा complete हो गया, अब हम पढ़ेंगे, यानि आज से, यानि chapter number 3, chapter number 4 और आगे की सारी चीजे मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, तो chapter number 3 स्टार्ट हो गया, दिल्ली के सुल्तान, इसको बेटा, केवल GS prelims चुकी, ये mains GS में नहीं है, ये पहले तो इसकी यानि कोई भी chapter हम पढ़ने जा रहे हैं, जहां रखेगा, कोई भी chapter हम पढ़ने जा रहे हैं, तो हम क्यों पढ़ने जा रहे हैं, ये ही प्रस्ण आपके मन में आना चाहिए था, अगर आप UPSC किलियर करना चाहिए, तो GS prelims, यानि इसके लावा, ये GS mains में इसका कोई रोल नहीं है, ये आप एकदम एलट रहेगा, GS paper 1 में जो history में वहाँ पर इसका कोई रोल नहीं है, तो इसलिए ये केवल prelims और optional वाले जो इतिहास के हैं, उनके लिए हैं, तो उनके लिए जो जो आएगा उनमे, optional history का भी यहाँ पर material आपको मिलेगा, ठीक है न, कुछ question भी लग सकते हैं, यानि जो आज पढ़ेंगे दिल्ली के सुल्तानों के बारे में जानेंगे, ठीक है न, फिर ये जानेंगे दिल्ली सल्तनत का विस्तार कैसे हुआ, फिर हम अगला खिलजी और तुगलग बंस के अंतरगत, यानि यहीं से question आएगा, क्योंकि सबसे प्रसिद्ध खि एक content दिया गया है, यहाँ पर दिल्ली के सासकों में बहुत important, तो सबसे पहले देखिए, यह chronology दी हुई, इसको आपको याद करना पड़ेगा, यह क्या है, chronology है, जिससे आपको याद करना पड़ेगा, मेरे प्यारे बच्चों, आपके पास anxiety होगी होगी, तो देखिए, यहाँ से prelims के question है, मतलब यह एकदम आपको याद करना पड़ेगा, तो दिल्ली में राजपूत बंस सबसे पहले आया, तो आप देख सकते हैं, तो यह सबसे पहले तोमर सासक आये, फिर अनंग पाल, फिर चोहान, फिर पिर्थिवी राज चोहान, यह सबका नाम लिखा प्रारंबिक तुर्की सासक, बारा सो छे से बारा सो नब्बे तक यह तुर्क सासक, तो सबसे पहले कुत्व बुद्धी नेवक आएगा, जो बारा सो छे से बारा सो दस तक सासन करेगा, मेरे प्यारे बच्चों, फिर समसुत दिन इल्दुत में शायेगा, जो बारा सो दस से 1236 तक सासन करेगा फिर रजी आएगी जो 1236 से 1240 तक सासन करेगा और फिर बहुत छोटे छोटे सासक आएंगे उनकी जानकारी यहां नहीं दी गई है फिर इसके बाद गया सुद्दिन बलबन यानी 1240 के बाद 1260 तक 1240 से 1260 तक बहुत से सासक आए गुलाम बंस में लेकिन उसके बाद गया सुद्दिन बलबन आया 1266 से 1287 तक यह सब कमजोर सासकते इसलिए उनके बारे में यहां जानकारी नहीं दी गई है तो वो हमारे सास बंस के बाद खिलजी बंस आता है एक नया राजमन सासन करने आता है पॉइंट को आप ध्यान रखेगा और इसमें सबसे पहले जलालुद्दीन खिलजी आता है जो 1290 से 1296 तक शासन यानी 6 बरसों तक शासन करता है फिर अलाउद दीन जाने कितने प्रशन बन सकते हैं पार इग्जांपल जैसे निमलिकित में से किस सासक का सम्बंद बाजार व्यवस्था से माना जाता है तो जितने इंपॉर्टेंट सासक हैं यही एंसियाटी खूबी है कि उनका यहाँ पर केवल नाम दिया गया है तो आप सोयम भी जब पढ़ें किसी बुक से तो आप इसी हिसाब से पढ़ें दयान रखेगा अब इसके बाद तुगलक बंस है जो है सासन किया इन पर भी कोशन बनेगा फिर उसा तुगलक ने 1351 से 1388 के बीच सासन किया तो आप देख सकते हैं यानि जो भी महतपूर्ण है वो सब दिया गया फिर इसके बाद खिलजी बंस तुगलक बंस के बाद आ जाएगा सयद बंस जिसमें खिजर खान अंतनत पर आएगा लोधी बंस जिसमें बेलो लोधी प्रसिद्ध है 1451 से 1489 तक तो मेरे प्यारे बच्चों यानि दिल्ली पर किसने सासन किया कुरोनलाजी बनाई सबसे पहले राजबूत राजबंस फिर तुर्की सासक फिर तीसरा खिलजी बंस फिर चौता तुगलक बं हैं जो ऑप्शनल हिस्टरी के बच्चे हैं आप इंसियाटी के सारे मैप जरूर देखिएगा ध्यान रखिएगा ठीक है यह महतपूर्ण है आपसको जैसे क्या-क्या महतपूर्ण में बता देता हूं एक तो आपको मुल्तान पता होना चाहिए मुल्तान कहां पर है फिर इ इसके अलावा जो है बनायू पता होना चाहिए इसके अलावा हासी पता होना चाहिए इसके अलावा अजमेर पता होना चाहिए इसके अलावा रणथंबहौर पता होना चाहिए आपको ग्वालियर पता होना चाहिए आपको अवद पता होना चाहिए आपको बनारस पता होन ने बताये कौन-कौन सा अस्थान आपको जानना चाहिए यहाँ पर वो है ध्यान रखेगा अब हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं देखे प्रीबिएस येर्स कोश्चन और सब्जेक्ट हिस्ट्री कुछ कोश्चन यहाँ पर रखे हुए आप देखेगा यानि यह ऑप्शनल के कोश्चन है जैसे 2018 में पूछा कि दिल्ली सुल्तानों के अधिन वस्त्र प्रोद्धों की यानि टेक्स्टाइल टेक्नलोजी में क्या-क्या उन्नती हुई याद रखेगा ठीक है न तो कौन-कौन से अडवांसमेंट आए कौन-कौन सी उन्नती हुई बस्त यानि अब हम ध भावना से इंकार नहीं किया जा सकता है तो हम देखेंगे भाई बस टेक्नलोजी के बारे में क्या-क्या चर्चा है है भी या नहीं फिर देखें 2018 में कोश्चन आया है मुहम्मद तुगलक द्वारा बिश्मांग अमीरबर्ग के निर्मान किनीत ने दिली सल्तनत के विखं इस ना डिली के पतन के क्या कारण अब यहाँ यह कि पूच रहा कि दिली के पतन में क्या मुहम्मद तुगलक की अमीर बरके उसने अमीर बरक में यानि आब सभी को सामिल पहले क्या होता था कुछ चुनिंदा बर्गों के लोग ही इसमें सामिल होते थे उसने सभी को सामिल कर लिया तो क्या इसके कारण से दिल्ली सल्तनत का विखंडन हुआ ऐसा पूँच रहा है तो इसका सांग या ए्ट्रोजेनस अमीरबर्ग का निर्मान यानि अमीरबर्ग में सभी को सामिल करना तो आप देखे आब हम लोग चेक करेंगे यह अमीरबर्ग कौन था जो शासन प्रसाशन में मुक्य भुमिका निभाता था तो हम हम चेक करेंगी कि यह वर्ड आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं फिर 2017 में भारत के सांस्कृति की त्यास में इग्रहमी बरहमी सदी इस्वी में कौन सी घटनाएं महतवपूर्ण हुई है तो हम अभी चेक करेंगे इग्रहमी बरहमी सताब्दी में क्या-क्या महतवपूर्ण प्र उपरेखा प्रस्तुत कीजी यानि गैर किर्षी यानि उद्योगों के बारे में बताईए और अर्बन एकोनामी के बारे में बताईए तो हम चेक करेंगे अभी कि गैर किर्षी क्या क्या चीज उत्पादित होती थी यानि उद्योग कैसे थे सल्तनतकाल में अर्बन एकोनामी हम दिल्ली सल्तनत पढ़ रहे हैं तो obvious है इसकी भूराजस्व प्रडाली को जानेंगे फिर इसके बाद हम न्याईक प्रशासन को जानेंगे जो डिसियल एड्मिस्ट्रेशन को की क्या ये वर्ड आ रहे हैं तो देखें, NCRT पढ़ने पढ़ते समय अगर आप previous years के question optional वाले बच्चों के लिए कर रहा हूँ आप रख लेते हैं तो जो chapter पढ़ने जा रहे हैं वहाँ से जितने भी question आए हैं आप ऐसा खुद भी कर सकते हैं smart बच्चा वही होगा जो teacher से idea लेगा और खुद क्या करेगा खुद practice करेगा मैं यहाँ idea भी दे रहा हूँ और practice भी करा रहा हूँ तो आपको दोनों चीज़ करा रहा हूँ लेकिन आप खुद भी कर सकते हैं खुद भी कोशिश करेगा यानि मैं NCRT पढ़ने का तरीका सिखा रहा हूँ कि जो terminologies optional में आ रही है उसको आप underline कर लीजे केवल terminology को देखे मैंने पुरे question को जो है इस प्रकार से गोल घेरे में नहीं लिया केवल जो काम का है तो हम चेक करेंगे भाई दिल्ली सल्तनत पर हम एक chapter पढ़ने जा रहे तो क्या land revenue system के बारे में कोई बात है क्या judicial administration के बारे में कोई बात है इस हिसाब से फिर जैसे 2014 में आया सल्तनत काल की अस्थापत तिकला अब लोग अब आपके सामने आ गया architecture after सल्तनत period तो सल्तनत काल की अस्थापत तिकला की technology कैसी थी याद रखेगा उसकी salary कैसी थी तो अब हम यहाँ पर चक करेंगे कि भाई architecture after the सल्तनत period कुछ दिया है यानि सल्तनत काल के स्थापत तिकला कुत्व मिनार और यह सब जवाब पढ़ते हैं तो क्या उसके बारे में इस anxiety में कुछ कही गई है अगर कुछ कही कही उसको हम नोट कर लेंगे तो हमारा सेबंध क्लास के anxiety से यह optional कर कितना content त्यार हो रहा है हो रहा है कि नहीं हो रहा है अचली बताए मुझे हो रहा है कि नहीं हो रहा सारे बच्चे बताए तो इस हिसाब से आपको त्यारी करने है बच्चे मजा आ रहा है कि नहीं मजा रहा है 2014 मजा आ रहा है कि नहीं मजा रहा है यानि optional वालों को तो मजा रहा होगा फिर कहरा सल्तनत काली राज़त तुका सिद्धान अब देखे यानि राज़त तुका सिद्धान यह क्या था भाई का परिक्षन कीजिए और विबिन सुल्तानों की काल में इसमें आए परिवर्तनों की विवेशना कीजिए तो अब राजत तुक अब पीटी में यही पूँश सकता है कि राजत तुक किस सिद्दान से क्या तात पर रहे तो हम NCIAT में सर्च करेंगे राजत तुक का सिद्दान राजत तुक का सिद्दान मतलब एक सासक किस एप्रोच से किस दृष्टिकोंड से सासन कर रहा है उसी को हम बोलते है राजत तुक का सिद्दान ध्यान रखेगा तो बल्मन का कैसा था ठीक है अलाउद दिन खिलजी का राजत तुक का सिद्दान मतलब राजिक के सासन करने का सिद्दान कों उधारता के साथ करता था कौन सकती के साथ करता था तो राजत तो के सिद्दान अब हम यहां चेक skilled एक प्रिष्ट भूमी अच्छी सी बन गई क्या हो गया मेरे प्यारे बच्चों एक प्रिष्ट भूमी अच्छी सी बन गई ही सभी लोग सेशन को लाइक जरूर करते चलेंगे जो बच्चे बात में कनेक्ट हो रहे ठीक है किसी बच्चे ने वालेकुम सलाम लेका एक वालेकुम दिल्ली के सुल्तान हमने अध्याय दो में देखा क्या देखा कि कावेरी डेल्टा जैसे बड़े जैसे छेत्र बड़े राज्यों के केंद्र बन गए थे यानि जहां पर उत्पादन की सक्ति होगी राज्य वहीं बनेगा भाई कावेरी बनेगा की नहीं बनेगा जहां पर अरे जहां पर बसावट हो उत्पादन करे ठीक है तो ऑब यसाес कावेरी इसे कहानी बताई गई है LIK Art सोचना है कि इसमें कोई प्रस्ट न है आपके लिए आपको बस यह यहां पर सोचना है कि कावेरी डिल्टा जैसे छेत्र बड़े राज्यों के केंद्र बन गए थे ठीक है ना अब हम आते हैं क्या आपने गौर किया कि अध्यायदो में ऐसे किसी राज्य का जिक्र नहीं है ज पीटी कोशन महतरपूंड चाहर बना अब पिटी का कोशने प्रिलिम्स का कोशन है बच्चे दान अरक्केगा कि कि दिल्ली कम video को एक प्रमुख सहर के रूप मे कम सामने आया कि या कशिद्ध हुआ A, 14th century, 14th century, 14th century, ऐसे UPSC पूछ लेता है, हमें लगता है B, 12th century, C, 13th century, D, 11th यानि एक गरहमी शताब दी एंसर क्या होगा, और यह से आपने पढ़ा 12th century, तो आपको पता चला Otherwise, आप इतना सरल प्रस्ण exam में गलत करके आ सकते थे, याद रखेगा तो हमें क्या देखना है मेरे प्यारे बच्चे, content हम पढ़ रहे हैं, लेकिन हम content के साथ वहीं पर 360 degree mmcq, यानि 360 degree mind multiple choice question, 360 degree mmcq हम बनाते हुए चलेंगे ध्यान रखेगा, तो अब ये English medium के बच्चों के लिए same content है, रखा हुआ है दिल्ली के सुल्तान, ठीक है न, तो तालिका एक, यानि जो स्टार्टिंग में हमने table पढ़ा था, उसके उपर कहराय की नज़र डालिए तो हमने पढ़ी लिया, तो सबसे पहले, सबसे पहले यानि पहले पहले तोमर राजपूतों के काल में दिल्ली जो है, ठीक है न, चोहानों, सबसे पहले तोमर राजपूतों का control था, बारामी सदी के मद्ध में तोमरों को अजमेर के चोहानों ने परास्त कर दिया, तो सब से पहले तोमर राजपूत वहाँ पर थे नंबर वन दिल्ली में तो ये बहुत important है दिल्ली पर सरप्रतम किसका साजन था तोमर राजपूतों का फिर बारामी सदी के मद में वहाँ पर चौहानों जिने चाहमान के नाम से भी जाना जाता था तो चौहान और चाहमान ये ध्यान रखेगा अगर चौहान की जगा चाहमान सब्दा है तो भी आपको घबडाना नहीं है तो क्या है बारामी सदी के मद में तुम्रों को अजमेर के चौहानों जी ने चाहमान नाम से भी जाना ज़्याता था ने परास्त किया ठीक है ना तोमरों और चाहानों के राजिकाल में ही दिल्ली बानिज का एक महतवपूर केंदर बन गई यानि एक ऐसा केंदर बनी जहां पर ब्यापार बानिज ट्रेड बहुत अच्छे से होता था और दिल्ली मे सबसे पहले सबसे समरिद लोग कौन थे जैन ब्यापारी थे जिनों ने अनेक मंदिनों का निर्माण कराया ठीक है ना अब इंपॉर्टन्ट है देहली वाल क्या है अब ये पीटी में एक प्रस्ण आ गया है यानि यहां पर आपसे पूछेगा देहली वाल क्या है कितने ब मद्यकाल में देहली वाल क्या था तो यह एक सिक्का था ठीक है ना ठीक है तो कितने बच्चों को पता था देहली वाल तो देखी यही NCRT की खूब सूर्टी है निउ NCRT की भी इसके बाद old NCRT की भी कि हम यहां से बहुत अच्छी अच्छी चीजें ले सकतें तो यहां द भी डाले जाते थे जो काफी प्रचलन में थे तो देहलीवाल सिखा था यह दो कितनी मेरे सारे बच्चे बहुत ँनेस्ट है ठीक है ना तो देहलीवाल सिखा यहां से एक पीटी का कोश्चन हमें मिल गया आप देखे यानि इंस्यार्टी इंपोर्टेंट नहीं है जो नए ब पढ़ दे मैं एक एक लाइन नहीं पढ़ रहा हूं मैं यह बता रहा हूं कि यानि इस PPT में कौन से ऐसे अस्थल हैं जहां पर prelims का question चुपा हुआ है या आगे पढ़ेंगे मेंस का question चुपा हुआ है तो यह important होता है इसी pattern पर आपको पढ़ने इसलिए मैंने कहा और यह देखें English की बच्चों के लिए भी यह है ठीक है आप लोग PDF मांग रहें मैं वादा करता हूं कि अब मैं PDF एविलेबल करा दोगा और इस बार एक और वादा करता हूं कि आपको यही PDF दूँगा यानि यही PDF दूँगा जि कि नहीं आएगा के लिए रहे बच्चे तो यह PDF भी मैं दे रहा हूं आप लोग बस केवल enjoy करिये मेरे साथ तो तालिका एक फिर से यानि कौन बंस सबसे पहले आया तो सबसे पहले राजपूत बंस फिर तोमर चौहान यह सब मैंने बताई दिया एक बार हो चुका है कुछ भी कराने की मुझे जरूरत नहीं है जडाट अब आता है अब आया आईये देखें बारहवी सदी में डिली में चाहत आणों का सासन था तो अब आता है मेरे प्यारे बच्चों दिल्ली सल्तनत की अस्थापना कब हुई ये भी PT का question है दिल्ली सल्तनत की अस्थापना तो मेरे प्यारे बच्चों 13th century 13th century के आरंभ में ये पट्र शेया आप यात के लिए और English में भी ये content है ये देख सकते हैं the transformation of Delhi into a capital that controlled vast area of the subcontinent started with the foundation of Delhi in the beginning of the 13th century यानी 13th सतापदी के आरंभ में तो English medium के बच्चों के लिए भी यहाँ पर content है याद रखेगा तो ठीक है तो English medium में बच्चों भी घबडाएंगे नी चुकि history में क्या है terminology English medium के बच्चों को मैं कहना चाहूंगा याद रखेगा history में जो terminology है वो हिंदी और English में एक जैसी है जैसे देलीवाल सिख्के हमने पढ़ा तो उसमें English और Hindi में कोई अंतर नहीं तो इसलिए आप लोग को डरना नहीं है मेरे साथ बने रहना है याद रखेगा आगे बढ़ते हैं यहाँ से तो यह हो गया की 13 शताब्दी में दिल्ली सल्तनत की अस्थापना हुई यह पॉइंट आप ध्यान रखेगा ठीक हाना और पांच राजबंस थे पांच राजबंस थे जिनसे मिलकर दिल्ली सल्तनत बनी है पांच राजबंस थे यानि दिल्ली पहले कौन थे दिल्ली सल्तनत यह बहुत इंपर्टेंट है बच्चे यानि कितने बच्चों को पता था कि दिल्ली सल्तनत में पांच अगर मानलों पीटी में प्रश्ट पूछ लेता दिल्ली सल्तनत में चलो मैं पूछ रहा हूं आप लोग बताए दिल्ली सल्तनत में कितन कितने राजवन्सों ने सासन किया कितने राजवन्सों ने सासन किया अगर आपसे पूछ ले और उसमें आ जाए A A हो गया क्या यानि कि 5 B आ जाए 6 C आ जाए 4 D आ जाए 7 तो क्या आपने कभी ऐसा प्रश्ण बनाने के बारे में सोचा ये है UPSC और ये है सुनील सर की क्लास की यानि एक इक चीज केवल और केवल एक्जाम पॉइंटा भी उसे कोई ग्यान नहीं हमें जो भी पढ़ना है तो 5 आपने अभी अभी पढ़ लिया 5 कौन मेरे प्यारे बच्चो सबसे पहले तुर्क सासक फिर दूसरा खलजी सासक तीस बहुत अच्छा कर रहे हैं आप इसका मतलब आप चैंपियन है आने वाले समय में आप पक्का सेलेक्ट होंगे ध्यान रखेगा और जो नहीं सोचे थे मैंने सच्वा दिया आप भी सेलेक्ट हो जाएंगे ठीक है ना याद रखेगा ठीक है मेरे प्यारे बच्चों अब जिसे आज हम दिल्ली के नाम से जानते हैं उसके कई और नाम भी है जैसे देहली एक कोहना सीरी अलाव दिन ने बनवाया था एक दिल्ली जहां पना तो ये सब याद रखेगा ये सम नगर है जैसे प्रिलिम्स में पूछेगा अब देहली अकोहना क्या पूछेगा देहली अकोहना सीरी जहां पना ये सब्द सल्तनत काल में किस लिए प्रसिद्ध थे तो आप बताएंगे कि भाया ये नगर थे क्या थे ये नगर थे इस हिसाब से भी आपको पढ़ने की ज़रूरत है धान रखेगा अब जो धान रखेगा औप्शनल वाले हैं तो उनसे सीरी पूछ सकता है तो जो औप्शनल में मैपिंग आती है पेपर वन में 50 नंबर की औप्शनल वाले बच्चे जो हैं तो सीरी सीरी का अथाना निकाल लिजेगा मेरे प्यारे बच्चों सीरी आपसे पूछ सकता है ठीक है कुत्ब मिनार आप को टिक करिएं सीरी और कुत्व मिनार बाकी आगे जो भी होगा हुआ हम लोग पढ़ लेंगे ध्यान रखेगा तो यह हो गया आपका अब इसके बाद वही फिर से दिल्ली के सुल्तानों में त्यराहमी चौदाहमी सदी में दिल्ली सल्तनत की कुछ चुने हुए सहर मेरे प्यारे बच्चो तो तीन सहर यह तीनों सहर हमें से याद रखेगा दिल्ली सल्तनत के थे याद रखेगा अब आता है कि दिल्ली के सुल्तानों के बारे में जानकारी कैसे मिलती है हमें तो भाई पढ़ना है क्योंकि प्रिलिम्स मिया से प्रस्णाना है तो कहा गया भाई हमें अभिलेखों से भी जानकारी मिलती है, सिक्कों से भी स्थापत्य, यानि जो बावन निर्माण होता है, उससे भी पता चलता है, इसके साथ साथ फार्षी भासा में जरा देखियेगा इधर बहुत इंपोर्टन्ट है फार्षी भासा में जो इतिहास लिखे गए है ठीक है न, यानि जिन बहुत से इतिहास का रहा है जो से मिनहाजुद दिन सिराज का नाम आपको याद होगा, मैंने पिछली कलास में बता आया था कि मिनहाजुद दिन सिराज ने तभकाते नासरी नामक पुस्तक लिखी, तो इसका मतलब वो इतिहासकार जो फार्षी में लिखते थे, तो ये एक दम याद रखेगा कि सल्तनत काल में, जो भी इतिहास लिखे गे, अब Prelims का कोशन है Prelims का कोशन है, सल्तनत काल में जो इतिहास लिखे गे, उनकी बहाँ छाग क्या थी A, अरबी, B, फार्सी, C, संस्क्राद, D, अर्दू तो मेरे प्यारे बच्चो क्या थी फार्सी थी जरा एकदम एलेट रहिएगा एकदम से एलेट रहिएगा मेरे प्यारे बच्चो ध्यान रखेगा अब हम यहां से आगे बढ़ते हैं ठीक है तो बस ये वाली पीपीटी आपके लिए important नहीं है अच्छा हाँ एक सब दा सकता है तवारीक ये तवारीक क्या होता है ये एक सब दा सकता है इसको तोड़ा समय बता दू हिंदी में भी इंगलिश में भी तारीक या तवारीक तारीक तो ये फार्सी भासा में लिखे गए गरंथ होते थे तारीक या तवारीक मेरे प्यारे बच्चों ये देखें तारीक या तवारीक इंग्लिस मीडियम के बच्चे गवडाएंगे नहीं यानि इंग्लिस मीडियम के बच्चे बिलकुल भी गवडाएंगे नहीं तारीक या तवारीक ये क्या है ये परशियन यानि फार्सी भासा में लिखे गए दिल्ली सुल्तानों के बारे में उनके प्रसासन के बारे में ज होती है हिंदी और इंगलिस में इतिहास में इसलिए आपको डवनां नहीं कि वुद्वただ कि तारीक आपको थे सकता है कि एक एक तारीक क्या होते है कि यह तारीक क्या होते थे हुव तारीक यों तवारी क्या होते थे यह आपसे पीटी का question पूछ सकता है तो अगर इस इसाफ से बच्चा लोग आप NCRT पढ़ेंगे तो मेरे प्यारे बच्चो मैं नहीं कहनो चलो मैं यह कह देता हूँ कि एक भी प्रश्णियास से नहीं आगा लेकिन आप जब exam देने जाएं हज़ार MCQ माइंड में बनाए हैं सरकी क्लास में बनाए हैं फिर खुद रिवीजन के समय बनाए हैं तो आपका confidence चरम पर रहेगा यह याद रखेगा क्या रहेगा चरम पर रहेगा और जो यह तवारीक लिखते थे वो याद रखेगा वो अच्छे-च्छे पदों पर होते थे मेरे प्यारे बच्चों वो सचि होते थे secretary होते थे किसके राजाओं के ठीक है ना साशक भी होते थे कभी दर निक्क होते और यह जो प्रशाषण संबंदी सला भी देते थे तो यह जो तवारीक के लेखक थे यह सुर्शिक्षित लोग थे और सासन पर सासन में इनकी बड़ी भूमिका थी मेरे प्यारे बच्चों याद रखेगा ठीक है अब यहाँ पर बताए गया कि पांडुलिपी कैसे बनती है तो हम लोगों को पांडुलिपी यानि शिक्स क्लास के इंसाइटी में क्या पता हो गया कैसे बनती थी यह इक्जाम पाइंट आप उससे इंप्वार्टन नहीं है तो हम क्या करेंगे इसको बिल्कुल गायब कर देंगे इसको कट कर देंगे अब जैसे कई इतियासकारों के नाम दिख देगा ये कब के हैं तो फक्र-े-मुदब्बिर 13th century का इतियासकार है याद रखेगा और उसका एक statement यहाँ पर दिया गया है तो कभी कबार अभी तो खेर मुझे नहीं लगता कि इतना deep UPSC जाएगा लेकिन 13th century के इतियासकार फक्र-े-मुदब्बिर का एक statement दिया गया है तो आपको statement पढ़ने की जरूत नहीं है बस फक्र-े-मुदब्बिर का नाम याद रखेगा कि सल्तनत काल का है मुगल काल का नहीं है फसा सकता है ध्यान रखेगा फक्र-े-मुदब्बिर एक नाम आप याद रखेगा लेकिन यहां पर एक बड़ी अच्छी बात कहीगी कि यह जो तवारीक होती थी तवारीक यानी जो पुस्तके होती थी इसके जो लेखक होते थे मेरे प्यारे बच्चों बड़ा इंपॉर्टन है यह गाओं में नहीं जाते थे यह नगरों में विशिषकर दिल्ली में रहते थे ठीक ना तो इसका मतलब कि इन तवारीकों से ग्रामीर लोगों के जीवन के बारे में बहुत बेहतर जानकारी नहीं मिलती अब प्रिलिम्स में क्या करेगा कि जो तवारीक यानि जो इतिहास लिखे गए है उसमें लिख देगा कि तवारीकों के बारे में दिये गए कतन में कौन सा कतन सही लिख देगा पहला कि तवारीक से हमें सल्तनत कालीन ग्रामीर जीवन के बारे में बिस्तरित जानकारी मिलती है तो आप क्या कहेंगा, कहां से मिलती है, सर ने पढ़ाया था, कि जब तवारीक के लिए का गाउं में रहते ही नहीं थे, तो विस्त्रित जानकारी वो क्या देंगे, ऐसा ही option UPSC रखता है, रखता है कि नहीं रखा, तभी आप कहते हैं, कि सर प्रिलिंस हो नहीं रहा, ठीक है याद रखेगा, दूसरा, और वो जो इतिहास लिखते थे, यानि जो तवारीक लिखते थे, वो मेरे प्यारे बच्चों इसलिए नहीं लिखते थे, कि निश्पक्छो करके इतिहास लिख रहे हैं, वो इनाम इक्राम पाने के, यानि इनाम और पुरश्कार पाने की आसा मे लिखते थे तो इसका मंदल भी राजाओं की प्रसंसा करते थे और ये सासकों को जन्मसिद्ध अधिकार और लिंग भेद पर अधारित आदर स्वायच बिवस्ता बनाया रखने की सलाह देते थे यानी वो कहते थे कि सासकों को तुमारा जन्मसिद्ध अधिकार है यानि obvious है कि वो सासकों को ही केंदर में रख करके लिखते थे लिंग बेद्यानी महिलाओं को ज़्यादा सक्ती ना दी जाए ये बातें भी वो लिखते थे तो दिल्ली के सुल्तान और मैंने तवारीखों के बारे में आपको बहुत कुछ सिखा दिया कि English में content है तो English medium के बच्चों को हमें content भी दे रहा हूं और ठीक है जन्म सिद्ध अधिकार का मतलब होता है कि जन्म के आधार पर बिशेशाधिकार का दावाद जन्म के आधार पर है जन्म सिद्ध अधिकार एसा वो लिखते थे यानि यह क्या कहते थे कि जो कुलीन व्यक्ति हैं वह कुछ खास परिवारों में जन्म लेते हैं इसलिए उन्हें विरासत में सासन करने का अधिकार मिलता है याद रखेगा अरे जैसे हम आज कहते हैं बंसानुगत राजनीती तो कुछ वैसी ही बात वो कह रहा है लिंग भेद इस्त्रियों तथा पुरुषों के भी समाजिक तथा सारेरिक रचना संबंदी हैं तर यानि यह माना ज्यादा था कि पु वोमन इंपाउर्मेंट पर लिख रहे हो महिला ससक्ती करण पर लिख रहे हो और हम ये उदाहरण देना चाहते हो कि पित्र सत्ता ने महिलाओं के स्तिती को कैसे कमजोर किया पैट्रियोर्की यानि पित्र सत्ता ये कैसी मान सिकता है मेरे प्यारे बच्चों ये ये मान सिकत हैं महिलाय कमजोर होती है इसलिए वो स्रेष्टन नहीं है तो जब भी वोमन इंपावर्मेंट पे लिखें तो आप लिखें बिल्कुल यह पित्रसत्ता की मासिक्ता दिल्ली के सुल्तानों के सासंकाल में तवारीक या इतिहास लिखने वाले इतिहास कारों या तवारीक के लेककों में भी दिखाई देती है जब वो सासकों कुछ सला देते थे कि लिंग भेत पर आधारित आदर्स समाज ब्यवस्ता बनाई है तो आप इसको निबंद में यूज करेंगे की नहीं करेंगे एक बार सारे बच्चे बता है निबंद में यूज करेंगे की नहीं करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको निबंध में भी इसको यूज कर लेना है यानि एक अच्छा फैक्ट आ गया तो इसको IQIP कर दिया गया क्या कर दिया गया IQIP आनि Interlinking Quality Improvement Program जिन बच्चों को ये IQIP शीखना है वो साम को छे बज़े Monday to Sunday 6 p.m. Monday to Sunday वो क्या करते हैं धान रकेगा 6 p.m. Monday to Sunday मेरे प्यारे बच्चों यानि मैं दा हिंदू पढ़ाता हूं दा हिंदू अखवार दा हिंदू बिजनस लाइन और इसके साथ साथ Indian Express ये तीनों अखवार के बहतरीन एडिटोरियल और न्यूज कराता हूं तो वहां IQIP आप आप आगर के सीख सकते हैं लाइट क्लास में तो यह हो गया लिंग्वेट मजारा बच्चे की नहीं आ रहा है मजारा आए की नहीं नहीं चलिए फटा पट बताए हाला कि बहुत डिटेल में सेवंध क्लास के अंस्य में रजीया के पहले के सभी सासको को गायब कर दिया गया सुलतान इल्तुत्मिष की बेटी रजीया सिंगासन पर बैटी बैर शाणिसमें अब देखिये यह सुदारण यह प्ट्रियौर्की का जबर्दस्त अदारण है मेरे प्यारे बच्चों और यह आप लिखिएगा this इसमें भी आएगा लेकिन पित्र सत्ता का भी है जब रजिया सिंगास्टन पर बैठी तो उस समय का एक तवारी का लेखा क्या एक इतिहासकार था जिसका नाम था मिनाज उद्धीन सिराज या मिनाज ए सिराज ये लेखक या राइटर का नाम है क्या नाम है मिनाज ए सिराज इसने एक पुस्तक लिखी थी क्या लिखी थी तबकाते नासरी मैंने आपको पीछे भी बताया था तबकाते नासरी तो ये एक statement पास करता है वो statement बड़ा महत्पूर है पेट्रियोर्की पर लिखने के लिए और prelims के लिए prelims में किया statement किस ने दिया और तबकाते नासरी और पित्र सत्ता का example भी हो जाएगा तो मिनहाच अपनी बुक में लिखता है कि रजिया अपने सभी भाईयों में अधिक योग और सक्चम थी लेकिन फिर भी वह एक रानी को सासक के रुप में मानेता नहीं दे पा रहा था यानि वह अपनी पुस्तक में लिखता है कि वह स्वयम यानि जो इतिहास लिख रहा है वो लेखक ही मानेता नहीं दे पा रहा है आप समझ सकते हैं यानि मिनहाच खुद मानेता नहीं दे पा रहा था जबकि इल्टुत्मिष इस बात को माननेता दे रहा था इलतुत में सासक है यानि समाज में पित्र सत्ता किसी भी प्रकार से महिलाओं को बड़ी भूमी का नहीं देना चाहती थी मिनहाच उद्दीन सिराज ये बात स्वयम कह रहा तो प्रिलेम्स का कोशन है कि निमलिकित में से किस लेखक ने मद्यकाल में या स इस्त्रियां योग होने के बाद भी सासक नहीं बन सकती थी वो था मिनहाच उद्दीन सिराज तो आप देख सकते हैं ठीक है ना और दरवार के लोग भी खुश नहीं थे और यही पित्र सत्ता का एक्जामपल भी आ जाएगा आप लिखेंगे कि रजिया अपने सभी भाई वर्यों में योग थी लेकिन रजिया को सिंगासरन पर बैठाने के लिए दरवार के लोग तयार नहीं थे तो यह दिखाता है पित्र forma की मान्सिक्ता की योग ऒता होने के बाद भी नित्रित्व नहीं दिया जा रहा ह। ये पित्र सत्ता की मान性क्ता मन्द पालीन भारत में दिखाई दे रही मज़ा आया के नहीं और 1240 में आंतता उसे सिंगहासन से हटा दिया गया आप देख सकते तो यह हो गया यानि पित्र सत्ता मज़ा आरा एक नहीं मज़ा आरा हम मेंस भी पढ़ रहें पैट्रियोर की अपनी क्लास यानि एस से 125 नंबर पर भी फोकस है रजिय के बारे में मिनहाज दूइन सिराज के विचार मैंने आपको बताई ठीक है ना ठीक है बस यानि मिनहाज खुद सोचता था कि इश्वर ने जो आदर्श समाज वेवस्ता बनाई उसके अनुशार इस्त्रियों को पुर्षों के अधीन होना चाहिए यह पित्र सत्ता है अब अब आप देख सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों को पुर्षों के अधीन होना चाहिए ठीक है तो यह पैट्रियोर्की 125 नंबर का निबंद आया था या सोसाइटी में कोच्छन आया था जैसे मेरे प्यारे बच्चों दोजार 2020 में आया था question एक बार बताएं मुझे निवन्द आया था कि 2020 में कि नहीं आया था कि क्या आया था मेरे प्यारे बच्चो पित्रशत्ता यानि पैट्रियोर की पित्रशत्ता एक ऐसी सामाजिक ब्यवस्ता है जो नजर में ना आने के बावजूद के बावजूद बावजूद बिशम्ता का आधार है यानि बिशम्ता को बढ़ा मैंने अपनी भासा में लेख दिया आया था कि नहीं आया था कि नहीं ठीक है तो इसका मतलब है पित्रशत्ता एक ऐसी सामाजिक ब्यवस्ता है जो नजर में नहीं आती लेकिन सामाजिक बिशम्ता का सबसे बड़ा आधार है सामाजिक बिशम्ता का सबसे बड़ा स्रोथ है मेरे प्यारे बच्चों सामाजिक बिशम्ता का सबसे बड़ा स्रोथ है आप देंगी यस उदारण पित्रसत्ता मिनाज उद्द अब इसके बाद रजिया के बारे में कुछ है, अब कुछ और महिलाओं के बारे में यहाँ पर है, कि रजिया साशिका तो थी, उसने अभिलेक भी लिखवाए और शिक्के भी लिखवाए और उस पर उसने लिखवाए कि वो सुल्तान इलतुत्मिष की बेटी थी अच्छी ब तिये वंस एक था मेरे प्यारे बच्चों, आंद्र प्रदेश याद रखेगा, ये PT का कोशन है, ये स्वेम PT कोशन है कि बारंगल किस राज में, अब जैसे PT का कोशन बता कि, मन्ते कालीन बारंगल छेत्र बरतमान किस राज में पढ़ता है, A. करनाटक, B. तमिलनाडू, C. आंद्र प्रदेश, D. केरल, तो ऐसे प्रशन आपसे, तो आंद्र प्रदेश के बारंगल छेत्र में काक्तिय बंस राज करता था, इस बंस की रानी थी रुद्रमा देवी, अब ये PT के लिए देखे, content ट्यार हो गया, कि रानी रुद्रमा दे आए, तो रानी रुद्रमा देवी, ये भी तेरामी सताबदी में ही थी, 1262-1289, ठीक है न, बट अब आप देखिए, रुद्रमा रजिया से अलग थी, क्योंकि रुद्रमा ने जो भी अभिलेक खुदवाए, उसमें अपना नाम पूरुषों जैसा लिखवा कर, अपने प ans की बेटी के रुप में अपने आपको प्रदर्शित किया, लेकिन रानी रुद्रमा देवी ने, क्या किया, अपने अभी लिखो मैं, अपना नाम पूरुषों के रूप में लिखवाया, अब देखिए, अब आप देखिए, अब आपके मन में आयो बैर पुरुषों जैस कैसे लिखवाया होगा अरे बाई एक कल्पना कीजिए न कि पुरुषयों के रूप में लिखवाने का मतलब की की बजाए का लिख देंगे का जैसे कि सासिका जैसे लिखा हो न कि रुद्रम्मा सासिका ने आज अपनी जनता को संबोधित करने के लिए यह अभिलेख लिखव सासिका की बजाए जब अपने लिए उन्होंने सासक सब्द का इस्तिमाल किया अपने अभिलेखों में तो उसी को कहा गया पूर्षों जैसा नाम लिखवाया तो वो है वारंगल के काकती राजबंश की रानी रुद्रम्मा देवी जिनका सावन काल 13th century था 1262 से 1289 तो अब यह फिर PD का question है ये भी कि रानी रुद्रम्मा देवी ने कब सावन किया 13th century में 14th century में 15th century में 16th century में तो आप कहेंगे कि 13th century में मज़ा आया क्या ने एक और महिला सासक का जिक्रारा कस्मीर की रानी दिद्धा जिनोंने दश्मी सताबदी में सासन किया रानी दिद्दा दिद्दा को बड़ी बहन कहते हैं याद रखेगा रानी दिद्दा ठीक है न तो अब ये भी एक प्रश्ण है कि रानी दिद्धा कहां की सासिका थी तो कस्मीर की सासिका थी तो तीन पॉइंट हमारे यहां पर तयार हो गए मेरे प्यारे बच्चों मैं बार-बार करा हूं सेशन को लाइक करती चलेगा जो भी बच्चे बाद में जुड़ते चले जा रहे हैं तो यह हो गया दिल्ली के सुल्तान और यह इंगलीस का भी कंटेंट है आपके सामने तो हिंदी और इंगलीस दोनों के कंटेंट साथ है ठीक है अब आता है दिल्ली सल्तनत का विस्तार गयरीसन सहर से सामराज तक तो सबसे पहले गयरीशन सहर क्या होता है वो आप समझें और मैं अपनी महासा में नहीं बताओंगा NCRT की महासाम में बताऊंगा कि Garrison सहर क्या होते हैं वैसे गड़ वाले सहर होते हैं लेकिन फिर भी गड़ वाले यानि दुर्ग वाले सहर लेकिन फिर भी Garrison सहर क्या होते हैं आपको मैं इनके हिसाब से बता दू Garrison सहर गड़ वाले यानि किले बंद तो तो garrison शहर देखी क्या लिखा हुओ किले बंद बसाओ जहां सैनिक रहते हैं तो ये पीटी का कोश्च्छन है बहुत important कि garrison garrison सहर से क्या ताततपर रहे तो किले बंद सहर जहां पर सैनिक रहते हूँ यानि जहां पर सैनिक रहते हूँ और जो दुर्ग के रूप में हो ऐसे सहर को हम तो अच्छा एक सी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आज की क्लास में याद रखेगा ठीक है ना जो है आज मुझे अच्छल लग रहा है ये कि आज मैं बैट के पढ़ा रहा हूं लेकिन आप सम उतनी ही सिद्दत से पढ़ाई कर रहें ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि बच्चे चाहते हैं अगर आप ऐसे करोगे इस प्रकार से सपोर्ट करो होगे तो ये ध्यान रखना ये ध्यान रखना कि कुछ ही समय में मैं साफ बोल रहा हूं ठीक है आप याद रखेगा मैं ऐसे तो बैट करके पूरी एम लचमी कान दो रोज में खतम कर सकता हूं इतना आप आप सबको पता ही कि मैं इस्पेशल क्लास दस गंटे की लेता हूं दस घंटे की स्पेशल क्लास तो ऐसे तो आपका प्रेलिम्स सांदार जानदार करवा दूंगा एम लचमी कान दस घंटे की तीन क्लास कर दिया तीन संडे में पता चला है एम लचमी कान खतम हो गए नहीं वाली क्या कहते हैं इसका मतलब प्रेलिम्स की त्यारी सांदार यह अपने दोस्तों को लाइए क्योंकि इससे मैंने हमेशा कहा कि जब आप लाइब क्लास में रहते हैं तो मुझे मोटिबेशन मिलता यह हमेशा याद रखेगा चलो यार इतने बच्चे लाइब है 700 800 1000 1500 ठीक है तो मेरा अपना मानना है कि मेरी स्टाइल में जो मुझे पता अगर आप प्रिलिम्स की त्यारी करेंगे तो आप कभी प्रिलिम्स फेल नहीं करेंगे मैं अपने उपर गर नहीं कर रहा हूं मैं जीरो हूं I am a big zero में लिक रहा हूं सुनी ला विबक्ति इज़त जीरो लेकिन मुझे पता है कि मैंने इसी पद्धती से हर बार प्रिलिम्स निकाला है IS का interview दिया है ठीक है आज मैं एक professor के रूप में एक university में appoint हुआ हूं तो मेरा ये कहने का मतलब है जो मैं कहना चाहता हूं कि क्योंकि मैंने इसी pattern पर यानि कुछ भी पढ़ो उसको mind में mind multiple choice question यानि जो काम हमें exam में prelims में करना वही काम हम book में पहले कर ले तो फिर फिर से जो काम हमें exam में करना है वही काम अगर हम book में कर ले तो वही काम तो मैं कर रहा हूं आपके लिए तो आप ठीक है अब इसके बाद मेरे पैरे बच्चों Garrison से समराज तक हम पढ़ने जा रहे carring अगड़ वाले से जहां एशा जो जिनकी किले बंदी की गई तो इसे किले बंदी कर दी जाए तो इसयों को हम Garrison से लोलते अब हम यह यहां पर देखिए समसुद इन इलतुत मेत दौरा जीते गए पर्मुक शेर तो अब जी horizon के बच्चों के लिए नहीं है यह किस के लिए है यह है मेरे प्यारे बच्चों यानि ऑप्शनल के बच्चों के लिए और ऑप्शनल के बच्चों के लिए मैपिंग के लिए है आप देखी कितना यानि क्लीन और किलियर पढ़ा रहा हूं कि कौन सा जीयस वालों के लिए कौन सा optional वालों के लिए, तो मेरे प्यारी बच्चों, याद रखें, कौन-कौन सा स्थान, मुल्तान आपको ध्यान में रखना है, उच्छ आपको ध्यान में रखना है, तबरहिंद आपको याद में रखना है, ठीक है न, इसके बाद आपको दिल्ल, हासी आपको याद रखना है, बदाईू आपको याद रखना है, इसके अलावा आपको अजमेर याद रखना है, इसके अलावा आपको गौालियर याद रखना है, आपको रनधंबोर याद रखना है, तो ये अफ्थल जो मैंने बताए, प्रिलिम्स वाले, इतने ही अस्थल को आप याद रख लिजेगा अगर आप चाहते हैं तो क्या है क्या है मेरे प्यारे बच्चो ध्यान रखेगा एक अस्थन और सुर्शती भी याद रख लिजेगा क्योंकि पूछ सकता है थोड़ा सा चर्चा मेरा आद और यहां पर लखनोती तुम्हेंने पहले बता भल वाल यह आप ध्यान रखेगा अवद का ध्यान रखना है बढारस का ध्यान रखना है तो आप्जणल मैपिंग यानि इन अस्थलों पर आप बार बार निगा मारते रहेगा तो मेरे प्यारे बच्चों अब आता है तिरहवी सताब्धी के आरंबिंग बरसों में यहां ये बताया गया है मेरे प्यारे बच्चों कि दिल्ली के सुल्तानों का सासन गैरी सनो के निवास के लिए बने मजबूत किलेबंद सेरों से परिसायदी कभी फैला हूँ यानि बहुत ही पड़ त्यरावी सताब्दी में मतलब दिल्ली सल्तनत बहुत छोटी सी थी ये कहना चा सैनिक जहां रहते थे उतना ही बड़ा उनका अधिकार छेतर था याद रखेगा ठीक है ना सहरों से संबद लेकिन उनसे दूर भीतरी प्रदेशों पर उनका नियतर नाके बराबर था और वन लूट मार वगेरा करते थे तो यह इंपार्टेंट नहीं है गैरीशन बस आप याद रखेगा कंचूस बिल्कुल भी मत होईएगा गैरीशनों का मतलब रक्षक सैनों की टुकडियां क्या है रक्षक सैनिकों की टुकडियां तो इसको आप ध्यान रखेगा मेरे प्यारे बच्चों ठीक है ना अब वहाँ एक सब्दा है था भीतरी परदेश तो भीतरी एंड क्या होते हैं यह पूछेगा नहीं हिंटर लेंड मीज दा लेंड एड्जसेंट टू अशिटी और पोर्ट देट सप्लाई इट विद गुड़ एंड सर्विशन तो यह पूछेगा नहीं आप एकदब मस रहिएगा अब आता है दिल्ली से सुदूर यानि दिल्ली से दूर एक छेतर था बेंगॉल एक छेतर था सिंध यहां का कंट्रोल बहुत कठिन था तो यहां पर यह सारी बताए गई है और क्योंकि यह दिल्ली से दूर थे ठीक है ना और तो यहां पर कुछ भी ऐसा पॉइंट नहीं है जो आपके एक्जाम में पूछा जाए तो इसलि नहीं है जो आपके एक्जाम पॉइंट आप भी उसे इंपॉर्टेंट हो तो इसको हम कट कर सकते हैं इस स्लाइड को ध्यान रखेगा क्योंकि हम लोग फोकस रहेंगे तो ज्यादा सारा पढ़ेंगे तो अब आते हैं सल्तनत की बाहरी सिमय यानि दिली से बाहर सल्तनत का विस्तार अब ये इंपॉर्टेंट है तो अब पीटी का कुश्चन है किस सासक के काल में दक्षिड भारत को लक्ष करके सैनिक अभियान शुरू है चलिए बताए ठीक है ना क्या है किस सासक यानि आप हमे किस सासक ने दक्षिड भारत को लक्ष करके सैन अभियान शुरू किया तो नाम होगा अलाउद्दीन खिल जी मेरे ब्यारे बच्चो अलाउद्दीन खिल जी नहीं किया सासन काल था मुहमद बिन तुगलक का तो यानि मुहमद बिन तुगलक के काल में ही दक्षिड भारत क की तरफ सल्तनत का अभियान शुरू हुआ लेकिन वह अभियान ओवियस है ठीक है ना यानि सबसे पहले अलाउदीन खिल जी फिर मुहम्मद बिन तुगलक दोनों के काल में हुआ ऐसा समझेगा मैं कुछ और बताने जा रहा था लेकिन वह फिर से नहीं है अलाउदीन खिल ज से फिर इसके बाद यह वाली स्लाइड आपके लिए किसी भी प्रकार से इंपॉर्टन नहीं यानि आपपर कोई भी फैक्त नहीं है कोई भी कॉनसेप्ट नहीं तो इसको आप यहां से छोड़ सकते हैं यानि आपको यह वाला देखने की ज़रूरत नहीं है जानक यह अब अलाऊगदीन खिलजी का दक्षण भारत अभियान तो यह मैपिंग है तो इसका मतलब है कि optional वाले बच्चों के लिए तो यह साध्नार है prelims वाले भी अलाउद्दीन के कौन कौन से दक्षड भारत के अभियान अस्तल थे यानि उन्होंने दक्षड भारत में कहा कहा अभियान किया वो जो है एक महतपूर fact है तो आप लोग भी देख सकते हैं क्या है यानि आप लोग भी देख सकते हैं देखें कड़ा यह कड़ा मैपिंग आप्शनल रण थम्बहुर ठीक है यह हो गई दिल्ली और यहां से आक्रमण हो रहे हैं कहां कहां पर देखें डेट वाइस कितना बढ़िया दिया वह सबसे पहला आक्रमण होता है 1299 में अलावदिन किल जी का गुजरात पर फिर उसके ब बारंगल में तो यह भी आपको जाना चाहिए यानि हर एक चीज आपको जाना चाहिए कड़ा में कब होता है 1296 में मांडू में कब होता है 1305 में रणतंबोर में आपको पताई है 1301 में चितोड में 1303 में ठीक है फिर इसके बाद देखें देवगिरी जहां पर यादो मज़ बारंगल में अटैक किया फिर इसके बाद यहां तक देख सकते हैं दक्षण भारत में होईसल सास्कों तक आ गया 13 सुद 10 से 11 के बीच में फिर तंजाओर तक आ गया यानि यह देख सकते हैं तो यह सारे असकल आप लोग को ध्यान में रखने हैं मैपिंग वाले बच्चों ठीक है अब यह एक पिक्चर है यानि वही कुत्ब मिनार जिसकी पिक्चर आप लोगों ने देखी है ठीक है तो इसको सबसे पहली इमारतों में माना गया ठीक है ना और यह देहली एक कुहना यानि पुराने सहर में बनाई गई है और कुत्बुद्दीन एवक ने किया मिनार तीन शुलतां गए कि तना इंसियाटी नहीं वच्शूरत है ना तीन सुलतानों कुत्बुद्दी नेवक गटुत्मिसवर फिरोस सफ तोगलक भॉरा बन मैंगी तेप इस पीटी का कोश्चन है कि कि मिन लिखित में से जाद द्यान रखें गार के निम लिखित म से किस सासक का संबन निमलिखित में से किस सासक का संबन कुतुब मिनार से रहा है कुतुब मिनार से संबंदित है कुतुब मिनार से रहा है अब आप देखिए तो इनका नाम कुत्ब बुद्धी नेवग कितुतमीश और फिरोज सा तुगलग आपको पता होना चाहिए ऐसे भी पूछ सकता है कितने सासकों करहा है ए चार बी तीन सी पांच डी दो एंसर बताई ऐसे भी पूछ सकता है तो और ऐसे भी पूछ सकता है निमलिकित में से किस सासक का संब्ध कुत्ब मिनार से नहीं रहा है तो आप देखिए तो तीन सासकी यहीं तो एंसर इस बी और तीनों का नाम बता दिया है इसका मतलब है कि प्रिलिम्स के लिए आपका एक सांदार फैक्ट आपके सामने मैंने डाल दिया है और यहां से आपको कोई समस्या होने वाली नहीं है मेरे प्रवाज अब मस्जिद मस्जित के बारे में सामने मसजित नहीं है का अरवी सबीव यहां तो यहां पर नमाज वगरा पढ़ी जाती है तो यहां से पोंशेगा नहीं इसलिए तो यहां से कोई कोश् NotAR सकते है मसř baptized के लिए तो आप सब को पता आप यह हो गया बेगंपुली मस्जित अब यह PTA question है, जैसे कई मस्जिदे, एक तरफ लिख दिया मस्जिद और एक तरफ सासक, यानि किस मस्जिद से किस सासक का संब्द है, सुमेलित है या सुमेलित नहीं है, क्या है, मैच है या मैच नहीं, तो बेगम पुरी मस्जिद, तो यह मुहम्मद तुगलक के काल में या जहाँ पना में थी यह, यानि उसकी राजधानी जहाँ पना, अब देखिए, यह भी एक question है, जहाँ पना नामक दिल्ली में सहर किसने बनाया, जो उसकी राजधानी बनी, तो यह किसने बनाया, मेरे प्यारे बच्चों, देख सकते हैं, MBT ने, मुहम्मद बिन तुगलक न कि मेंस वगरा को अगर हम ध्यान में ना रखें, तो मुझे यह लगता है कि मतलब इतने अच्छे content, NCRT में हैं, उससे बेतर content कहीं हैं नहीं, तो यह बहुत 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 अच्छी चीज आपके सामने है, तो आप देखिए, जहाँ पना, जिसको है, जिसका pronunciation हिंदी में है विश्वकी सरनस्थली, तो यह भी पूर सकता, UPSC का कुछ भरोसा नहीं है, कि वो आप से क्या पूछ सकता और क्या नहीं पूर सकता है, तो विश्वकी सरनस्थली, विश्वकी सरनस्थली, यानि जहाँ पनार को हम विश्वकी सरनस्थली भी कहते हैं, और यह MBT ने बनव पढ़ आई है और इसी जहां पनाह में बेगम पूरी मस्जी दिश्जी थी बच्चों एकदम किलियर हो गया कि नहीं किलियर हो गया कि एसे ही एक चीज मैं यहीं कराओ यहीं जो बिशे भी पढ़ें तो हम इसलिए ना पढ़ें कि हम पढ़ रहे हैं और सटिस्पाई है कि मेरी एंसी एक तरीका हो गई आप देखे अगली आगई मोट की मस्जित किसने बनवाई पूछ लेगा कौन सा सुमेलित है या सुमेलित है या सुमेलित नहीं है तो पहला लिख देगा मोहमद बिन तुगलग यानी MBT इसके सामने लिख देगा बेगमपूरी मस्जित ठीक है दूसरा आपने अभी अभी पढ़ा क्या पढ़ा सिकंदर लोधी क्या पढ़ा बच्चे सिकंदर लोधी क्या पढ़ा सिकंदर लोधी और उसके आगे लिख देगा मोठ मस्जित क्या है मोठ मस्जित ऐसे ही और सासक तो कौन सुमेलित है दोनों ही सुमेलित है तो यह है UPSC यानी अगर आप कैज करना चाहते हैं और आप एक चीज और सोचेगा कीजिये मेरी बात को पढ़ाई तो होती रहेगी बीज-बीज में ऐसी बातें भी होती रहे आप खुद सोचे मतलब एक मस्टी में सोचे बीना मतलब कंटेंट में घुसे हुए कि अगर आप 6 to 12 old और new NCRT जो हम लोग पढ़ा रहे हैं अगर इसको आप बहुत अच्छे से करके जाते हैं पॉइंट को समझेगा अगर आप इसको बहुत अच्छे से करके जाते हैं तो कैसे यानि यही मल्टिपल माइंड माइंड मल्टिपल चॉइस कोशन यानि लगातार कोशन बनाते हुए पता चला एक NCRT में आपने 500 कोशन बनाए एक 1000 कोशन बनाए तो जो बच्चा 12 NCRT में 12000 कोशन अपने दिमाग में बना करके जा रहा है तो फिर उसको प्रिलिम्स में दिक्कत होगी क्या उसको प्रिलिम्स में दिक्कत होगी क्या नहीं दिक्कत क्यों होती क्योंकि हम पढ़ने के लिए पढ़ते पढ़ रहे हैं अगला पे नहीं हर एक पेज में कहां पर कोशन फंसाएगा वो सबसे जादा इंप्वार्टेंट है याद रखे में यही काम आपको पता होगा NCRT की गाइट्स भी हाती हैं सलूचन भी आते हैं ओ लोग क्या करते यानी यही काम आपके लिए करते हैं तो क्यों ना आप यह काम आप स्वयम अपने लिए करिए, क्यों न, यह काम आप स्वयम अपने लिए करिए, मेरे बैयारे बच्चों, तो ऐसे में जो है, आपको ठिक है, क्लियर है बच्चे? अब हम लोग यहां से आगे बढ़ते हैं दो मस्जिद हमने पढ़ ली है अब देखे जमाली कमाली की मस्जिद तो इसके बारे में लिखाने किसने बनवाया तो कोई मतलब नहीं है अब आते हैं खिलजी और तुगलब बंस के बारे में कि इनके अंदरगत प्रसाशन और यानि इनके अंदरगत प्रसाशन कैसे था ठीक ना अब यहां पर जरा देखेगा हम प्रसाशन पढ़ने जा रहें यानि शाशन प्रसाशन पढ़ने जा रहें एडमिनिस्ट्रेशन यानि प्रसाशन पढ़ने जा रहें ये point आप अपने ध्यान में रखेगा क्या ध्यान में रखेगा हम प्रसाशन पढ़ने जा रहे बहुत बढ़िया चीज जरा ध्यान रखेगा तो मेरे प्यारे बच्चों सबसे पहले लिखा हुआ है number one ये number one point यहां पर पढ़ेगा कि दिल्ली के आरंबिक सुल्तान जैसे इल्तुत मिस के बारे में क्या लिखा हुआ है सामन्तों और जमीदारों के अस्थान पर अपने बिशेश गुलामों को प्रांतों का head यानि अपने राज्य के अधिन जो प्रांते उनका सुबेदार नियुक्त करना अधिक पसंद करता था इन गुलामों को फार्शी में बंदगा कहा जाता था बंदगा तथा इन्हें स्यानिक सेवा के लिए खरीदा जाता था अब आप देखेगा यानि मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर ये जो आपने पढ़ा ना पूर्बमधिकाल यानि पिछली एंसियाटी में कि सामन्त होते थे तो सामन्ती सासन द्रवस्ता को बदलने के लिए इल्टुत्मिस्ट ने क्या किया बहुत से गुलाम वो स्वेम भी गुलाम था यानि गुलाम मतलब जिसका इबंस ना हो एक मार्केट में उसको बेचा जाए किसी ने करीदा हो तो कुतुबुद्धिन एबक ने इल्टुत्मिस्ट को खरीदा था वो ये भी एक गुलाम था ध्यान रखेगा तो जब ये सासक बना तो इसने गुलामों का एक दल बना जिससे तुर्कान ए चाहल गानी कहते हैं क्या कहते हैं तुर्कान ए चाहल गानी तो आप से ही कुश्चन पूछ सकता है तुर्कान ए चाहल गानी क्या है यानि ये चालिस अमीरों का दल यानि चालिस गुलामों का दल अला इसमें और भी गुलाम ये बड़े मतलब सारीरिक रूप से मालसिक रूप से बड़े सक्षम होते थे तो वह इनी के दोरा सासन चलाता था इनी को बन्दगान कहा जाता था बन्दगान तो अब अगर आपसे पीटी में पूछ लेता कि बन्दगान क्या है आप मुझे बताई अगर आप से ये पूछ लेता प्रिलिम्स में बंदगा क्या था और ये ना लिखता प्राचीन काल मंदेकाल आदुनी काल बंदगा क्या था तो क्या आप बता पाते हैं कि गुलामों को फार्शी में बंदगा कहा जाते हैं यह गुलाम थे या तुरकाने चित्याल गानी को ही हम एक प्रकार से बंदगा कह सकतें क्या ये point आपको clear था जरा honesty से बताईए तो क्या करना है तो मेरे प्यारे बच्चों पहली चीज तेरहमी सताब्दी में जो इल्तुत मिश है उस उसने पूर्व मद्यकाल में भारत में प्रचलित सामन्तों और जमीदा पराधारिश शासन ब्यवस्ता को बदल कर उसने क्या किया मेरे प्यारे बच्चों जरा समझेगा उसने क्या किया उसने गुलामों का एक दल बनाया जिसे हम तुरकाने चाहलगानी चालिस अमीर गुलामों का दल कहते हैं जि इन गुलामों को बंदगा भी कहा जाता था या रखेगा और चुकि इनका कोई खांदान होता नहीं था पूरी तरह से है अपने मालिक पर डिपेंड होते थे इसलिए सुल्तान इन पर बहुत विश्वास करता था तो अब एक बात मुझे कमेंट करके बताएं कि क्या तुरकाने चाहलगानी के बारे में या बंदगां के बा कि आप फेतर ढंग से कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे I hope आप समझ के वह हुए ठीक है ना अब वही बात यहांपर इंगलिस में लिखा हुआ, इंगलिस मीडियमाले बच्चे देख लेगे अब आते हैं बेटों से बढ़कर गुलाम, यानि गुलाम जो थे ये सासकों के बेटों से बढ़कर होते थे, याद रखेगा क्यों क्योंकि वो एकदम से वफादार होते थे और मद्ध काल में वफादारी प्राप्त करना, यानि पुत्र तो बिद्रों भी कर सकता था, धार नखेगा, ऐसा सुरू सुरू में माना गया खिलजी, अब इसके बाद आगे कहा गया, इल्तुत में इसके बाद खिलजी और तुगलक सासक भी बंदगा का, यानि गुलामों का इस्तेमाल करते रहे और साथ ही अपने परास्रिद निम्न बर्ग के लोगों को भी उचे राजनितिक पदों पर बैठाते रहे अब एक बड़ा एक परिवर्तन यहां दिखाई देगा, एक बहुत बड़ा परिवर्तन जो प्रेलिम्स में आपसे पूचा जा सकता है कि निम्न बर्ग, देख रहे हैं न, क्या लिखा हुआ, निम्न बर्ग के लोगों को भी उचे राजनितिक तो अब यह प्रेलिम्स का प्रशना है कि निम्न लिखित में से किस राजवंस के काल में निम्न बर्ग के लोग भी उचे राजनितिक पद प्राप्त करने लगे तो वुल आएगा खिलजी बंस और तुगलग बंस तो दोनों में यानि जो अगर योग्य हैं और आप निम्न बर्ग से हैं सासक बर्ग से सम्मंधित नहीं हैं यानि गुलाम या अमीर नहीं हैं तो भी आप यानि उचे राजनितिक पदों पर बैठ सकते हैं तो यह बहुत बड़ा प्रसासन में चेंज आया कि योग्यता को अधार बनाये गया तो प्रिलिव्स में कोश्चन पूचेगा कि निम्न बिखित में से किस सासक ने योग्यता के आधार पर प्रसासनिक चैन पद्धती का सुबहारम किया तो आप एंसर मारेंगे कौन खिलजी अलाओ दीन खिलजी और फिर अगर दूसरा नाम आता है मुहम्मद बिन तुगलक आउबियस है पहला तो खिलजी ही था तो इसलिए हमने पहला खिलजी का नाम लिया दूसरा कौन हो गया मेरे प्यारे बच्चे तुगलक मजाराए कि नहीं मजारा मजाराए कि नहीं मजारा तो आप यह से देख सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों तो यह हो गया यहां से किलियर हो गया तो बस आसरित कोई बताने की जरूत नहीं आसरित क्या होते हैं आप सब को पता है ठीक है तो यह सारी बाते हैं ठेक है यह वाला आपको पढ़ने की आवशक्ता नहीं है इसमें कुछ भी इंपॉर्टन नहीं है एक्जाम पॉइंट आभी उसे तो यह आप छोड़ो सकते हैं सुल्तान मुहम्मद बिन तुगलक के अधिकारी कैसे होते थे तो साफ मैंने कहा कि निम्न परिवारों से जो संबंद रखे थे थे उनको भी प्रशासक बनाया जाता था उसी को यहाँ पर बताया गया है कि एक सराब बनाने और बेशने वाला था एक नाई था एक बावर्ची था ठीक है न और जो माली होते हैं यानि जो उद्यानों में काम करते हैं इनको उचे प्रशासनिक पदों पर बढ़ा गया तो अभी यह पीटी के कोशन है कि निम्लिकित में से किसके सासंकाल में यानि सराब बनाने वाले बेशने वाले नाई बावर्ची और मालियों को भी उच्च प्रशासनिक प्रदान किये गए तो वो होगा सुल्तान मुहमद बिन तुबलग तो यह बहुत इंपोर्टेंट है यानि खिलजी के काल में सबसे पहले और उससे भी जैसे योगिता के अधार पर पदों पर किसने बैठाया बंसानगवत अधार पर नहीं योगिता के अधार पर अलाउदीन खिल जीने लेकिन यह याद रखेगा कि निम्ण बर्ग जैसे सराब बनाने वाला बेशने वाला जैसे नाई जैसे बावर्ची जैसे माली यह उच्च प्रशासनिक प समाया है इतिहासकार जियाउद्दीन-बर्नि तो यह याद रखेगा इतिहासकार जियाउद्दीन-बर्नि किसका सम्कालिन था तो सुल्तान मुहं authors बिन तुगलक यानि MBT का क्या था मेरे प्यारे बच्चों यानि सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक का समकालीन्ता ऐसे भी प्रस्ण आएंगे एक तरफी तिहासकार लिख देगा एक तरफ सासक लिख देगा कौन किस के समकालीन्ता यह पॉइंट आप धान रखेगा ठीक है त इक्ता ठीक है ना इक्ता आएगा फिर इक्ता दार आएगा मुक्ती आएगा याद रखेगा ठीक है ना तो मेरे प्यारे बच्चों इक्ता क्या होता था यानि इक्ता ब्यवस्था क्या ब्यवस्था होती थी जिससे इल्तुत मिष्ट ने यानि ब्यवस्थित रूप से दि सर में आप मार दिजेगा यानि इल्टीटमिस लेकिन यहाँ पर जो बताये गया वह मैं बता रहा हूं तो सबसे पहले एक्ता क्या होती ते यानि यह भूचेत्र होता था बच्चे छोटे भिन भिन आकार के इलाके होते थे क्या होता था भिन भिन के सीमाओं पर ठीक है तो भिन भिन आकार के इलाकों के सुविदार के रूप में तो भिन भिन आकार के जो इलाके होते थे इन्हें इक्ता कहते थे याद रखेगा और इन पर जिन्हें न्यूक्त किया जाता था उन्हें इक्तादार कहते थे या मुक्ती भी कहते थे याद उन्होंने यानि इक्ता व्यवस्था को आगे बढ़ाया, I hope आपको मज़ा आया होगा, इक्ता एक बार सारे बच्चे बताएं इक्ता क्या है, यानि भिन भिन आकार के चेत्र, इस पर फिर पुछे का, इक्तादार क्या होते थे, यानि इक्तापर सासन करने वालों को कोई मुक्ति भी कहा जाता था याद रखेगा अब आता है मुक्ति या इक्तादार का फर्ज क्या होता था अगर आपको एक छेत्र मिल जाता था तो आपका फर्ज क्या होता था आपका फर्ज होता था मेरे पैरे बच्चो आप अगर सासक को आवशकता है तो उसके लिए आप शैन अभियान करी और अपने इक्ता में यानि अपने छेत्र में law and order यानि कानून और व्यवस्था बनाए रखना तो मुक्तियों का कर्तब क्या था अब ये भी पीटी का question है इक्तादार क्या करते थे एक्तादार तो ये जब भी राजा को आशकता होती थे उनके लिए शैनिक अभियान करते थे और अपने इक्तों में कानून और व्यवस्था बनाए रखते थे याद रखिएगा ठीक है ना और इन्हें बेतन के रूप में क्या मिलता था जो इनको इक्ता मिली हूई थी उसी से ये रजस्यों वसूल किया करते थे तो इसी शैनिकों की तन्खवा भी दी जाती थी याद रखिएगा ठीक है ना अब बड़ा important था कि भाई अगर ये जो एक्ता पार है ये एक साथ मिल के बिद्रो भी कर सकते थे तो इल्थुत्मिश के समय से ही या कोशिस हुई यानि इल्थुत्मिश से ले करके फिरोज साह तुगलक के पहले तक point को याद रखेगा यानि इल्थुत्मिश से ले करके मुहमद बिन तुगलक के सासन काल तक ये जो एक्तादार या जो मुक्ती होते थे इनको check and balance करने के लिए को क्या किया जाता था मेरे प्यारे बच्चों कि इनको इकता थोड़े थोड़े समय के लिए मिलती थी और इकता change कर जाती एक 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 सास्तों तो कभी दूसरे के यानि उन बेकाबू ना हो जाए, बित्रोग ना कर दे ठीक है, I hope एक बार सारे बच्चे बताएं, कमेंट करके इकता समझ गए, इकतादार समझ गए मुक्ती समझ गए, ये भी समझ गए कि इकतादारों या मुक्ती पर नियंत्रण करने के लिए सासक क्या-क्या करता था, क्या-क्या करता था, करता था, एक बार बच्चे पटा-फट बताएं, एक बार सभी बच्चे बताएं, सभी बच्चे बताएं, एक बार, मतलब क्योंकि मैं चाहता हूँ कि क्लास के बाद आप घर में जाएं, तो आपको revision करने की जरूरत ना पड़े घर में जाएं तो आपको revision करने की जरूरत ना पड़े ध्यान रखें आप अभी ठीक है तो allowed दिन खिल जी सुल्तान allowed दिन खिल जी और यानि obvious है उनका transfer कर दिया चाहता याद रखेगा तो बस ये सारी बाते थी आपको और यहाँ पर कुछ भी ठीक है ना अब सबसे बढ़िया बाद हाँ अब आता था एक यहाँ पर आएगा एक fact आएगा मेरे प्यारे बच्चों उचको बस धान में रखना बाकिया और कुछ भी काम का नहीं है तो तीन बाते काम की है तीन तरह के tax थे बाकिया और कुछ मत पढ़िये गा तीन तरह के tax उस समय लगते थे एक को कहा जाता था खराज तो यह PT का terminology है PT की terminology यानि PT की सबदावली है मेरे प्यारे बच्चों जिसे हम क्या कहेंगे खराज क्या कहेंगे खराज खराज यानि क्रिशी पर जो tax लगता था उससे हम खराज कहते थे जो उपज का लगबग 50% होता था यानि 50% खराज लिया जाता था दूसरा ममेशियों पर तीसरा घरों पर और यह कर किसने लिया अलाउक दीन खिल जी ने याद रखिएगा ठीक है तो खराज आप हमेशा याद रखिएगा ठीक है ना और इसके बाद यहां पर कुछ भी ऐसा पॉइंट नहीं है जो बहुत इंपॉर्टेंट हो ठीक है ना और यहां पर यही सब बताया गया है कि दिल्ली के मतलब इस महाद्यूप का काफी बड़ा हिस्सा दिल्ली के सुल्तानों के अधिकार से बाहर था क्यों अब बेंगॉल दिल्ली से बहुत दूर था उस पर हम कैसे कंट्रोल कर सकते थे अलाउद्दीन खिल जी ने दक्षड भारत की बिजय की लेकिन तुरंत ही उसके बाद या मुहमबद बिन तुगलक ने जीतने की कोशिश करी लेकिन वो फिर तुरंत सुतंत्र हो गए तो यह सब कोई आपके काम का नहीं है यानि आपको इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है अब देखिए इबन बतूता का जिकर आएगा इबन बतूता बगल में जूता है आपने वो गाना भी सुना होगा किस फिल्म का है कोई कमेंट करके बताएगा इबन बतूता बगल में जूता ठीक है तो इबन बतूता 14th century में आया था मुरक्को से आया था अफरीकी देश और ये इल्तुत मिश्के सासनकाल में आया था ये याद रखेगा तो अभी फिलहाल के लिए लेकिन ये जरूर याद रखेगा 14th century में आया था क्योंकि प्रिलिम से पूछ लेगा आपने देखा होगा ऐसे question पूछते भी है कि कौन सा सासक किस सताबदी में आया तो ये 14th क्या करेगा तो मुहमद बिन तुगलक के बारे में सारी जानकारी देगा बाकी और आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है मेरे प्यारे बच्चों अब यहाँ पर आता है मंगोलों का आकरमण ये पीटी का question है यानि obvious है मंगोल लड़ाकू जाती और ये लगातार यानि हिंद अस्थाने ट्रांस आक्षियाना जिसे आज हम उजबेकिस्तानानी मद देशिया का जो देश न उजबेकिस्तान तुर्कमेरिस्तान इस पड़ात उसी में से उजबेकिस्तान पर हमला किया जिसका मंद काल में नाम ट्रांस आक्षियाना था और उसके बाद उसने दिल्ली की तरह भी रूख किया याद रखेगा और सभी के काल में की खत्रा बढ़ा अलाउद्दीन और मुहम्मद बिन तुगलक के सासनकाल में मंगोलों ने बहुत जादा आकर्मण की और इसके कारण सुल्तानों को एक विशाल से ना खड़िक करनी पड़ी ठीक है न तो यह है मंगोल का आकर्मण हला कि मंगोलों का आकर्मण गुलामबंस से ही सुरू हुआ यानि सबसे पहला खत्रा इल्तुत्मिस को ही आयाou इलतुत मिम्ष के पुत्र को आया या यानी मंगोलों की आकर्मण से बचने के लिए सीरी नामक एक नया शहर दिल्ली से दूर सीरी नामा कस्तल पर यानि दिल्ली के पास ही है तो बरत मतलब जब उस शासन करते थे उस छेतर से दूर सीरी मंगोलों के डर से तो प्रेलिम्स में कभी ऐसा कोई प्रशन आए कि उन्होंने क्यों बनाया तो याद रखेगा मंगोलों के डर से तो ये भी एक अच्छा फैक्ट है जो मैंने आपको बताया मेरे पर अब देखो अलाउद दीन खिल जी और मुहम्मद बिन तुगलक के बीच में कंपेर किया गया है क्या किया गया है अलाउद दीन खिल जी और मुहम्मद बिन तुगलक के सासनकाल में तो मंगोलों काकरवन दिल्ली पर दो बार हमले हुए ठीक है और अलाउद्दीन खिल जी ने एक विशाल अस्थाई सेना खड़ी की मुहम्मद तुगलक के बारे में कहा गया है जब वो शासन पर बैठा उसी समय मंगोलों का हमला हुआ लेकिन इसने मंगोलों को हराया ठीक है और अब आप देख सकते हैं और ट्रांस आक्षियाना यानि उजबेकिस्तान पर आकर्मन करने के लिए उसने एक योजना भी बना ली तो उसकी सेना बहुत ताकतवरती याद रखेगा अब देखे अलाउद्दीन खिल जी ने अपने सैनिकों के लिए सीरी नामक एक नया ग पेरिशन शहर नहीं बनाए ठीक है ना और उसने क्या किया कि जो पुरानी दिल्ली थी जिससे देली अकोना कहते हैं चुकि उसने आपको पता है एक जहां पना नगर बसाया था जहां पना तो जो जहां पना बसाने के बाद जो देली ये कोना है पुरानी दिल्ली उसको खा इसने एक नया सहर बसाया मंगोलों से निपटने के लिए और इसने एक सहनी चावनी भंबनादी यान रखेगा और जो पुराने सहर के निवासी थे देलिय कोना के उनको दक्षिण में उसने अपनी नई राजधानी दौलताबाद बेज दिया तो आप देख सकते हैं यानि द मंगोल नीती यानि मंगोलों को रोकने के लिए कौन-कौन सी नीती अपनाई गई तो यह फैक्ट आपके लिए बहुत अच्छे हैं आपको मजा देंगे मेरे प्यारे बच्चों दाना क्येंगा यह देखिए इंग्लिस में लाओ दिन खिल जी और मुहमाद विन तुगलक तो आप असानी के साथ पढ़ सकते हैं ठीक है ना तो बस यही सारी बातें थी मांके और उसमें कुछ खास नहीं है इस वाली इसलाइड में इसलिए मैंने ठीक है अब यहाँ पर आता है सैनिकों का बेतन अब यह important है किसका मेरे प्यारे बच्चों यानि सैनिकों का बेतन किसका सैनिकों का बेतन यह एक fact है जरा कुछ जानेगा तो इल्तुतमिस ने सैनिकों को नगद बेतन के बदले इल्तुतमिस ने क्या किया इल्तुतमिस ने सैनिकों को नगद बेतन के बदले जरा ध्यान रखेगा क्या किया है इसको समझेगा उसने इक्ता देना शुरू किया ठीक है और इक्ता देवस्था आगे चलने लगे अलाउद दीन ने सैनिकों को इक्ता के अस्थान पर नगद बेतन देना तेह किया यह आप द्यान रखेगा बस और मुहमद बिन तुगलक भी अपने सैनिकों को नगद बतन देता था याद रखे तो बस यह हो गया और सैनिकों को जो नगद बतन देता था वो सैनिकों के लिए परयाप्त हो ठीक है इसको रोकने के मतलब वह उसके लिए परयाप्त हो यानि ऐसा ना हो कि महंगाई बढ़ जाया और उनको समस्या हो जाया उसने याद रखेगा कीमत नियंत्रण नीती लागू करी आपको अच्छे से पताओगा बाजार व्यवस्था के माध्यम से उसने हर एक बस्तुओं की कीमत तै कर दी कि टमाटर आलू जो भी होता हो वह इस इस रेट में बिकेगा यानि रई मेरे प्यारे बच्चों ऐसा आप मान सकते हैं यानि सभी चीजों का रेट उसने तै कर दिया तो ऑबियस है ब्यापारी कीमते बढ़ा नहीं पाते तो सैनिक जो नगत बेतन पा रहे थे उनको उसी नगत बेतन में सभी प्रकार के सुभिदाय मिल रही थी तो अब आप से पूशेगा प्रिलिम्स में कि कीमत नियंतरण नीती या बाजार बेवस्था अलाओ दिन ने क्यो लागू करी तो मेरे प्यारे बच्चों याद रखेगा सैनिकों के नगत बेतन से उनकी समस्त आवशक्ताओं की पूर्ती हो जाए इसलिए उसने सैनिकों को इसलिए उसने बाजार नियंतरण बेवस्था लाई यानि बाजार नियंतरण बेवस्था का सीधा सम्मन जनता से ना हो करके सेना सिधा या पॉइंट अगर दिमाग में रखे रहेंगे तब ही मजा आएगा नहीं तो आप गड़बड कर देंगे बहुत अच्छा कॉंसेप बहुत अच्छा प्रेक्ट है एक बार कमेंट करके बताएं समझ गए के नहीं समझ गए अब इसके बाद मुहमद बिन तुगलक के बारे में आता है कि अपने सैनिकों को वा नगद बेतन देता था लेकिन कीमतों पर नियंतरण करने की जगा उसने अलाउदीन की तरह कीमत नियंतरण नीती नहीं अपनाई तो प्रिल्म्स में कीमत नियंतरण नीती के लिए कौन परसिद्द है अलाउदीन खिल जी उसने याद रखेगा एक आज की कागजी मुद्रा की तरह एक सांकेतिक मुद्रा यानि टोकन करेंसी चलाई ये शिक्के धातू के बने होते थे ल अगर इतनी बारिकी से पढ़ते तब ही प्रिलिप्स निकलेगा यानि जो उसने टोकन करेंसी चलाई सांकेतिक मुद्रा तो पहला तो प्रस्तन तो यही हो गया किसने टोकन करेंसी चलाई तो वो मुहम्मद बिन तुगलक ने चलाई तो अब उसमें लिग-देगा ये लिके नहीं होते थे यह सफ्ती धातुओं के होते थे याद रखेंगा ताबा वगर रखेंगे ठीक है तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखेंगा अला इससे मुहम्मद बिन तुगलक को बड़ी समस्यां को सामना करना बड़ा लेकिन हमें अभी प्रिलिम्स के लिए पढ़ रहें तो बस इतना ही ध्यान रखेंगे याद रखेंगे ठीक है तो अब यहां कहा गया कि दिली के सासक अलाओ दीन ने जो ये बाजार बेवलता चलाई वो बड़ी सफल रही है और मंगोल आकरमन के खत्रों का सामना भी उसने कर और लेकिन मुहम्मद बिन तुगल पर आकरमन करने के लिए सेना बनाई और बट उसने आकरमन किया नहीं विशाल सेना को बंग कर दिया बात में यही सैनिक इसके विद्रोहियों से मिल गए ठीक है ना और उसने दिल्ली से राजधानी दौलताबाद अस्थाना दृत कर दी थी बहुत लोगों को बहुत नुम गंगा यमुना के द्वाब में आकाल भी आ गया जन्ता बिद्रोह पर उतर आई और अंतिता मुहमद बिन तुगलक को अपनी टोकन मुद्रा भी वापस लेनी पड़ी तो आप देख सकते कितना बढ़या लिगा अगर माली जिम ऑप्शनल में मैं कहा दू जियस में तो नह और इस बात का परिषर्ण कीज़े की अलाउत दिन खिल जी क्यों सफल रहा अपने प्रसासनिक नीतियों में और मुहमद बिन तुगलक क्यों अशफल रहा अपनी प्रसासनिक नीतियों में तो आप देख सकते कितना बढ़या content इकम perfect content कहां मिलेगा मुझे बताए है मैं optional के बच्चों से पूछ रहा हूँ जड़ा बताए मुझे मैं एक बार कमेंट आप लोगा देखना चाहता हूँ तो सोचिये मेरे प्यारे बच्चों सोचिये आप इस बात को ठीक है जबी बच्चे बाद में आये हैं सेशन को लाइक जरूर करते चले दिल्ली के सुल्तान तो प्रशासनिक कंपेर भी हो गया ठीक है न लेकिन यह इंपॉर्टेंट है यहाँ पर पीटी का फैक्ट है और मु कि पीटी में पूर्श सकता है कोश्चन कि सल्तनत के इतिहास में सल्तनत के इतिहास में पहली बार दिल्ली के किसी सुल्तान ने मंगोल इलाके को फटा करने के अभियान की योजना बनाई थी तो आप देख सकते हैं इसका मतलब वह था मुहम्मद बिन तुगलर इसलिए उस उसने एक सेना तो बनाई तो मज़ा आया यह वाला पढ़के क्या आपके दिमाग में यह पॉइंट था क्या आपके दिमाग में यह पॉइंट था पड़ा पड़ा बताईए कि सल्तनत के इतिहास में पहली बार दिल्ली के किसी सुल्तान ने मंगोल यानि मंगोल सल्तनत पर आकर्मन कर रहे थे इसने कहा कि हम मंगोलों पर आकर्मन करेंगे तो यह था मुहम्मद बिन तुगलक अलावदीन डिफेंसिब था फेंसिब था यह पॉइंट याद रखेगा यानि अगर आए कि प्रिलिम्स में कोश्चन आ जाए मेरे प्यारे बच्चों जरा ध्यानकेगा प्रिलिम्स में कोश्चन आ जाए अगर क्या कोश्चन आ जाए कि निमलिखित में से दिली सल्तनत के सासकों की मंगोल नीती के बारे में कौन सा कथन सही है सही नहीं है उसमें एक क्लिक दे कि मुहम दूसरा ALKG यानि अलाउद दीन खिल जी उसको मैं ALKG लिखता हूँ वह मंगोलों के बुरुद अपनी नीती में आक्रामत था और बिकल्ब दे दे A केवल एक सही, B केवल दो सही, C एक और दो दोनों सही और D नाइदर वन नार टू यानि ना तो एक और ना ही दो सही एंसर क्या होगा इस प्रसंद का फटाफट कमेंट करके बताएए फटाफट कमेंट करके बताएए कि एंसर क्या होगा चलिए बताएए फटाफट एंसर करके इसका चलिए बच्चे फटा फट एंसर करिए एंसर करिए इसका एंसर क्या होगा A होगा B होगा C होगा D होगा A होगा B होगा C होगा D होगा एंसर बताई तब माएगा पढ़ाई करने का असली मजा इसका एंसर बताई मेरे प्यारे बच्चे ध्यान रखेगा ठीक है इसका एंसर होगा डी इसका एंसर होगा डी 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 यही तो देखे अभी अभी पढ़ाया और अभी आभी अरे भाईया मुहम्मद बिन तुगलग रच्छात्मक नहीं था वो आक्रामक था पहली बार दिल्ली के किसी सुल्तान ने मंगोल इलाके को फता करने का भिहान की योजना बनाई तो भाईया हम यह आक्रामक था ना मंगोल था हमारे उपर आक्रामन कर रहे थे और यहां लिखा हुआ अलावदिन खिल जी का बल प्रतिरक्षा पर था डिफेंस पर था यह कि अलावदिन खिल जी का बल प्रतिरक्षा पर था वहीं मुहम्मद बिन तुगलक के द्वारा उठा के कदम मंगोलों के विरुद शैनिक आक्रमण की योजना का हिस्सा थे यानि यह अटैकिंग था और वह डिफेंसिव था कैसा लगा मजा आया कि नहीं मजा आया ऐसा ऐस प्रशन बहले ना आया यह प्रशन लेकिन जवाप आप दिश्याटी को निचोड के जाएंगे ना पढ़ के ने यह जैसे निचोड देना जैसे आपको गरमी लगी हो खुब घर्मियों कोई आपको रुआफड़ा वाला सरबत बना कर के दे नीबू वाला सरबत बना के दे चीनी नीबू डाल करके, यानि ये cold drinks नहीं, ये Coca-Cola और ये cold drinks नहीं, ये तो toilet cleaner ही है, गर्मी लगी हो, पीलो, गला जलने लगता है, ऐसे जैसे मैं अपने घरों में सोचते हैं, कि गर्मी लगी हो, एकदम जवरदस्त उतसे प्यास लगी हो, थोड़ा दिर रेस्ट करने के बा बस अपनी निगाह बनाए रखनी है, वही जो मैं बोलता हूँ, चिडिया की आँख, मचली की आँख, वो आपको दिखती रहनी चाहिए, मेरे प्यारे बच्चे, एक तब बिल्कुल टार्गेट पे आप फोकस रहेंगे, हमारी लाइफ चेंज हो जाएगी, अब आते हैं, यानि 15 और 16 सताबदी में सल्तनत, यानि तुगलक बंस के बाद, ठीक है, तुगलक बंस के बाद 1526, यानि जब पानीपत का युद्ध होता है, और बाबर आता है, यानि मुगल सामरा जाता है, 1526, इतिहास में 1526 क्यों परशिद्ध है, मेंस कि आप्शनल के बच्चों को ऐ दिहान रखेगा, ऐसे प्रशनों का सामना करना पड़ सकता है, तो 1526, इतियास में क्यों परशिद्ध है, वही आवियर से पानीपत और मुगल सासक बंस की अस्तापना याद रखेगा, ठीक है, तो यह आप यहाँ पर धान रखेंगे, तो 1526 तक तुगलक बंस के बाद किसका राज्य था, क्या दिल्ली का और आगरा, दिल्ली तथा आगरा पर किसका था, सैयद और लोदी बंसु का राज्य था, उसके बाद फिर छोटी-छोटी सकती आई, लोदी बंस के जौनपुर, बेंगौाल, मालवा, गुजरात, राजस्तान और पूरे दक्षड बारत में सौतंदर सासक खड़े हो गए, तो इसके बारे में यहाँ डिटेल में कुछ बताया नहीं किया है, कि जौनपुर में सैयद लोदी बंस, तो सेबंध क्लास के इंसियाटी इससे में यहाँ पर जानकारिया जाती है, तो सेर्षा सूरी का समय सुलामी सताब्दी है, मुगल समराठ हिमायू को परास्त भी किया था इसने, तो यानि सेर्षा सूरी और मुगल समराठ हिमायू समकाली थे, तो कभी-कभी यह भी पुछ लेता है कौन सा मैच यानि सुमेलित है और एक तरफ लिख देगा, यानि दो सासक लिख देगे, इधर भी सासक, इधर भी सासक, तो लिख देगा सेर्षा सूर और हिमायू, यानि सेर्षा सूर और हिमायू, तो कौन-कौन सुमिल थे, कौन सुमिल इत नहीं है, तो आप देख सकते हैं, मेरे प्यारे बच्चों यहा ठीक है तो बस इतना इसमें बताया गया है उसके बाद फिर अकबार आ जाता है बताने क्या हो सकता नहीं है द्यान रखेगा लेकिन सेरसा की प्रसाशनिक बेवक्ता को यह भी अपनाता है याद रखेगा अब यह जो कंटेंट दिया गया इसको आप यह इसाई दर्म फ्रांस याद रखेगा यह आपको बिल्कुल देखना भी नहीं है इसाई धर्म और यह पता नहीं क्यों इसको दिया गया क्रूशेड धर्म युद्ध यह सब आपको पढ़ने के जरूवत नहीं है याद रखेगा अब आता है यानि इस NCRT का 20 सब्द कीवर्ड साते इकता क्या सब बच्चों को इकता किलियर है कमेंट करो कमेंट करो कमेंट करो जोस मत जाने दो इकता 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 क्या सबको इकता किलियर है क्या सबको गैरिशन किलियर है मंगोलों के बारे में सबको पता है ठीक है क्या सबको जेंडर के बारे में पता है खराज क्या होता है क्या तो मज़ा आ गया ठीक है अगर आपको तो अब आप यहां से चीजों को कर सकते हैं अब यही है दिल्ली में अब देखे अभ्यास प्रस्ट चेप्टर 3 दिल्ली में दिल्ली में पहले पहल किस ने राजधानी स्थापित करी किस साशक ने तो दिल्ली में सबसे पहले पहले तो सुल्टानों के शासनकाल तो प्रशासन की महासा फार्शी थी इस अब रटते चलिएगा प्रशासन की महासा फार्शी थी किस सल्तनत काल के शासन के दौनाद सल्तनत का सबसे ज़्यादा विस्तार हुआ तो सबसे ज़्यादा बिस्तार हुआ अलाउद दीन खिल जी और मुहम्मद बिन तुगलक दोनों के सासनकाल के दोना याद रखेगा फिर इसके बाद इबन बतूता किस देश से भारत में आया था चलिए आप बोलते चलिएगा आप मेरे उत्तर का इंदिजार मत करिए आप बोलते चलिए इबन बतूता किस देश से भारत में आया था तो यानि मुरक्को मेरे प्यारे वच्चु जो नौर्थ अफरीका है वहा के बार न्याय चक्र के अनुसार सेना पतियों के लिए किसानों की हितों का ध्यान रखना क्यों जरूरी था यानि न्याय चक्र यानि सरकिल आफ जस्टिस जैसे सरकिल आफ एकोनामी पढ़ते हैं सरकिल आफ पावर्टी पढ़ते हैं वैसे सरकिल आफ जस्टिस यानि न्याय सेना पतियों के लिए किसानों के हितों का ध्यान रखना क्यों मैद पूरता बैया क्यों क्योंकि जो बेतन आता था वो किसानों से एकत्रित किये राजस उसे ही आता था और किसान तभी राजस चुका पाएगा जब वो खुल स रहेगा पसंद रहेगा तो इसलिए ये लोग कि बीसानों के हितों का ध्यान रखते थे अब आता है सलतनत की भीत्री और बहरी सीमा से आप क्या समसते हैं यह भी इंपॉर्टन नहीं लेकिन फिर भी सलतनत की भीत्री सीमा का मतलब होता है गैरीशन सेहरों की प्रिष्ठ भूमी में इस्तित भीत्री छेत्र ठीक है ना यानि जो शहर है उसके आसपास का area और बाहरी सीमा सब इपा ऑए है जो दिलिज से बहुत दूर है डक्चल-बारत बंगौल तो यह सारी बात है तो है ठीक है? मुक्ती, मुक्ती कौन होते थे? अब तो आपको पता हो गया होगा? मुक्ती कौन होते थे? मुक्ती अपने कर्तब्यों का पालन करे? या सुनेशित करने के लिए कौन-कौन से कदम उठाये गए थे? लेकिन फिर भी वह आदेशों को उलंगन करते थी तो यार तो इसमें भी आपको कुछ जानने की जरूद नहीं दिल्ली संतनात पर मंगोल आक्रमणों का क्या प्रवा पड़ा अभियसे पतन यानि मंगोल आक्रमण से मजबूत होकर अलाउद दिन खिलजी और मुहंबद बिन तूलक को एक विशाल सेना खड़ी करनी पड़ी अलाउद दिन खिलजी ने सेनिकों को एक्ता के अस्तान पर नगत बेतन देना तैंकिया ठीक है अलाउद दिन खिलजी ने सेनिकों को एक्ता के अस्तान पर नगत बेतन देना तैंकिया इसको एकड़म आप अच्छे से धान रखिएगा ठीक है फिर मुहंबद दिन तूलक ने दिली के पुराने सहर के निमासियों को नई राजधानी दौलता बात भेज़ दिया और इस इलाके में बड़ी सैनिक चाओनी बना दी अलावद दिन ने जनता पर और दिक्कर लगाए तो मुहंबद तुलक ने ताबे के नए शिक्के चलवाए ये सब देखे कितुना बढ़िया दिली सल्तनत पर मंगोल आकरमोलों का क्या प्रवपड़ा अब क्या ये प्रिलिम्स में प्रस्ण अगर आ जाता मैं आप सबसे पुछना चाहते हूं ज़र आप बताइए मेरे प्यारे बच्चे अगर ये प्रस्ण प्रिलिम्स में आ जाता और ये सारे फैक्ट रखे जाते तो क्या आप उसको कर पाते हैं ठीक है क्या आप इसको कर पाते यानि देख सकते मंगोल आकरमनों का क्या पहला प्रवा दूसर फूर और डी आल आपदा अबब यानि उपरोक्त सभी अब आप सूचिए ऐसे प्रस्ण पूछता और आप क्या करते हैं अरे यार क्या करूं भगवान तो ये है UPSC क्या आपकी समझ में तवारी के लिए का आम जनता के जीवन के बारे में कोई जानकारी देते हैं आम जनत राजाओं की चापलूसी करते थे आप ऐसा मान लिजेगा ये सहर में रहते थे और राजाओं की चापलूसी करते थे तो अब यसे एक क्या जनता के बारे में लिखेंगे अब आता है दिल्ली सल्तनत के इतियास में रजिया सुल्तान अपने ढंग की एक ही थी क्या आपको लगता है कि आज महिलान नेताओं को जादा असानी से सुविकार किया जाता है और यह सहर का विस्तार करने के लिए किरशी का विस्तार करने के लिए तो यह सब आप से पूछेगा नहीं ठीक है ना पता लगाए कि क्या आपकी इलाके में दिल्ली के सुल्तानों द्वारा बनवाएगी कोई इमारत है तो कोई मतलब नहीं है इसको ठीक है इस अब आप प्रेक्टिस कर सकते है चेप्टर से रिलेटेड कुछ MCQ टेस्ट भी हो जाए यानि चेप्टर 3 से रिलेटेड कुछ MCQ ट है जाता था चलो एंसर दो फटा फट फटा फट बच्चे चलिए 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 तोमर राजवन्स के समय देहलीवाल सब्द किसके लिए परियुक्त होता था चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला दिली के सुल्तानों की प्रशासनिक भासा क्या थी चलो बच्चे फटा बच्चे बाद में जुड़े हैं लाइक नहीं किये सेशन को फटाफट लाइक करते चलिए सेशन को दिल्ली के सुल्तानों की प्रशास्निक भासा क्या थी ऑब्यस है एंसर है आपका भी यानि फार्सी सभी बच्चे 100% एंसर सही कर रहें बहुत बढ़ी है रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी फटाफट बताए रजिया सुल्तान इन में से A B C D किसकी बेटी थी रजिया सुल्तान फटाफट एंसर बताए एंसर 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 रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी एंसर बताए रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी ठीक है एं अगला कोश्चन है रजिया सुल्तान दिल्ली के सिंगासन पर कब बैठी थी दिली के सिंगासन पर कब बैठी देखते हैं कितने बच्चों को डेट याद है तो एंसरी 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 आपके सामने एंसरी एंसरी सी 126 बहुत से बच्चों का सही है दिल्ली सल्तनत का अंतिम राजवन्स कौन था फटाफट बच्चे मैं देख रहा हूँ दिल्ली सल्तनत का अंतिम राजबंस कौन था ठीक है तो एंसर इसे बहुत बढ़िया लोधी बंस मुगल समराट हुमायू को पराजित करने वाला साशक कौन था चलिए एंसर बताए मुगल समराढ हुमायू को पराजित करने वाला साशक कौन था ठीक है चलिए एंसर बताए एंसर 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 और गल्ती बिल्कुल मत करेगा एंसर बताए मुगल समराढ हुमायू को पराजित करने वाला था डी चली अगला कोउशन ये ये बताई होजखास कहां पर इस्थित है? मेरे प्यारे बच्चो होजखास कहां पर इस्थित है? हौज खास कहां पर इस्तित है हौज खास हौज खास तो हौज खास कहां पर इस्तित है मेरे प्यारे बच्चों एंसर आपको मिल गया नहीं हौज खास कहां इस्तित है एंसर इस ए अगला कोशन है इबन बतूता किस देश से भारत आया था इबन बतूता किस देश से भारत आया था फटाफट इसके बारे में तुरन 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 ठीक है इबन बतूता किस देश से भारत आया था चलिए बच्चे फटाफट इबन बतूता किस देश से भारत आया था एंसर इजे मोरक्को बहुत बढ़िया ये कोश्चन आप लोग करिए तब जानू आप लोग बहादूर है निमन कतनों पर विचार कीजिए टाइमर स्टार्ट है अलाउद दिन खिल जी के समय सबसे ज़्यादा मंगोल आक्रमण हुए दूसरा अलाउद दिन ने सैनिको को इता की जगा नगार बेतन देना तै किया निमन में से कौन से कतन सत्य है इसको बताए तब मजाए इसको बताए तो मजाए इसको बताए तो मजाए एंसर इस सी दोनों सत्य है एक और दो, दोनों सत्त्न हैं मेरे प्यारे बच्चों. द्यान रखेगा. और इन फेक्ट इतने आकरमनो विचारत दुखी हो करके सीरी नामक एक नया गैरीशन सहर उसने बसा दिया. यानि इतना दुखी हुआ कि शीरी नाम से एक नया सहर ही बसा दिया मेरे पहले बजों अगला कोइशन है चलिए दिल्ली सल्तनत में बाजार नियंत्रन्त के नीति को किस सुल्तान द्वारा लागू किया गया, चलिए बच्चों थाजक बताएं सबसे पहला तुर्की सासक कौन था, यह तो मज़दार प्रश्ण होना चाहिए सबसे पहला तुर्की शासक कौन था, A, B, C, D तो सबसे पहला तुर्की सासक ए यानि कुतुबुद्दीन एवक था इन सब में याद रखेगा नमबर वन पे कुतुबुद्दीन आएगा नमबर दो पे ल्दुतमिस आएगा नमबर तीन पे रजिया सुल्तान नमबर चार पे ठीक है चलिए खिलजी बंस का संस्थापक कौन था इसका एंसर बताएं खिलजी बंस का संस्थापक कौन था चलिए बच्चो फटाफट खिलजी बंस का संस्थापक कौन था और मज़ा आ रहा है कि नहीं ये भी कमेंट करके बताते चलिएगा खिलजी बंस का संस्थापक कौन था तो आपके सामने एंसर आने वाला है खिलजी बंस का संस्थापक कौन था एंसर इसे जलालुद दिन फिरोज खिलजी ये खिलजी बंस का संस्थापक था अलाई दर्वाजा कहां पर इस्तित है चलिए पटाफ़ट दिल्ली सल्तनत के सासकों के बंस को बढ़ते हुए कालखंडों में बेवस्तित करें ये मज़दार कोशन है देखते हैं आप बढ़ते हुए कालखंड का मतलब समझ पाते हैं कि नहीं बढ़ते हुए कालखंड का मतलब समझ पाते हैं कि नहीं बढ़ते हुए कालखंड का ठीक है बच्चो तो देखते हैं ये कोशन आप कर पाते हैं कि नहीं एंसर इस सी मैक्सिमम एंसर आ रहा है सी बिल्कुल सही बात है बल्कुल सही बात है तुर्की सासक 126-1290 फिर इसके बाद खिलजी बंस 1290-1320 और ये पीटी का कोश्चन बच्चे दिल्ली पर जितने भी राजबंसों ने सासन किया उसमें सबसे कम राजबंस खिलजी बंस ने क दिखा जाए तो खिलजी खिलजी बंस ने किया है इस फैक्ट को आप याद रखेगा फिर इसके बाद आता है मेरे प्यारे बच्चों तुगलक बंस तुगलक बंस 1320-1414 तक और सयद बंस 1414-1451 तक आए हुब आप अच्छे से समझ गए हैं क्या हुए है आप अच्छे से स हैं मेरे प्यारे बच्चों मजा आर आए के नहीं मजा रहा है थहार थे आउन और पीटी मीद्स कोई बच्चा कहा रहा होता ूटली का एक्जाम जो यूपीस्ट्री या स्टेट पीशेस किसी भी एक्जाम में प्रेलिम्स का कोश्चन फटाफट दिल्ली सल्तनत के अंतरकत बंदगा सब्द किसके लिए प्रयोग किया जाता चलिए फटाफट बताए एंसर इस भी गुलामों के लिए चलिए सांकेतिक मुद्रा चलाने वाला स सुल्तान था एंसर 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 ठीक है कौन था रसोडे में कौन था चलिए बताओ रसोडे में कौन था एंसर इस भी मुवम्मद बिन तुगलक तो यह चेप्टर खत्म होता है कैसा लगा बच्चों मजा आया कि नहीं मजा आया एक बार कमें करें मजा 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 और सभी session को like करते चलेंगे जो भी बच्चे-बाद में connect हो रहे हैं session को like करें और उसके साथ यहाँ पर एक छोटा सा विज्यापन है एड है जिसे आप कहते हैं इंग्लिस में एड़र्टाइजमेंट है जिसे आप इंग्लिस में कहते हैं watch the Hindu analysis with me daily on YouTube channel at 6 p.m. यानि साम को 6 बज़े Monday to Sunday साम को 6 बज़े Monday to Sunday आप the Hindu मेरे साथ पढ़ाई कर सकते हैं और आपको brand new concept सीखने को मिलेंगे, innovation सीखने को मिलेगा जहां मैं तीन अख़वार हिंदुस्तान के पहला दा हिंदू दूसरा इंडियन एक्सप्रस तीसरा अख़वार दा हिंदू बिजनस लाइन एक अलग अख़वार होता है तीनों अख़वार का session कराता हूं तो साम को 6 बज़े दा हिंदू की live class में आना ना भूले आज साम को 6 बज़े 6 पीम science and tech का दा हिंदू special होगा तो आज साम को 6 बज़े सभी बच्चे रहो बच्चा देखो पास ऐसे ही होगे अच्छे मैं नहीं करो मैं अच्छा teacher हो आई है मैं अभी भी मैं करो big zero लेकिन मैं साथ कहूंगा कि अच्छे teacher क्या आप इस बात से agree करते हैं कि नहीं करते हैं कि जो व्यक्ति प्रिलिम्स पास कर चुका है जो व्यक्ति मेंस पास कर चुका उसका experience अलग होगा की नहीं होगा और यह जो हिंदू है जो 2024 में attempt करना चाहते वो बच्चे अभी से देखना सुरू करें तब जा करके वो concept बना पाएंगा अगर वो यह सोचेंगे कि हम 2023 में देखेंगे तो आपको competition बहुत बड़ा है मैं आप से बताऊं कुल 800 से 1000 seat आती है और इस 800 से 1000 seat में कम से कम 400 लोग तो वही भागिदारी कर करते हैं जो आएस में पास हो चुके हैं पिछले साल या उसके पिछले साल और उनकी लोवर रैंक है तो अपनी रैंक को अपग्रेड करने के लिए बचती है 400 seat इस 400 seat में जो इंटर्व्यू देके फेल है वो बच्चे जो एक दो नंबर से के वाल फेल होते हैं इसके अलाव आपको इस इस फाइट में पास होने के लिए अच्छे टीचरों की जरुवत होगी जो इस एक्जाम को क्लियर कर चुके और आपको एक लेबल की चर्चा एक लेबल के उपर का डिसकुर्शन करने क्या चकता है 6 PM दा हिंदू यूटू लाइब क्लास में मैं आप सबका सबक आपको आवंत्रित करता हूँ आज होगा साइस्टेक की स्पिसल आज हम अब अगला चेप्टर स्टार्ट कर रहें मेरे प्यारे बच्चों द्यार नखिएगा तो आज है चौता चेप्टर अब हम दिल्ली सल्तनत के बाद मुगल सामराज्य पर आ गये हैं कहां पर आ गये ह मुगल सामराज्य पर आ गये हैं ज्याद रखेगा मुगल सामराज्य पर ठीक है ठीक है तो आज आप यही पढ़ें कहीं भी इधर उधर ना जाएं याज आप NCRT पढ़ें जो मैं पढ़ा रहा हूं 12 बज़े तक कहीं हिलने की जरुवत नहीं है लाइफ को अपने आपको प्रेलिम्स निकालना ज्यादा इंपोर्टेंट ही तो आज चिपचाप यहीं चिपके रहें मुगल सामराज्य अब मुगल कौन थे मुगल सेन नभिहान मुगल बास्षा उत्रा दिकार की परंपरा अने सासकों के साथ संबंद अकबर की नीतियां 17 अताब्दिय और उसके नया एक नई गोंशणा है वो कर दूं कि अब जो अभ्यास प्रश्ण है वो अभ्यास प्रश्ण यानि क्लास सेबंद के अन्सेयाटी के अभ्यास प्रश्ण वो अभ्यास प्रश्ण यानि आपको अलग से कराए जाएंगे ध्यान रखेगा अभ्यास प्रश्ण अलग से कर जाएंगे special class में कहां पर special class में ये धानक है ठीक है तो चलिए मुगल कौन थे तो बताने की जरूत नहीं है ये मुगल कौन थे पुरी कहानी जानने की जरूत नहीं है यानि मुगल बाहर स्याय हुए राजवन्स था लोधी मन्स उसके सासक इब्राहिम लोधी को उसके सासक इब्राहिम लोधी को 1526 में परास्त किया किसने परास्त किया मेरे प्यारे बच्चो किसने परास्त किया ध्यान रखेगा यानि यह सब के अवल समय व्यर्थ करने वाली बाते हैं अब यहां पर कुछ मुगलों के बारे में जानकारिये कि मुगल कौन थे तो यह आपको पढ़ना चाहिए यानि हर एक नए बच्चे को यह नहीं पोचना है कि जो है कि मतलब हर जगह से कोश्चन ही आएगा यह जानकारी के लिए बहुत इंपॉर्टन सेग्मेंट है मुगल दो महान सासक बंग्सु के बहुत अब यह प्रिलिम्स के लिए पीटी फैक्ट देखे हो गया पीटी का मतलब प्रिलिम्स प्रिलिम्स फैक्ट माता की ओर सेवे मंगोल सासक चंगेच खान जो चीन पर राज करता था मत देशिया पर राज करता था उसके कुछ भागों पर के उत्रा दिकारी थे यानि मात पच्च से वो मंगोलों से थी मा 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 से माता मा से मंगोल अब वो कहेगा पीटी में कंफ्यूज करेगा कि निमलिकित में से कौन सा कतन सही है और पहला लिख देगा कि माता की ओर से वे इजाब रखेगा तैमूर के बंससते नहीं माता की ओर से मंगोल सासकों के ब पिता की ओर से हुए इरान, इराक यों, बर्तमान, तुर्की के सासक तैमूर के बंसस थे, तो आप इसको याद रखेगा, ठीक है ना, तो आप देख सकते हैं, तैमूर पिता और माता मंगूल, मा मा ता पिता, तो ऐसे आप याद रखेगा, कन्फ्यूज मत होईएगा, क्या ह मुगल क्या करते थे, अपने को मुगल या मंगूल कहलवाना पसंद नहीं करते थे, ठीक है ना, कि उसके पीछे रीजन था, यानि मंगूल अपने आपको कहलाना पसंद नहीं करते थे, कारण था कि चंगेज खान जो था न, एक परकार से दुस्ट सा सकता, जहां भी अटा तो यह न और तो यह सारी बाते हैं तो मुगल तैमूर के बंसज होने पर घर्व कान्वह करते थे तो इतना एक शामाननित जानकारी के लिए ठीड अना क्या है एक समानित जानकारी के लिए याद रखेगा अब आते हैं मुगल सामराच तो ये एक पिक्चर बनाए गया है इस पिक्चर को यहाँ पर बर्णित किया गया है कि तैमूर ये है तैमूर जिसका मैंने पिक्चर कीचा है ठीक है और ठीक है तैमूर उसके उत्रादिकारी और मुगल समराचों का एक लगुचित्र मद्ध में तैमूर है देख सकते हैं और उसके राइट हैंड पर यानि तैमूर के राइट हैंड पर उसका पुत्र यानि तैमूर का पित्र मीरन साह है ये नाम याद रखेगा जो प्रथम मुगल बाबर का दादा था ऐसा आप मान सकते हैं मतलब परद दादा परदा यानि उसके दादा का पिता और यह हो गया उसका परद दादा जिसका नाम था पीरन साथ उसके बाद अबु सैद बैठा हुआ है जो बाबर का दादा था और तैमूर की बाई और यह देखिए बाई और लेफ्ट हैंड पे ठीक है लेफ्ट हैंड पे कौन है यानि सुल्तान मुहम्मद मिर्जा बाबा के परदादा और उमर सिक बाबर के पिता तो ये सारी बाते हैं तैमूर की दाहिनी और तीसरे चौते और पांचे में ब्यक्ति मुगल समराइड बाबार अकपर और स्राजा यह बस एक बार आपके पढ़ लीजेगा अब आता है मुगल सैन अभियान तो सैन अभियानों से प्राया कोश्चन नहीं पूछे जाते हैं याद रखेगा क्या है मुगल सैन अभियान ध्यान रखेगा तो आए देखते हैं एक थोड़ा आप लोग का अगर मन हो तो अगर मनोरंजन कर लिया जा एंट्रेटेन्मेंट एक आया हुआ है कि कह रहा है कि सर आपको पढ़ाना नहीं आता है यह मजा लेने आया बच्चे तो आप लोग इसको ब्लॉक मत करो इस से इंज्वाय करो या तो आप लोग मतलब धान मत दो अब कुछ बच्चे कर रहें कि सर्क ब्लॉक करो कोई मतलब नहीं यह बच्चे यह गधा है यह गधा है समझे रहन गधा मतलब समझते हो गधा सब्द में इसलिए इस्तेमाल करना हो कि जब मैं हम मैं स्कूल में पढ़ता था तो मैं छोटी सी कहानी बताऊं कि जो बच्चे बदमासी क्या करते और आपको स्कूल टाइम पे जब आप वे क्लास में पृंद में फिप्थ में सिस में पढ़ते तो जो बच्चे क्लास में बदमासिघ करते टीbau उनMA को क्या कहते है कि यह गधा है repot ह Marcel दो को प Сś arrow है कि गधे की आवाज पसंद है गधा जब भी बोलेगा ढेंचू ढेंचू बोलेगा गधे की आवाज किसी को नहीं पसंद है गधा बोलेगा तो लोग डांटेंगे ध्यान ने कियेगा कोयल की आवाज सबको पसंद है तो आप सब मेरे प्यारे बच्चों कोयल है ये गधा आ एक बार लोग ऐसे बच्चों का सुओन्वागत कीजिये क्योंकि यह क्या है मझायगा है स्कूल की सब्सक्राइब करते है यह क्या है ठीक है बहुत अच्छे ठीक है कभी कभी मज़ा आता है कि क्या बोलो आलोचनाब यार उसकी करो जिसका experience ना हो मतलब मैं YouTube पर पढ़ा रहा हूं और कोई अगर मतलब मैं कहता हूं चलो कोई मेरा मज़ा ही लेना चाहता है तुम किस व्यक्ति का मज़ा ले रहे हो आप सोचो जो इतिहास पढ़ा रहा है उस इतिहास में बीए में वो युनिवस्टी आफ अलहाबाद में फस्ट डिवीजन में पास है समझ रहो हमारे टाइम पे बच्चा ना युनिवस्टी वगरा में मार्क्स मिलते नहीं थे वो म में यानि पोस्ट ग्रेजुएशन में भी वो फस्ट डिवीजन से पास है वह युजी सी नेट में एटी परसेंट मार्क्स से पास है वह आईएस के मेंश में 340 या 345 तीन सो चालिस या 345 अंग प्राप्त कर चुका है हिंदी अरे उसारी इति स्थित युनिवस्टी में उससे सम्मान के साथ प्रोफेसर बनाया गया यानि वो गया नहीं उस युनिवस्टी ने उससे बुला करके सम्मानित किया है जैसे कि आप पढ़ते होंगे कि सारुखान को या सचिन तंदुलकर को या महंदर सिंग धोनी को विदेश के किसी कि के द्वारा और ठीक है तो ऐसे आज आते हैं तो इसलिए मैंने खाई यह क्या है डॉट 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 आप लोग समझ गया है चलो अच्छा हुआ ऐसे बच्चे आने चाहिए थोड़ा क्लास में मनोरंजन भी हो गया और है तो मुगल सैन अभियान उपर प्राया कोशन नहीं पूछे जाते हैं यह द्यान रखेगा यानी जो सैन अभियान है पर प्राया प्रस नहीं पूछिए लेकिन फिर भी प्रता मुगल सासक कौन था मेरी प्यारे बच्चों बाबर और सबसे पहले इसने फरगाना में उत्रादिकार 1494 में प्राप्त किया एक फैक्ट बस ज्याद रिखेगा मदेशिया में मदेशिया में क्या है ठीक है फरगाना राज तो यह जब इसकी उमर केवल 12 बर्स की थी मतलब आप समझे और हम लोग क्या कहते है सर अभी तो मेरी हो सर अभी मुझे न 2024 में अटेंट करना मैं 21 साल का हूँ आरे यह बच्चे देख रहो लोग 12 साल में राजा बन गए आप 18 साल की उमर में अपने छोटे भाई बहनों को तैयारी आयस की कराना सुरू कर दीजेगा अगर आप चाहते हैं वो पास हो जाए अगर आप चाहते हैं वो पास हो जाए तो 12 साल की उमर में ही उनको 18 साल की उमर में तैयारी कराना सुरू कर दीजेगा यह हमेशा ध्यान रखियेगा ठीक है सेशन को लाइक करते चलिए फटा फट ठीक है ना तो बस लेकिन मंगोलों का एक साखा थी उजबेक उसने आकमण किया विचारे को अपना फरगना का राज्य छोड़ना पड़ा भठकता रहा पंद्रा सो चार में उसने अफगानिस्तान में काबूल पर पानी पत में हराया और दिल्ली और आगरा को अपने कप्चे में कर लिया अब जो ऑप्शनल वाले बच्चें आपको याद होगा UPSC ने एक प्रश्न, नहीं नि, GS में प्रश्न पूचा है, मेंस में क्या आप सबको याद है, क्या आप सबको याद है, प्रश्न, पानी पत्पे, क्या पूचा था, इतिहास को प्रकम्पित करने वाली, यानि इतिहास को बदल देने वाली, इतिहास को प्रकम्पित करने वाली लडाईया, प्राया पानी पत्प में ही क्यों लड़ी गई है, याद आया, प्राया पानी पत्प में ही क्यों लड़ी गई है, क्या आपको याद आया, क्यों लड़ी गई है, तो आप देख सकते हैं पानीपत में क्यों लड़ी गई हैं तो अब आप देखिए ऐसे प्रस्णा आते हैं आप लोगं को ध्यान में रखना है तो क्यों लड़ी गई हैं आपने सबसे पहले यानि कि पानीपत का मैदान दिल्ली का प्रवेश द्वार था तो ऑवियस है दिल्ली पर अधिकार जिसको भी करना था तो यहाँ पर पानीपत यानि यहाँ पानीपत है तो इस पानीपत के मैदान के रास्ते ही दिल्ली आना था तो obvious है इसकी जो भूराजनीतिक अवस्तिती है जियो पोलिटिकल जो इसकी इस्तिती है उसके कारण से पानीपत में ही यानि पहला रीजन है सभी यूद लड़ेगे क्यों क्योंकि ये एक चौरस मैदान था नौर्थ इस्टानी उत्तर पस्टीन से जब आकरवन कारी आएंग दिल्ली पर नियंतरन करने के लिए तो दिल्ली के अंदर दिल्ली का सासक तो यूद करेगा नहीं तो अभी ऐसा है ये दिल्ली के बाहर जो सबसे बड़ा मैदान होगा जहां पर सेनाओं को ब्यवस्तित किया जा सकेगा तो वह पानीपत ही था इसलिए पानीपत में ही इति बाहर हो गये थे फिर वो सक्ता में आये और तीसरी बार हुआ तो मराठे यानि भारती इतिहास के छिदिश से प्राया एक बड़ी सक्ति के रूप में गायब हो गए तो पानी पत आई होप आप सब समझ गये होंगे और यह भी समझ रहे होंगे कि हमें पढ़ाई कैसे करने कि आप पढ़ रहे हैं पानी पत यूपियसरी खड़ा हुआ है बट्टा आओ हम ऐसा कोईशन पूछेंगे कि तुमने सोचा ही नहीं होगा शोचे आप कि हम ऐसा प्रशन पूछेंगे कि आपने सोचा ही नहीं होगा यही यह यह यूपियसरी आनि NCRT से बुक से किताबों से बाहार आए यह ध्यान रखेगा तो तयार रहे ठीक है अब आगे बढ़ते हैं क्या है अब देखे अब यह भी प्रशना आए कि तोप और गोला बारी का पहली बार इस्तिमाल कब हुआ तोप और गोला बारी का तो बच्चा देख सकते हैं सुलाहमी सताब्दी में हुआ त तोप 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 यह देखिए तोप है यह पीटी का कुश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है इसको रटना है कंफ्यूज मत होईएगा और इनका पहला प्रयोग पानीपत की लड़ाई में बाबर ने किया तोप और गोला बारी तोप और गोला बारी सब याद रखेगा एक फैक्ट तोई हो गया यहीं पर देखिए इनिसियाटी के एक खुर्शूर्ति के आपको यह भी समझा दिया कि युद्ध में प्रयोग होने वाल है बारूद यानि जो युद्ध में बारूद का इस्तेमाल होता था वो टेक्नोलाजी इंडिया में कब आई तो 14th सेंचुरी में आई तो समझेगा बारूद बाबर लेकर नहीं आया है इसलिए यहां किलियर कर दिया गया बाबर तोप लेकर के आया ठीक है बारूद 14th सेंचुरी में हिंदुस्तान में आ गई और इसका प्रयोग सबसे पहले गुजरात मालवा और धकन जैसे छित्रों में हुआ बाहमी सताबदी में लेकर के आया है कौन यानि बाबर यह आप द्यान रखेंगा किलियर बच्चे तो इसको हमेशा से याद रखेंगा गन पाउड़र टेक्नोलोजी वाल ब्रॉट टु इंडिया फार वार्फियर इंदा 14th सेंचुरी ठीक है ना यह आप द्यान रखेंग 1526 में पानीपत के मैदान में इबराहिम लोदियों उसके अफगान समर्थकों को आ रहा है डेट याद रखेगा यह बच्चा पीटी का कोईश्चन है क्रोनोलाजी पीटी मीन्स प्रिलिंस बच्चे कन्फ्यूज ना हो ठीक है ना राजीव कुमार UPSC ने एक बड़ा अच्चा कमेंट लिख दिया और विचारे बार बार लिख रहे हैं और साइद उनको उमीद होगी कि सर उनका कमेंट पढ़ेंगे और आपके इस कमेंट के लिए आपके इस प्यार के लिए में बहुत-बहुत आभारी मच्च इस प्रकार का प्यार जो आप लोग करते हैं यही मेरी ताकत है एक अध्यापक की ताकत पैसा नहीं है यह जो आपकी मुहबबत है ना वो है जो आपने लिखा है कि सर मैं आपके लिए एक बार नहीं बार बार बोलूँगा हजार बार बोलूँगा कितनी अच्ची पंक्ति नहीं बार बार बोलूगा क्या पंग्त्यां लेखी है तो यहाँ पर जो आप अपने आपको जीरो मानता हूँ लेकिन यह जो आपने कभीता के माध्यम से मेरे बारे में कुछ लिखा है तो यह यह ताकत है यह motivation हमें बच्चों के लिए मुझे और मेहनत करनी है और मेहनत करनी है याद रखेगा ठीक है बच्चे तो ये आप सब के बहुत बहुत आभार बच्चे इस प्रकार की पंक्ति के लिए तो प्रमुख अभियान और घटनाएं बाबर 1526 से 1526 में पीटी यानि प्रिलिम्स के लिए क्रोनोलाजी पूसता है पूसता है और नहीं पूसता है तो 1526 में पानीपत 1527 में रणा सांगा राजपूत राजा खानवा का युद्ध यानि खानवा का युद्ध किसके किसके बीज में वो बाबर और रणा सांगा युद्ध जिसमें अपनी मृत्तु से पहले दिल्ली और आगरा को मुगल नियंतरण के अधीन ला दिया तो प्रमुक अवियान और घटनाय पहला हो गया अब बावर ने किया इसके बाद देखिए हुमायू देखिए इंसियाटी कितनी अच्छी है हुमायू 1530 से 40 और 1555 से 56 क्योंकि यहीं 40 में सेर्षा की इंट्री हो जाएगी जो हराएगा हुमायू को तिसलिए देखिए दो टाइम दिया है कन्फ्यूज मत होएगा 1555 से 56 यानि 1540 तक तो सासन करेगा लेकिन उसके बाद सेर्षा इसको बाहर कर देगा और फिर 1555 से 56 में यह फिर से मुगल सामराज की दूसरी बार सम परतेग भाई को एक प्रांत मिला उसके भाई मिरजा कामरान यह याद रिखेगा कि महत्वा कांचा के कारण हुमायू अपने प्रतिद्वंदियों के सामने पीका पड़ गया नहीं मिर्जा कामरान ने उसको चुनोती दे दी सेर खान ने हुमायू को दो बार हराया सेर खान यानि सेर सासूरी ने पंदरा सुन्तालिस में चौसा के उद्व में और इन पराजियों के बाद वो इरान भाग गया तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ याद रखेगा एक युद्ध हुआ था चौसा में दूसरा हुआ था कन्नोज में जिसमें हुमायू को सेर सासूरी ने हराया था और फिर वो रखेगा यानि देशकाल परिस्तिती में देखे उसने सुननी होने के बाद भी सिया धर्म को माना क्योंकि इरान का शाह तहमास्प क्या था सिया धर्म को मानता था और उमायू को सियाओं की तोपी पहननी पड़े एरान में हुमायू ने सफाबिद साह की मदत ली और फिर 15 1555 में दिल्ली पर पुना कब्जा किया परंतु अगले बर्स आपको पता है कि हुआ शेडियों से गिरा और उसकी मृत्ति हो गई तो सेसा वसारी हिमाईव के बारे में इतनी जानकारी जो यहां पर है यह आपको ध्यान में रख लेनी है याद रखेगा ठीक है अब आगे इस बात पर आप विज़ार करें तो 1556 से 1605 तो 13 वर्ष की अलप आयू में अकबर समराट बना मेरे पहरे बच्चों और उसके सासनकाल को यहां तीन कालों में माट दिया गया है जो इसे लंबा सासनकाल है तो तीन काल में पहला 1556 से 1570 फिर दूसरा 1570 से 1585 और फिर तीसरा 15 1585 से 1605 तो 1556 से 70 यहां पर जो अकबर था वो स्वतंत्र सासक नहीं था यहनि उसका जो संरक्षण था बैरम खान याद रखेगा स्टार्टिंग में उसके संरक्षण में था लेकिन आइस्ते आइस्ते वो स्वतंत्र हो गया और कौन-कौन से सैन अभियान किये तो उसने सू साकीम और उजबेकों के बिद्रों को दबाने के लिए सेन अभियान किया 1560 में राजपूत सासक शिस शुदियों की राजधानी चित्ताओड और 1569 में रण थंबार पर कबजा कर लिया यह रहा फिर 1570 से पचासी के मद्द गुजरात के विरुद्शनी का वियान हुए तो दिख देगा कि उसने अप सासन पर बैठते ही गुजरात के विरुद्शन ने भियान किया तो आप कहेंगे नहीं भीया यह यह गलत है यह फैक्ट क्या है गलत है पहले नहीं तो यहां पर करोनोलाजी बस याद रख करना है आपको और आपको कुछ भी नहीं करना है ध्या ठीक है इन अभियानों के पश्चात वो पूरब में यानि गुजरात के बाद बिहार बेंगाल और उडिशा गया यह भी याद रखेगा 1589 में मिर्जा हाकिम ने उसके बिरुद विद्रो किया तो यह भी याद रखेगा अब फिर तीसरा कारिकाल 1585-1600 यानि खूब सामरा पर कबजा किया अकुबर ने याद रखेगा कस्मीर को भी अपने सासन के अंदर लिया तो आप देख सकते हैं ठीक है और काबुल को भी अपने तो कांधार और काबुल दोनों पर उसने नियंतरन कर लिया यह पॉइंट आप ध्यान रखेगा और दक्षण भाहरत में भी उ जानाब देश को बनाया और अहमद नगर के कुछ हिस्सों को बनाया आप देख सकते हैं फिर उसके पुत्र जहांगीर यानि सलीम ने उसके सासनकाल के अंतिम बर्सों में विद्रो किया और यही सलीम आगे चलकर जहांगीर कहलाया आप देख सकते हैं फिर जहांगीर आ जा अहोमो अहोम यानि जो असाम में सासन करते थे और एहमद नगर के खिलाफ अभियान चलाए जो पूर्ता सफल नहीं हुए जहांगीर के अंतिम बर्सों में सासन के राजकुमार कुर्रम जो बाद में साह जहां कहलाया ने भी द्रोग किया अब कुछ भी उस टाइब का फैक नहीं है इसी के सासन काल में कांधार को फिर से इरान के सासकों कंट्रोल में कर लिया हाँ इसकी एक उपलब्दिरी 1632 में अहमद नगर को मुगलों के राज़ में मिलाया और बीजापर की सेनावन से इसने सुला किया तो अहमद नगर को इसने मिलाया यह याद रखेगा अब 1678 में साजहां के पुत्रों के बीच उत्रादिकार को ले करके जगड़ा शुरू हुआ अब बताने की ज़रोद ने इसमें औरनग जेब जीता और सा जहां को कैद कर लिया तो अभे समय अपने जीवन का भी अहोमों से युद्ध करना पड़ा लेकिन अहोम को इसने हराया लेकिन फिर उन्हों ने विद्रो किया तो ये सारी बातें हैं इसके बारे में मराठा सरदार सिवाजी के बुरुद्ध मुगल अवियान प्रारम में सफल रहा पर बाद में सफल नहीं रहा याद रखेगा और राजकुमार अकबर ने औरंग्जेब के विद्रो किया ठीक है तो ये एक है कि ये भी आपको धान में रखना है अब औरंग्जेब के बारे में है कि अकबर के बाद यानि ये जो अकबर का विद्रो हुआ इसके सासनकाल में इसने दक्षण भारत में बड़ी इसने बीजापूर और गोलकुंडा दोनों को मुगल राज में मिलाया तो ये पीटी का कुश्चन है कि बीजापूर और गोलकुंडा को किस मुगल सासक ने जो है मुगल सामराजी का हिस्सा बनाया तो बीजापूर और गोलकुंडा बस आप इतना याद रखेगा मेरे प् प्रसित बिद्रो हुए, वो भी आपको ध्यान में रखना है, तो शिक्षों का बिद्रो हुआ, जाटों का बिद्रो हुआ, सतनामियों का बिद्रो हुआ, उत्तरपूर में आहोमों का बिद्रो हुआ, दक्कर में मराटों का बिद्रो हुआ, तो कौन-कौन से बिद्रो इसके काल में हुए आप यहां पर ध्यान रख सकते हैं अब यह एक मैप है अगवर का शासन 1605 तो यह ऑप्शनल के बच्चों के लिए है यानि जो जिनका ऑप्शनल हिस्ट्री है बाकि जीएस वाले बच्चों के लिए यह नहीं है तो स्री नगर कहां इस्थित है ठीक है ना कश्मीर कहां इस्थित है पानीपत कहां इस्थित है दिल्ली कहां इस्थित है मतुरा कहां इस्थित है आगरा कहां इस्थित फतेपूर शीकरी कहां इस्थित है आजमेर कहां इस्थित है चितोड कहा तो यह जो अस्थल है यह जो अहमद नगर देखिए बीजापूर गोलकुंडा तो यह आप मैप देख लीजेगा कंधार का जिक्रा है काबूल का जिक्रा है तो यह ऑप्शनल वाले मैपिंग में इसे आप ले सकते हैं अब आता है उत्रादिकार की मुगल परंपरा तो उत्रादिकार का मतलब की एक सासक के बाद अगला सासक कौन बनेगा तो मेरे प्यारे बच्चों उत्रादिकार की कोई परंपरा थी नहीं ठीक है ना यानि मुगल जो बड़ा बेटा होग वही सासक बनेगा इस नियम में विश्वासी नहीं करती थे तो क्या होता था यानि उत्रादिकार में क्या होता था समस्त पुत्रों में जो है संपत्ति का विभाजन किया जाता था लेकिन फिर भी जो ताकत और होता था इस विभाजन को समस्ता नहीं था यह बड़ा अच्छ पुर्द बंस की प्रथा को अपना दे थ्यानी विभाजन समस्थ पुत्रों में कर दिया जाता था लेकिन ऑबियस है जो पुत्र ताकत वर होता था वो इसको मानता नहीं था तो कोई मतलब नहीं है आएगा नहीं एक्जाम में और मुगलों के पतन का कारण भी एक था कि अधिकार का नियम ना होना तो जब अकुबर के सासनकाल से लेके आकरी मुगलों के अंतिम सासक तक लगातार अपने ही पिता के बिरुद बिद्रो हुए तो समस्या तो रही ही रही ठीक है ना तो ये सारी बाते हैं अब इसके बाद आता है कुछ एक दो फैट कभी कभार प अंबर बरतमान में जैपुर के राधपूर सासक की पुत्री थी जहांगीर की मां साजहां की मां भी एक राठवर राजकुमारी थी वह मारवार जोद्पूर के राधपूर सासक की पुत्री थी तो आप देख सकते हैं यह सारी कुछ फैक्ट हैं जो सामान रूप से आपको जानने है ठीक है ना मुगलों के आने सासकों के साथ संबंद इसमें कुछ भी आपके लिए खास नहीं है ठीक है यहां पर एक सब्द आएगा वतन जागीर या वतन जागीर पीटी में आप से पूर्च सकता है टर्मिनोलोजी में तो समझेगा यानि जैसे मालिजिप मेवार क सिसोधिया राजपूर लंबे समय तक मुगलों से लड़ता रहा लेकिन अबियस हार गया तो मुगलों ने उसका सम्मान किया अकबर ने उसका सम्मान किया और जो उनका राज छेत्र था जागीर थी जिसे वतन कहा जाता था उसको उन्होंने वापस कर दिया और कहा कि इस व कितर होते थे जो हारे हुए राजपूत सासकों को अकबर या मुगल सासक इस आधार पर प्रदान करते थे कि यहां पर आपकी ही सत्ता रहेगी तो पूछ सकता है याद रखिएगा ठीक है ना और यह हमारे लिए भी है सीखने के लिए कि किसी को अपमानित नहीं करना चाहिए यानि यह पराजित करते थे परंतु अपमानित नहीं करते थे अकबर की यही सबसे बड़ी कूप सूर्ती है कि अकबर जैसे ऑप्शनल के बच्चे जो हैं त्यास को जो ऑबियस है उनको अकबर पर प्रशना आता ही आता है तो अकबर इतना बड़ा सासक कैसे बना तो को पराजित किया उनको अपमानित नहीं किया उसने उनको उनके सम्मान को बनाए रखा और यह जो संतुलन उसने बनाया इसी संतुलन की वजह से मुगल राजबंस एक लंबे समय तक यानि सत्ता में और ताकत के साथ सत्ता में बना रखा हाला अकबर के बाद यह संतुलन अगर होता औरंग जेव की जगह तो शिवा जीड़ी का अपमान कभी ना करता अरंग जेव ने किया तो ओरंग जेव के काल में आप देख सकतें बिद्रोहूं की यह लड़ी लगी ठीक है तो यह आप यहां से देख सकतें तो यह हो गया इंग्लिस में भी कंटेंट है यह बता दिया वतन जागीर बता दिया अब आता है दो सब्द मनसभदार और टागिर सोचो बच्चों मैं आप से पूछना चाहता हूं यही प्रस्ण 2019-2020 में आया है कि नहीं आया है कि नहीं जागीर दार और जमी दार आया है मनसभदारी पर भी प्रस्ण पूछे गए ठीक है तो कितना जबरदस्त एंसियाटी होती है तो मेरे प्यारे बच्चों मनसभदार और जागीर दार याद रखे क्या होते थे ठीक है मनसभदार क्या होते है जैसे हम आजकल आयस का एक्जाम आप देर न यूपियस सी का तो जैसे आप आईएस अधिकारी मानेजे मुगलों की सेवा में आने वाले नौकर सा जैसे आयस वही मनसभदार कहला है रट लीजे रट लीजे चलिए बताएए मनसभदार कौन ह मुगलों की सेवा में आने वाले नौकर सा मनसभदार कहला है जैसे आई एस अधिकारी यह क्या कहला है मनसभदार करा है मुगलों की सेवा में आने वाले नौकर सा मनसभदार कहला है आप ध्यान अखे ठीक है ना आई होप आप समझ गये होंगे अब इसके बाद हम आगे ब मंसब, मंसब दार, यानि ये दो सब्दों से बना है, मंसब दार, जरा समझेगा बच्चे, मंसब प्लस दार, दार यानि दारण करने वाला, यानि मंसब को दार, दार मींस दारण करने वाला, तो ये मंसब क्या था, यानि ये मंसब था, सरकारी हैंसियत, उसकी इसी मंसब से निर्दारित होती थी या इसे हम पद कहते थे क्या कहेंगे इसे इसे हम पद कहेंगे तो मनसबदार यानि सारकारी हैसियत या कोई पद तो मनसब में मनसब यानि सिंपल पद सब्द का बोधक था ठीक है ना तो मेरे प्यारे बच्चों और इसी मनसबदार के द्वारा जो मनस जो मतलब नौकर शाह आते थे उनका पद डिसाइट होता था उनका बेतन डिसाइट होता था और उनके उपर क्या सैनने उत्तरदाई तो दिया जाएगा यह जो है depend करता था मेरे प्यारे बच्चों तो एक सब्द आएगा जात ये भी आएगा जात तो जात और सवार दो सब्द आएंगे मेरे प्यारे बच्चों इन मझसबदारों को जात और सवार का पद दियाज जैसे पांच हजार जात पांच हजार सवार समझ गए पांच हजार जात और धाई हजार सवार ऐसे ऐसे उनको पद दे जाते थे या धाई हजार जात और धाई हजार सवार ऐसे ऐसे उनको पद दे जाते थे तो पद और बेतन का नितारन जात की संख्या परarti आनि जात की संख्या जितनी अधिक होती थी वह उत्ना ही बड़ा आये सदिकारी होता था और उसका बेतन भी उतने ज़यदा थाणी 5000 जात और यहां जिसे मंडल आ्यूक तो अ西 क्या होगा यह यानि यह आये से डीम आई होप आप समझ गये होंगे जिनकी जात जादा तो जात क्या होता था पद का बोधक होता था जिनकी जात जादा ठीक है जिनकी जात जादा उनका पद बड़ा जिनकी जात कम उनका पद उससे चोटा जिनका और कम उससे चोटा और सवार क्या होता था सवार होता था यही बेटा उत्तरदाईत, सैन उत्तरदाईत, सवार क्या होता था, सैन उत्तरदाईत, यानि आपको कितने घोड़े रखने है, ठीक है न, ये निन्नदारित करता था सवार, तो यही देखे, पांच जार जात, पांच जार सवार, यानि जितनी बड़ी जाती, उतना बड़ा सवार भी रखना पड़ेगा, आई होप आप समझ गए होंगे, एक बार सारे बच्चे बताएं, ठीक है, ठीक है, एक बार बताएं, पटा-फट, समझ में आया कि नहीं आया, और सेशन को सभी बच्चे लाइक करें, सेशन को सारे बच्चे लाइक करें, ठीक है, तो point किलियर ह हो गया, यहाँ पर सारे बच्चे बताएं, मनसबदार एक बार जब तक बताओ गरी मैं आगे बढ़ोंगा नहीं, मनसबदार किलियर हो गया, कि नहीं किलियर हो गया, इसके बाद एक ब्रेक लेंगे ना, इसके बाद एक ब्रेक लिया जाएगा, लेकिन अभी, यानी, ठीक तो मनसर्दार अपने सवारों को निरिक्षण के लिए लिमलाते थे वह निरिक्षण मतलब उनके जो घोड़े होते थे उनको दगवाया जाता यानि उनके पीछे थपपा लगता था ठीक है ना और जो सैनिक होते थे उनका रजिस्ट्रेशन होता था और उसके बाद ही यानि घोड़ों को दागा जाता था यानि कोई उनके पीठपा लगाया जाता था और सैनिकों का रजिस्ट्रेशन होता था तब ही जा करके उन्हें धन मिलता था मेरे प्यारे बच्चों याद रखेगा और मनसब्दार का बेतन कैसे मिलता था भूमी के तो अब आप समझ गए, यहां कहा गया जो तकरीबन इक्ताओं के समान्ति जैसे अभी हमने इक्ता दिवस्ताम पड़ा, इक्ता क्या होता था? एक्ता किसको मिलता था? यानि जो सासक के सयोगी थे, इक्तादार या मुक्ती होते थे, और ये क्या करते थे? इसी भूछेतर से राजस वसूलते थे, और इसी राजस उसे वो अपनी सेना रखते थे, उसकी देखभाल करते थे, और एक हिस्सा राजसो का सासन को सौपते थे, सेम यही काम, यानि मनसबदार का भी होता था, यही कहा गया. तो मेरे प्यारे बच्चों, जागीर किसको कहते हैं? मनसबदार को अपना बेतन नगद न मिल करके भूमी के रूप में मिलता था, इसी भूम से वो राजस वो एकतरित करते थे, तो जो भूमी उन्पेतन के रूप में मिलती थी, उसे जागीर कहते थे, मेरे प्यारे बच्चों, जो तकریमन एक्ताओं के समान थी, तो क्या मेरे बच्चे, जागीर समझ गे, जागीर क्या होती थी, ठीक है, क्या जागीर समझ में आया, ठीक है, ठीक है, एक बार कमेंट करके बताए, एक बच्चे का बड़ा अच्छा कमेंट आया है, विशाल बदोरिया का, ये कुछ पूछना चाहरे हूं, और मुझे लग रहा है, ये प्रस्न कई बच्चों का होगा, गुरू जी मुझे आपका सब पढ़ाया हुआ समझ आता है, शिक्स क्लास का रिविजन दो बार कर चुका हूँ, बहुत अच्छे बच्चे, अभी आपके साथ हूं, ठीक है, गुरू जी, सारे डाउट के लिए नहीं, फिर में नोट्स बनाऊं या न ncrt है, इस पुस्तक को आप ncrt माने, क्या मानिये, इस पुस्तक को आप ncrt माने, तो अगर हम इस पुस्तक को ncrt माने, तो हम क्या करेंगे, अगर मैं आपकी जगा होता, तो इसी पुस्तक में अंडरलाइन करता, जो important important point है, और उसके बाद अगर कुछ additional point है, तो एक white paper ठीक न और क्या करता यानि कट कट करके इसी NCRT में स्टेपल करता जाता content जो और बाहरी content भी होते तो मैं अपनी उस NCRT यानि इस NCRT कोई नोट्स बना देता ना कि अलग से किसी कॉपी में नोट्स बनाता यह कि NCRT का नोट्स बनाए क्या करे क्या ना करे अब अब क्या करना मैं आपको यहाँ पर बता दिया है ध्यान नकिएगा चैनल और जो इक्तादार होते ते उनमें एक अंतर था मनसबदार मुक्तियों से भिन अपने जागीरों पर नहीं रहते थे और नहीं उन पर प्रसाशन करते थे उनके पास अपनी जागीरों से केवल राजस एकत्रित करने का अधिकार होता था यह राजर्स उनके नौकर उनके लिए एक कत्रित करते थे याद रखे जबकि उनकी सेवा देश के किसी अन्य भाग में होती थी जैसे मालीजे मुझको उड़ीशा में जागीर मिली हुई और मैं हूँ मनसबदार लेकिन मैं कस्मीर में सेवा दे रहा हूं राज्य के लिए मै कस्मीर में युद्ध कर रहा हूं यह इस्तिती होती थी मनसबदारों की लेकिन जो इक्तादार होते थे तो इक्तादार उसी छेतर में रहते थे यानि जिस छेतर में उस सासन करते थे वहीं रहते थे यह हमेशा ध्यान रखेगा लेकिन मनसबदार का छेतर यानि उनकी वाज़स एकत्रित किया जाता था उस भूमी से उसका एकत्री करण कौन करता था उनके नौकर किया करते थे यह कॉंसेप्ट समझ में आया बच्चो ठीक है तो यह सारी बाते हैं याद रखेगा तो बताने कि अबाउशक्ता नहीं है ठीक है तो यह हो गया अकपर के सासनकाल में यह जो जागिरे होती थी इनका साउधानी पूर्बग आकलन किया जाता था थीक है तो यह सारी बाते हैं मनसबदार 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 ठीक है लेकिन धरे-धरे मनसबदार बहुत ज़्यादा हो गए और यही मनसबदारी विवस्ता कोई मतलब नहीं है ठीक है याद रखेगा कि यह आप याद रखेगा मनसबदार यह देखिए सब पिक्चर दिखाया गया है ठीक है तो यह दिखाया गया है कि वहां बरस्टाचार कैसे था यानि बरस्टाचार आज नहीं बरस्टाचार हर टाइम पे अब आता है जब्त और जमीदार ठीक है ना जब्त क्या होता था याद रखेगा और जमिदार मुगलों की आंधनी का जो मुख के साधन था और बच्चे क्या था किसानों की उपस से मिलने वाला राजसु यह important है तो यानि PT का यानि प्रिलिम्स का effect भी है कि मुगलों की आंधनी का प्रमुख साधन क्या था किसानों की उपस से मिलने वाला राजसु ठीक है तो आप देख सकते हैं तो यह जो tax मिलता था वो tax एक एक किसान यह tax जो मिलता था मुगलों को अगबर को तो यह एक एक किसान जा करके वहां नहीं जमा करता था यानि ये किसान जो ग्रामीर कुलीन होते थे या जो गाउं के मुखिया होते थे या अस्थानिय सरदार होते थे जिनको हम जमीदार के नाम से जानते हैं जमीदार इनके माध्यम से रिवेन्यू पे करते थे याद रखेगा इसलिए जितने भी मीडियेटर्स थे मुगल काल में उनके लिए जमीदार का प्रयोग किया गया है याद रखे ठीक है तो जमीदार ये लोग होते थे आई होप आप समझ गये अब आता है जब्त क्या जब्त क्या है यह हम पढ़ने जा रहें जब्त तो अकबर के कि रिश्टर तोडर मल इन्होंने 10 साल के लिए 1570 shake के लिए क्या किया है एक वैवश्था रिवेनियु की डेवलब की जिसे 10 सालाब वैवस्था कहते हैं याद रखेगा ad us wrong on the क्रिशी की कितनी पैदावार होती है क्रिशी की कीमत कितनी होती है क्रिशी भूमी की स्थिति इन सब का साउधानी पूर्वक सर्वेक्षंट किया और जो भी डेटा उन्होंने इकटा किया देखिए डेटा के अधार पर गवर्नेंस वहां भी हो रहा है बगैर डेटा के तो आ टैक्स सुनिशित किया गया इसे हम जब तो पड़ाली कहते हैं यानि जितने भी प्रांथ थे उनको रेवेन्यू मंडलों में बांड दिया गया और फिर हर प्रांथ के लिए रेवेन्यू रेट अलग-अलग तैं किया जिस प्रांथ में ज्यादा उत्पादन होगा वहां ज् बता ही जब्त कहा जाता है याद रखेगा तो मज़ा आया जब्त क्या था प्रिलिम्स में पूछ सकता है एक बार सारे बच्चे बताएं जब्त क्या है यह प्रिलिम्स में आपसे पूछा जा सकता है जब्त क्या है फटा-फट बताएं एक बार और सेशन को लाइक करते चल ने याद रखेगा जब्त, जब्त कहा जाता है। तो आप देख सकते हैं। तो जब्त पढ़ाली, revenue पढ़ाली थी, I hope आप सबको एक सब्द में जब्त पढ़ाली इस एक्यल टो, revenue पढ़ाली अप अब जमिदार ताकत्वर हो गये तो आगे चलके उन्होंने विद्रोह भी किया तो बताने की जरूरत नहीं है अब आता है जब जमिदारी वही इंगलिस में लिखा हुआ है तो कोई टेंचन लेने की जरूरत नहीं है तो आप देख सकते हैं अब आता है अकबर, नामा और आइने अकबरी तो मेरे प्यारे बचों, अकबर के दर्वार में रहता था अबुल फजल अबुल फजल ये सरकारी इतिहासकार था गवर्मेंट, हिस्टोरियन था, सरकारी इतिहासकार था अकबर के काल का यानि अकबर ने अबुल फजल को से कहा कि भाई ऐसा करो कि तुम हमारे सासनकाल का इतियास लिए और अबूर फजल ने यह इतियास तीन जिल्दों में तीन खंडों में लिखा जिसका सीरसक है अकपर नामा यानि अकपर नामा नाम से इतियास लिखा लेकिन इसके तीन जिल्द है यानि तीन पार्ट है पहले पार्ट में पहली जिल्द में अकबर के पूरुबजों के बारे में जानकारी है दूसरी जिल्द में अकबर के सासनकाल की गटनाओं का ब्यूरण है तीसरी जिल्द आइने अकबरी कही जाती है इस आइने अकबरी में अकबर के प परंपरा और संस्क्रितियों का भी बिस्तिरित बनन है आईने अकबरी का सबसे रोचक आया हमें विबित प्रकार की चीजों, फसलों, पैदावार, कीमतों, मजदूरी और राजसुका सांगे की ब्यूरन तो मेरे प्यारे बच्चों अब प्रेलिम्स में आप से पूछेगा क आईने अकबरी में भारत के बारे में क्या कहा गया तो आप देख सकते हैं ये सारी बाते कही गई है इनको आपको याद कर लेना और अकबर नामा पुस्तक लिखी किसने यानि अबुल फजल ने और इसके तीन पार्ट है इसके तीन पार्ट है जिसमें से तीसरा पार्ट है याद रखेगा इसमें तीसरा पार्ट है यानी आईने अकपरी तो याद रखेगा ठीक है यहां तक के सारे पांट किलियर हो गए जब भी किलियर हो जाना है तो आप लोगो CCC type कर दिया करो न तो मुझे लए गया मेरे बच्चे यानी crystal clear crystal clear इस type से अकुबर की नीतियां नजदीक से एक नजर क्या है मेरे प्यारे बच्चों अकुबर की नीतियां नजदीक से एक नजर तो ये याद रखेगा प्रसासन के मुख्य अभिलक्षण अकुबर ने निर्धारित की और प्रसासन की पूरी जानकारी अकुबर नामा विशेशकर आएने अकबरी में याद रखेगा कैसे अबुल फजल कहता है कि यह जो सामराज ये था कई प्रांतों में बटा था तो प्रांतों को सूबा कहा जाता था अब यह भी PT का question हो गया terminology हो गई कि भाई सूबा क्या होते थे terminology हो गई सूबा क्या होते थे यानि सूबा क्या होते थे तो आप देख सकते हैं तो सूबा क्या होते थे बच्चे सूबा प्रांत होते थे क्या होते थे सूबा सूबा प्रांत होते थे याद रखेगा और इनके जो प्रांत पती होते थे वो सूबेदार कहलाते थे याद रखेगा और बहुत important है, लिख देगा कि सुभेदार केवल सैनिक काम करते थे, नहीं, वो राजनेतिक काम भी करते थे और सैनिक काम भी करते थे, यह दोनों point आपको ध्यान में रखना है, तो यह English में हो गया, अब देखिए एक सब्दायगा दिवान, तो यह क्या होता था, जो प्रां में अधिकारी थे जो सुभेदार को मदद करते थे, बक्सी, बक्सी कौन होता था, यानि सैनिक बेतन अधिकारी होता था, जो सैनिकों के बेतन मगयरा की देखबाल करता था, सदर कौन होता था, यानि धर्म और धरमार्त किये जाने वाले कारें का मंत्रिया, पीटी का question है स पीटी आनि प्रिलिव के मद्यकाल में मद्यकाल में सदर क्या था तो मद्यकाल में सदर क्या था आप बताएं मुझे तो मद्यकाल में सदर आप दे सकते धार्मिक और धर्मार्थ कार किये जाने वाला मंत्री था फिर फॉसदार क्या होता था सेननायक होता था और कोतवाल क्य क्या है कोत्वाल कौन होता था नगर का पुलिस अधिकारी होता था तो यह सारे फैक्ट आप याद रख लीजेगा यह इंगलिस में वही कंटेंड लिखा हुआ है अब आता है एक खंड दिया गया है जहांगीर के दर्बार पर नूर जहां का प्रभाव क्या है मेरे पैरे यानि जहांगीर नूर जहां का बहुत सम्मान करता था 1611 में नूर जहां से जहांगीर ने बिवा किया और प्रेम्भ雅 का वफादार था वो जहांगीर की प्रत्य हमेसरा वफदार रही और जहांगेर ने चादी के जो सिक्के उत्किंड किये उसमें जो है एक ethnic अपना और दूसरी तरफ राणी बेगम नूर जहां का नाम लिखवाया तो नूर जहां के सम्मान में चादी के सिक्खे जारी किये तो यह सारी बाते हैं कि बताती है कि वो जो है राज शासन में अच्छा कासा हलत अच्छे प्रक्ति थी तो बस यही है ठीक है अब इसके बाद यहां पर आता है ठीक है आगे पढ़ते हैं अब यहां से एक और सब्द अस्तित्त में आएगा इबादत खाना अब यह इबादत खाना क्या है ज़रा देखेगा 1570 में जब फतेपूर सीकरी में अकबर था उसी समय उलेमा जो मुसलिम विद्वान होते थे ब्रामण जो हिंदु विद्वान होते थे जेसुईट पादरी जो रोमन कैथोलिक धर्म के लोग थे इसके अलामा जर्थरुस्ट यानि पार्शी धर्म के अन्याईयों के साथ धर्म के मामलों पर चर्चा शुरुकी कि धर्म का वास्तविक शुरुब क्या होता है धर्म की प्रकृति क्या है धर्म क्या तो धर्म के मामलों पर जो चर्चा हुई जिस जगा पर हुई उससे इबादत खाना कहा गया तो अच्छा की कि भाई धर्म का वास्तविक शुरूप क्या है क्योंकि वह सभी व्यक्तियों के धर्मों और रित रिवाजों को जानना चाहता था ठीक है ना तो जब यहां पर डिसकुर्शन हुआ तो अकबर को यह समझ में आया कि सभी धर्मों में अपनी अपनी विशेष्टा आया है और खूबिया और सभी धर्म के अनुयाई याद रहें जो कटर होते हैं अपने धर्म को दूसरों पर मनवाने की कोशिस करते तो उसने इस कटरता के नीति को नहीं अपना है और इसलिए उसने एक अब नीति अपना है जिससे सुलह कुल या सर्वत्र शांती की बात क जो बिभिन धर्मों के अनुयाईयों में अंतर नहीं करती आपना इसका केंद्र विंति उसने स्वेकुल की केंद्र विंतिवी केंद्र विंति नीति शास्त्र की एक विवशने सुलह कुल अब ही जिसमें सच्चाई निया और सांति बबगता यानि सुलहे कुल का मतलब है सर्वत्र शांती यानि स्वैशुरता की ओधारणा तो सुलहे कुल क्या है इबादत खाने में विभिन धार्मिक मतावलंबियों की बैठक के पस्चात अकबर ने एक निसकर्ष निकाला कि सबी धर्मों के अपनी विश्यस्ताएं है और हमें कटर प्रता से बचना है इसलिए उसने सुलहे कुल की नीती या सर्वत्र शांती की नीती को आगे बढ़ाया और या सुलहे कुल की नीती प्रिलिम्स में कुश्चन के रूप में आगी सुलहे कुल के बारे में कौन साय स्टेट्मेंट सही है तो यहां लिखा हुआ पहला कि सुल पॉइंट केंदर बिंदु था नैतिक था यानि एक ऐसी देवस्ता जो कि वह सच्चाई न्याय और सांधी पर बल देती हो तो क्या अब सारे बच्चे शुलह कुल पर लिख पाएंगे क्या अब बच्चे शुलह कुल पर अगर सारी पीटी में कोई प्रशनायत हल कर ठीक है ना और इस सुलह कुल पराधारित सासन को चलाने में अबुल फजल ने अकबर की बहुत मदद किये और इसी सिद्धान को सुलह कुल को जागीर ने भी अपनाया साजा ने भी अपनाया लेकिन औरंग जेब ने नहीं अपनाया मज़ा आ गया बच्चे आप देख सकत दियाल लगी है ठीक है ठीक है ये देखिए एक पिक्चर है यानि ये इबादत काने की पिक्चर है इबादत काने में अकबर विबिन धर्मों के बिद्वानों के साथ चर्चा कर रहा है ठीक है न तो वो सारी बाते हैं सुलहे कुल बताने की जरुवत नहीं ये पीटी में और मेंस में आप्शनल वाले बच्चे आप्शनल वाले बच्चे ध्यान रखेगा यहां पर सतर्क रहेंगे ठीक है यानि आप सतर्क रहेंगे ध्यान रखेगा मुगल सामराज सुलह कुल अक्बर्ग की सुलह कुल की नीतिका उसके पुतर जहागी ने इस परकार बढ़न किया है आईए देख एक बार देख लेते हैं सुलह कुल यानि इश्वरिय अनुकंपा के बिस्तरित आचल में सभी बर्गों और सभी धर्मों के अन्यायों की एक जगा यानि किसी परकार का बर्ग भेद और धर्म भेद नहीं मानती है पहला पाण इसलिए उसके विशाल समराज में जिसकी चारों और की सिमाई के वल समुदर से निर्दारित होती थी बिरोधी धर्मों के अन्युहाई और तरह तरह के अच्छे बुरे विचारों के लिए जगा थी यहाँ आसाहिशुरुता का मार्ग बनता है यानी यानी नीती साहिशुरुता वाली नीती थी यहाँ कहां सुलहье कुल में सुन्य और सिया एक ही मजजित में इकटे होते थे और इशाई और यहुदी एक ही गिरजे में प्रारत्ना करते थे याद रखेगा तो उसने का सुलहे कुल सार्बिक सांति यानि सर्वत्र यानि सभी जगह पर सांतिके सिदांत पराधारित था अब एक बार बताएं सुलहे कुल अगर आप लिखना हो तो क्या optional के बच्चे लिख पाएंगे comment करिया optional वाले और क्या prelims वाले अगर पूछ लिया कि निम्लिकित में से सुलहे कुल के बारे में कौन सा कतन सही है तो आप idea लगा पाएंगे चुकि direct ये लाइने नहीं आएंगी वहाँ मैं बार बार कह रहा हूँ NCRT की ये direct पड़ी हुई लाइने कभी नहीं आने वाली है ध्यान रखेगा क्या है ये कभी भी नहीं आने वाली है इसलिए आपको क्या करना है यानि भाव को समझना है, क्या कहा जा रहा है, उसके भाव को समझना है मेरे प्यारे बच्चे, तो यह हो गया सुलेकुल, अब हम आगे बढ़ते हैं, सत्रहवी सताब्दी में और उसके परशात मुगल सामराज, यानि अब स्वभाविक है, मुगलों के पतन की बातचीत है, कुछ भी काम का नहीं है, अगर आप पढ़ने चाहिए, कहानी टाइप में पढ़ सकते हैं, ठीक है ना, तो आखिर अब वही सारी बाते हैं कि मुगलों का पतन कैसे हुआ, तो सभी विवस्था हैं, जब पतन की और बढ़ गई, मनसभदारी विवस्था, जागिदारी कमजोर हुई इसके अलमा बहुत से, कुलीन बर्ग जो मनसभदार थे, वो बहुत ज़्यादा ताकत वर हो गए थे, तो जैसे जैसे मुगल सत्ता पतन की और जजा रही थी, तो जो ये मनसभदार थे बड़े-बड़े, उन्होंने नय राजबन से स्थापित के लिए, जैस अutane हों निजामल मुल्क में, निजामल मुल्क ने, ऐसे आवध प्रांथ में भी, यानि मुगलों से स्वाधिन्ता ले ली गए, केवल नाम मातर की स्वाधिन्ता जो है, रही, केवल नाम मातर की अधिन्ता मांते रह, तो ये सारी बात Information का मुगलों का पतन की हुआ, यान यह चेप्टर कतम हो जाता है और एक छोटा सा एड छोटा सा विज्ञापन ध्यान रखेगा और विज्ञापन क्या है कि वॉच्ट दा हिंदू अनालेसिस बिद मी डेली ऑन यूटूब यहनी शिक्स पीम तेली हम लोग बातचीत करेंगे किस पर बातचीत करेंगे कि आज दा हिंदू साइंस टेक स्पेशल होता है तो सामको छे बजेए लोग्त आते हैं अब हम पढ़ेंगे अगला चेप्टर द्याना के कौन सा चेप्टर ठीक है ना क्लास फाइव सासक और इमारते यानि आप थोड़ा स्पीड से चेप्टर कतम होगे छोटे-छोटे चेप्टर है सासक और इमारते लेकिन मैं 5 मिनट का किवल आपको ब्रेक दूगा यहां पर 5 मिनट का ब्रेक और कोई भी बच्चा फिर जाएगा नहीं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है आप कल्चर वाला पार्ट स्टार्ट हो रहा है 5 मिनट का ब्रेक जिसमें आप भी चाय पानी कर सकते हैं मैं 5 से 7 मिन मैं 5 मिनट का ब्रेक यहां से क्योंकि 4 गंटे लगाता मुझे बोलते हो गया तो थोड़ा समय कुछ नास्ता वगरा कर लूं और तो 5 मिनट का ब्रेक चार गंटे समय लगाता यानि 7 बच के 5 मिनट पर मैं लाइब हो गया था दस मिनट हाला क्लास अपनी खराब हो गई थी तो वो एक अलग बात है लेकिन फिर भी अब मैं 5 मिनट के ब्रेक के बाद आपनों के सामने आ रहा हूं द्यान रखेगा ठीक है बच्चो कि अच्छों के अच्छों के अच्छों के अच्छों के लिए थी थी जिए थी थी आता हूं मैं 5 मिनट का द्रेक ले लीजिए कर ले कि eg बात अच्छों के ले थी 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 ज Cup अच्ब्छों को प्रत्रा हूं को आप बात हूं प्रता हूं ुख पाल श голос praline बाता है यह थी क्वच्छों दो भ्ड़े ह सारी हुआ है Mediterranean झाल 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 तो एक आजाए कि इसके जो है नेत्रितु करता अश्प्रिश समझे जाने वाली जातियों से होते थे दूसरा यह बौधों और जैनों के कटू आलोचक थे यानि खुब आलोचना करते थे बौध धर्म की जैन धर्म की यह पॉइंट आपको याद था कि नहीं नहीं आथा तो एक्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है यह बौधों और जैनों की कटू आलोचना करते थे और शिव तथा विश्णों के प्रती सच्चे प्रेम को मुक्ति का मार्ग बना देते उन्होंने संगम साहित थे ठीक है ना मतलब उन्होंने संगम साहित को बहुत महत दिया बस इतना याद रखेगा नैनार और घुमकड साधू संत थे यह एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर घुमते रहते थे तो अब नैनार और अलवार के बारे में मैंने जो फैक्ट बता दिया यहीं से कोश्चन आएगा मेर पर भी कुछ फैक्ट है उस पर आपके सरकी निगाह है कुल मिलाकर 63 कितने नैनार थे 63 नैनार थे जो कुमहार या अश्प्रिस कामगार किसान सिकारी सैनिक ब्रामन मुकिया सभी जातियों में पैसा पैदा हुए था फिर पीटी का कोश्चन है निमलिखित में से कौन से नै यह सब कौन थे यह कौन थे मेरे प्यारे बच्चों कौन थे यह नैनार थे और नैनार संत जो गीत गाते थे उसके दो संकलन हमें हमारे सामने हैं वह हैं त्यारम और तिरुवाजकम तो यह भी पीटी का कोश्चन है कि त्यारम का संबंद किस से तिरुवाजकम का संबंद ये नैनारों से तो ये पहला paragraph नैनार बेरी बेरी important तो आप इसको रट लीजेगा और अलवार वाला भी बेरी बेरी अलवार संतों की संख्या 12 थी UPSC उल्टा कर देगा नैनारों की 12 लिख देगा अलवारों की 63 लिख देगा तो छोटी छोटी हेर फेर UPSC करता है महबत से आ महिला अलवार संत थी जो इनी पेरी अलवार की पुत्री थी अंडाल तो ये important है निम्लकित में से कौन सी अलवार संत महिला थी अंडाल इसके अलामा तोंडर डिपोडी अलवार नाम अलवार ये ये सब अलवार संत है ये भी prelims में निम्लकित में से कौन से अलवार संत है म और तिरुवाजकम के नाम से संकलित है मज़ा आया के नहीं नैनार और अलवार हमारा खतम हो गया एक रिवीजन आप मारेंगे आपकी कहानी पलट जाएगी मेरे प्यारे बच्चों अब ये सब आपको पढ़ने की जरूरत नहीं संतों की जीवनिया कोई मतलब नहीं है याद रखेगा क्या है यानि यहां से कुछ भी आपको देखने की जरूरत नहीं है ठीक है कुछ भी कुछ भी नहीं अब आता है दर्शन और भक्ती दर्शन यानि और भक्ती का जिक्र है दर्शन यानि संकराचार का जिक्र सबसे पहले किया गया तो बताया गया शंक्राचार इनका जन्म आठवी सताबदी में केरल में हुआ और इनके दर्शन का नाम है अद्वयतवाद यानि उनके इस अद्वयतवाद का आर्थ होता है जिवात्मा और परमात्मा दोनों एक ही है तो बस रट लीजेगा यानि अद्वयतवाद क्यों कहते हैं क्योंकि ये जिवात्मा और परमात्मा को एक ही मानते हैं तो जिवात्मा और परमात्मा परमात्मा यानि जो परमसत्य है और जीव जो मानों है दोनों एक ही है यानि उन्होंने सिख्छा दी कि ब्रह्मा जो एक मात्र या परमसत्य है वह निर्गुण और निराकार है उसे कोई भी प्राप्त कर सकता आराधना के द्वारा संकर ने हमारे चारों और के संसार को मिध्या या माया माना और संसार का परित्या करके अर्था सन्यास लेने की बात गई तब ही आप ब्रह्म की सही प्रकृति को समझ भाएंगे तो आप देख सकते हैं ये अद्वयत वाद है उसके विचार है तो प्रिलिम्स का कोईशन है यह याद रखेगा अद्वयत वाद फिर इसके बाद देखिए अद्वयत वाद के बाद तमिलनाडू में एक महान दाशनिक पैदा हुए 11 सेंचुरी में टाइम सबका याद रखेगा संक्रचार का आठमी इनका रामानुष का इग्यारमी क्योंकि अगर यह याद नहीं रखे मोक्ष कैसे मिलेगा ते इन्होंने का भहिया विश्लू के प्रति अनन्य बक्ति रखेए आपको मिल जाएगा ठीक है और इनका सिद्धान्ता विशिष्टा द्वयत याद रखेगा विशिष्टा द्वयत किसका था रामानुच का था अब सारे द्वयत एक परफ कर देगा विशिष्टा द्वयत वाद और इनके मुखिया कौन कौन थे तो सुमेलित करने को पूछ लेगा विशिष्टा द्वयत चिद्धान्त का प्रतिपादन किया इस चिद्धान्त के अमसार आतमा परमात्मा से जुढने के बाद भी अपनी अलग सत्ता बनाये रखती है यानि शंक्राचार ने का आत्मा और परमात्मा एक ही है, इन्होंने इसमें थोड़ा से अंतर कर दिया ने रिगार, जोके परवरती कालमे उतृरी भारत में विक्सित हुई, जिसे हम भक्ति आंदूलन कहते है, तो रामाणूज और बिश्रिस्टाद्व के बारे में भी सारा पर ल देख सकते हैं ठीक है क्या हो गया यानि सयो आंदोलन होता है वीर सयो आंदोलन यानि तीन लोगों ने तमिल भक्ति आंदोलन यानि तमिल में जो भक्ति का आंदोलन हुआ तीन लोगों का नाम प्रशिद्ध है बसवन्ना रिरट लीजेगा अलमा प्रभू और अक महा देवी इन तीनों ने बीर सेव आंदोलन प्रारम किया तो अब पीटी का कोश्चन है कि बीर सेव आंदोलन का सम्द्ध किस से यानि PT का question है कि बीर सेव आंदोलन का सम्द्ध किस से तो बीर सेव आंदोलन का सम्द्ध बस वन्ना से है अलमा प्रभू से है और अक महाद देवी से मेरे प्यारे बच्चों और यह आंदोलन अगला point यह आंदोलन कब प्रारम हुआ और कहां प्रारम हुआ तो 12th century में बारामी सताबनी में करनाटक में दूसरा fact ये आ गया बीर सयों का मुख्य उपदेश क्या था इन्होंने सभी व्यक्तियों की समानता के पक्च में और जाती तथा नारी के प्रती बेवहार के बारे में ब्रामणवादी विचारधारा के बिरुत अपना प्रबलतर्ग प्रस्तुत किया यानि बहुत positive रहा है यानि जाती बिवहता को नहीं मानता था नारीों को सेकंडरी नहीं मानता था सभी व्यक्तियों में समानता की बात करता था सभी प्रकार के करमकांड और मुर्ति-पूजा का विरोधी था अब मज़ा आ गया कर नहीं मज़ा आ गया यानि बासवणना का वीर सहवाद अब कोई भी प्रस्ण आएगा बीर सहवाद क्या है कहां प्रारंब हुआ कि सताबदी में प्रारंब हुआ कौन-कौन इससे संबंदित है इनके सिधान्त का मुख्य जो है विचार क्या है इसी पैराग्राफ में सारा हो गया मजा आया कि नहीं मजा आया बासु अन्ना मेरे प्यारे बच्चो यह तो आपको जरूरत नहीं है महराश्ट के संतों का जिक्र आएगा तो अब भगति संत पढ़ने जा रहें महराश्ट के तो मेरे पैरे बच्चो यहां कहा गया है क्या कहा गया कि त्यरामी से सत्रामी सताब तक महराश्ट में अनेकानेक संत कभी हो और उन्होंने मराठी भासा में गीत अब देखिए ग्यान एतुरा तो सबसे पहले ये करम भी पूछता है पहले आए ग्यान एश्वत दूसरे आए नाम दियो तीसरे आए एक नात और चोथे आए तुकरा और एक इस्त्री भी आए शकुबाई और एक परिवार भी आया चोखा मिठा ठीक है ना जो महार जाती का परिवार था तो इतने लोग यानि महाराश के भक्त यांदोलन से संब्धित रहें इसको याद रखने के लिए ज्यान एतुरा ऐसा आप एक फार्मूला बना सकते हैं ज्यान से सबसे पहले ज्यान एश्वत फिर दूसरा नात से नाम देओ एसे एक नात और तुरा से का नाम और किताबों में नहीं मिलता है cncati मिला शकुबाई भी थी याद रखेगा और एक ऐसा परिवार था जो आइस्पिर सता चोखह मेठा का परिवार जिसको भी आद रखें चोखह मेठा का परिवार तो चोखह मेठा नाम भी याद रखें और यह इन्होंने अपना बनाया पंधरपुर में बिठल यानि पंधरपुर में विश्डू का एक मंदिर बनाया तो इनका यानि महराष्ट के संतों का पवित्रस्थान था पंधरपुर याद रखेगा ठीक है तो बस यही आपको याद रखते हैं और भगवान बिठल की नों ने जो आराधना की उसस बार करी संपरदाय Congratulations का से घाख है और मदलब अराधना कहा हुए पंढर पूर में महाराष्ट में किसने की यानि महारास्ट के संतों ने और इसे बिठल कीए driven 수00ить are अब प्रीय झूच रूयал बारकरी संपरदाय का जन्म कैसे हुआ अब आप लोग बताई देंगे तो बारकरी संपरदाय को जन्म दिया जो पंधरपुर की वास्तिक तीरत यात्रा पर जोड़ देता है यानि बारकरी संपरदाय कहता है कि पंधरपुर की वास्तिक यात्रा सभी बक्तों को करनी चाहिए मज़ा आया के नहीं मज़ा आया देख सकते हैं यानि जो काम का है वो जवर्दस्त रूप से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ जो काम का नहीं उसको skip करता चला जा रहा हूँ याद रखे ले तो वही सारी बाद है संद कभियों का स्वभाव क्या था सभी परगार के कर्म कांडों पर धोंगों पर जन पराधारित समाजिक अंतर जो होता उन सब का बिरोध किया यह महरास्ट के संत ऐसे थे ने उन्हें सन्यास के विचार को भी नहीं वारे सन्यास लेने की ज़रूत नहीं है यानि समान निवक्ति की तरह रोजी रोटी कमाते हो परिवार के साथ रहते हुए भी आप यानि इश्वर की अराधना कर सकते हैं याद रखेगा ठीक है तो बस आप देख सकते हैं यह हो गया आपका यहां से कम्प्लीट संथ तुकाराम का एक अभंग आप देखा पीटी का क में यह टर्मिनोलॉजी अभंग मेरे प्यारे बचुरट लीजेगा अभंग क्या है मराटी वक्तिगीत है तो यह भी एक पीटी का फैक्ट हो गया अभंग क्या है मराटी वक्तिगीत है अब इसलाम और सूपी मत के बारे में कि संतों और सूपियों में बहुत अधिक समानत तो एक दूसरे से इन्होंने बहुत कुछ लिया भी याद रखेगा ठीक है इसलाम ने एक इस्वर वाद भानी एक इस्वर के प्रती पूर्ण समर्पन की बात की तो आप देख सकते हैं और इसलाम जब जटिल होने लगा तब सूफियों उनी इसलाम के अनियायों में से एक ग बल दिया सूफी लोगों ने मुस्लिम धार्मिक विद्वानों द्वारन निर्धारित करमकांड और आचार सनिता को अस्विकार कर दिया वह सूफी संत ईश्वर के साथ उसी प्रकार से जुड़े रहना चाहते थे जिस प्रकार से एक प्रेमी अपनी प्रेमिका से अधिता इनके नाम आप याद रखेगा यह हिंदुस्तान के नहीं मत देश्या के ठीक है और नाथ पंतियों सिद्धों और योगियों की तरह सूफी यही मांदितिक दुनिया के प्रित अलग मजरिया अपनाने के लिए दिल को सिखाया पढ़ाय जा सकता ठीक है ना तो यह तो आप देख सकते हैं यहां ही मजा ही मजा है क्या है यहां भी मजा ही मजा है तो मेरे प्यारे बच्चों फिर कहा गया इक ग्रहमी सताबदी में अनेक सूफी जन्मत धेशिया श्याकर हिंदुस्तान में बंदे लगे तब आप देख सकते हैं ये सूफी आने लगे जैसे सूफीयों का एक गुट आया जिसे चिस्ती कहते हैं जानी चिस्ती सिलसिला कहते हैं तो चिस्ती सबसे ज़्यादा प्रवावशाली था और इसमें कौन-कौन थे अजमेर के ख्वाजा मुदिन चिस्ती दिली के कुद्बुदिन बक्तियार काकी पंजाब के बाबा फरी दिली के कुद्बुदिन अवलिया और गुलबर्ग के बंदा नवाज गिशुत राज अब ये most important fact हो गया यानि इन में से किसका संबन सूफियों की चिस्ती सिलसिला से तो मैंने सब बता दिया कौन सा अस्थल और कहां पे रहने वाले हैं ये most important है मैंने पहले बता दिया आप इसको याद कर लिजेगा ठीक है ना अब आएगा एक सब खानका खानका यानि बैठने का स्थान सुभी संत इनी खानकाओं में बैठकों का आयोजन कहते ते जहां बहुत से लोग आते थे और शूपी लोग अपनी बाते कहते थे ठीक है ना बात में यहीं खानका तीरतास्तलों के रूप में कंवर्ट हो गए तो आप देख सकते हैं यह आपको यहां पर है मालिक प्रभू की खोज यह सब मतलब ही नहीं यह सब्द आगा जलालुद्दीन रूमी 13 सदी का महान सूपी सायर था और हिंदुस्तान का नहीं इरान का रहने वाला था तो पीटी के लिए इसको भी आद लाओ तो 13 सदी के बाद उत्री भारत में भक्तियांदोलन की एक नई लहर आ गई अब आप देख सकते हैं ठीक है ना तो एक नई लहर आ गई भक्तियांदोलन की एक नई लहर कौन आये कबीर आये बाबा गुरुन नानक आये इन्होंने करमकांडों को बिलकुल जाती गज जो भेदभाव उसको त्यागने की बात करी, रोणियों को छोडने की बात करी, तुलसी दास आगए, शूर दास आगए, ठीक है ना तो इन सब के बारे में आपने पढ़ाई है बताने क्या उचकता नहीं तुलसी ने रामचरित मानस की रचना करी, शूर दास ने कई पुस चतापती तो आप देख सकते हैं ठीक है ना और विश्णु की भक्ति पर उन्होंने बल दिया असमिया भासा में कविताय और नाटक लिखे उन्होंने नाम घर इस्थापित करने की पदती चलाई यानि कविता पाठ और प्रारतना घर बनाने की प्रता चलाई नाम घर तो पी समके संकर देवने इस प्रकार के आप जो है फैक्ट देखे कितने कितने इंपॉर्टेंट है और यह दुनिया की किसी किताब में नहीं यह केवल NCRT में इसी पनंपरा में दादु द्याल रवी दास मीरा भाई इन सब का भी नाम है मीरा भाई का समय सुलामी सताब्दी है य जो आइस प्रिस जाती के थे उनकी अन्यूआई बन गी यानि मीरा भाई के गुरू थे रवी दास संत रवी दास यह आप याद रखेगा क्रिश्ण के प्रतिप्रेम और मीरा के बारे मताने की जरुवत है नहीं है आप सब को सब अच्छे से पता है तो यह सब देख सकते हैं यहाँ पर यानि क्या-क्या चीजे इंपॉर्टेंट है यह सब क्या है यह इंपॉर्टेंट नहीं है क्या गाते थे तो बजन गाते थे थीक है मेरा दौरा रच्छा गया गी तो ये सब आपको कोई मतलब नहीं पड़ने का क्योंकि ये एक्जाम में पूछे के नी कभीर के बारे में आप सब जो हिंदी साहिट वाले होंगे तो बहुत कुछ पढ़े ठीक है ना तो कभीर की एक रचना है जिसे हम बीजक के नाम से जानते हैं किसके नाम से बीजक से ठीक है ना बस इतना ही ज्याद रखेगा कि मुसल्मान जुला यानि उनकर परिवार में उनका जनम होता बीजक उनका प्रशिद्ध गरंत है ये घुमनतु थे एक अस्तान से दूसरी जगा घुमते थे और इनके जो बजन है वह गुरु गरंसाहब पंचवाणी और बीजक में संग्रहित्यों सुरक्षित है तीन पुस्तकों में इनके बजन संग्रहित है रट लीजगा पहली गुरु गरंसाहब दूसरी पंचवाड़ी तीसरा बीजक में तो बस कबीर कबीर के बारे में बाकी और सब आप लोगों को पता कबीर की एक रचन कोई मतलब भी नहीं इसको पढ़नेगा कभीता थोड़े पढ़ना है आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है ठीक है तो यह सारी बाते हैं कभीर वगरा के बारे में बहुत डीप आप सब जानते ही जानते हैं इतना उनके बारे में स्कूली सिक्षा में पढ़ चुके अब आता है गुरु नानक का समय 1489 से 1549 इनक का जन्म का हूँ था तलवंडी पाकिस्तान में ननकाना साहब में इनका जन्म हुआ था याद रखेगा ठीक है न तो बस और गुरु नानक ने करतारपूर यह इंपॉर्टेंट रावी नदी के तट पर डेरा बाबा नानक में एक केंद्र स्थापित किया तो इसको भी भारण है याद रखेगा तो बस आप कुछ भी फिर इसके बाद इसमें एक सब्द आएगा धर्मसाल जो पहले आज गुर्द्वारा कहते थे उसको पहले धर्मसाल कहते थे बस इतना याद रखेगा बाकियों कुछ भी यहां से पढ़ने की जरूरत नहीं और अपनी मृत् नानक ने अपना अन्युआई चुन लिया था और वो थे अपना उत्रादिकारी चुन लिया था वो थे लाणा जो बाद में गुरु अंगत के नाम से जाने गए ठीक है ठीक है तो यह सारी बातें आप देख सकते हैं और गुरु अंगत के तीन उत्रादिकारियों ने भी अपनी रचनायन नानक के नाम से लिखी इन सभी का संग्रह गुरु अर्जुन ने 1604 में किया इस संग्रह में शेख फरीद संद कबीर भगत नाम देओ गुरु तेख बाहदुर जैसे सूफियों संतों और गुरुओं की बाड़ी जोड़ी गई तो आप देख सकते है 1706 में इस ब्रिहत संग्रह को गुरु तेख बाहदुर के पुत्र वाउतुरा दिकारी गुरु गोविन संग्ने परमालित किया आज इस ग्रंत को पवित्र गुरु ग्रंत साब के नाम से जाना जाता आप इसे पढ़ सकते हैं मेरे पहरे बच्चों सारा फैक्ट है एक बार पढ़ लीजेगा जैसा भी ग्जाम में होगा देखें सत्रहमी सताब्दी के प्रारम से केंद्रिय गुर्द्वारा हरमंदर साहिब जिसे स्वन मंदिर के आसपार रामदास पूर सहर जिसे अमरित सर कहते हैं उसका पहले नाम क्या था रामदास बिक्सित होने लगा था तो जब यह घटना होई तो सत्रहमी सताब्दी में सिख आंदूलन का राजनिति करन पुरूबा जिसका प्रणाम ही होगा कि 1699 में गुरु गुबिन सिंग ने खालसा की संस्था का निर्माण गया पीटी के कोईशन ने खालसा की संस्था किसने बनाए गुरु गुबिन सिंग जुआ स्था आगर अगर मजद को तुरंद लाइक कर दीजिया और अब हम लोग आगे चेप्टर नमबर नाइन पे मेरे प्यारे बच्चो बिग्यापन यही है कि साम को 6 बजे Watch the Hindu Analysis with me daily on YouTube at the red 6 p.m. मेरे प्यारे बच्चो तो अब आगे हम चेप्टर नमबर नाइन पे छेत्री संस्कृतियों का निर्माण तो यह बहुत खास नहीं है यह भी ठीक है ना चेर और मलयालम का भी कास तो यह बहुत important नहीं है मैं इसमें बहुत ज़्यादा गोशूंगा नहीं ठीक है ना बस केवल छेत्री संस्कृतियों पूछता नहीं है ठीक है तो जो काम की होंगी वो मैं बता दूँगा यानि important fact बाकी यहाँ पर आपको देखने की जरुवत बिल्कुल नहीं नुवा चेप्टर चेर और मलयालम भासा अब आप यहां से देख सकते हैं तो मलयालम भासा क्या है केरल की भासा है तो कोई पढ़ने की ज़रुवत ही नहीं इसमें कोई मतलब नहीं है याद रखेगा ठीक है केरल में चेरों का सासन था अब एक पुस्तक का नाम है गा चोधामी सताब्दी में एक पुस्तक लिखी जाएगी लीला तिलकम क्या लिखी जाएगी लीला तिलकम जो व्याकरण ब्याकरण का ग्रंथ है इसलिए इंपॉर्टेंट है लीला तिलकम मैंने बता दिया इसको आप रट लीजेगा बस और कुछ यहां से पढ़ने के ज़रूत नहीं जो इंपॉर्टेंट हो मैं आपको बता ही दे रहा हूं बाकी और ठीक है अच्छा उडिशा का जो जगनात मंदिर है इसके बारे में जान लिजेगा कि बिश्डू की उपासना के लिए ये प्रशिद्ध है तो इसलिए हमेशा याद रखेगा उडिशा के जगनात मंदिर में बिश्डू की उपासना होती है ऐसा कोई प्रशिद्ध पूशा हुआ है ठीक है 12 सताबदी में गंग बंस का एक सासक्ता राजा अनंत बर्बन उसने पूरी में पुरिशा के पूरी में पुर्शोत्तम जगनात के लिए एक मंदिर बनवाने का नेच्चे किया उसके बाद 1230 में राजा अनंग भीम तिरतिया ने अपना राज पूर्शोत्तम जगनात को अपित किया और स्वयम को जगनात का प्रतिन्युक्त किया यानि कि जगनात के नाम से सासन के जैसे जगनात की खाणाओं रख करके सासन करना तो यह दोनों फैक्ट आपके लिए इं है फिर उसके बाद यहां पर कुछ भी इंपॉर्टन नहीं है जयान रखें यहां पर कुछ भी नहीं है ऐसा बिटिस लोगों का जिकर कहा गया यहां पर कुछ भी इंपॉर्टन नहीं है याद रखेगा छेत्री संस्कितियों में ठीक है ना कुछ भी नहीं है ऐसा जो एक् नहीं देगा। कथक निरृत् aquí कहानी तब है कथक सब कथा से निकला है कथक कहा यह आप देख सकते हैं तो यह सब रास ऎम तो सब कुझ कद आपके काम का नहीं सास्थ्य निरृत तो ऑगते ही पड़ते हैं तो यह हमारे लिए कुछ भी important का हिस्सा नहीं है ठीक है ना तो यह आप बिल्कुल सास्त्री निर्त चुकि हमें अलग से पढ़ना ही पढ़ता है अब चित्रकला लग चित्रकला की परंपरा तो अब यहां पर देखिए मुगल बासा अकबर जहांगीर और सा जहां के बारे मे कि नोंने कुछल चित्रकारों को सरक्षन पर्पुदान किया लेकिन detail नहीं दिया गया है तो जब detail आएगा तब पढ़ेंगे अभी बेकारी अभी हमारे लिए यह important नहीं है क्योंकि हमारे लिए important है कि कौन से चित्रकार अकबर के काल में थे कौन से चित्रकार जहांगीर के काल में थे यह परकार का तो ऐसा कुछ है कुछ ही नहीं तो यह केवल एक एक जो है बरणन सा है तो बरणन पढ़ने कोई मतलब नहीं है ठीक है ना और हिमालय की तलहटी में यानी हिमालय चेत्र में एक बसोली सैली का लगुचित्रकला बिक्सित हुई तो आप इसको याद रखेगा ठीक है अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यह भी कुछ खास नहीं है तो छेत्री संस्कृतियां कोई मतलब नहीं है यह सब ठीक है और जो काम की हैं वो मैं बता ही रहा हूं जहां पर मैं टिक लगा दे रहा हूं एक छेत्री महासा अब छेत्री महासा है जाते हैं आपको पता है याद रखेगा ठीक है तो यह सब भी ठीक है बंगाली संस्कृती ही वो अब जैसे गवड़िये बैशनओं आंदुलन्द और इसके नेता स्री चैतन्य देव का संबंध किस से है तो आप इसको याद रखेगा ठीक है ना और फिर है वाकिय और कुछ हापको पढ़ने की दरूबत नहीं है अब 你 कू अ गुना मती तीन नाम याद रखे का मैय नाम को गोपीचंद्र और तंट ये शन्यासी थे नात पंद के याद रखे गा व माकि weight है भी आपको दरूबत नहीं है और भी पार भी दरूबत chegou कभी आपgam मन करें फस्ट टाइम पढ़ना सरसरी निगासी स्पीड से ऐसे करके पढ़ लिजागा बाकि और इसमें कुछ भी अपने एक्जाम पॉइंट आप उसे अब पीर क्या होता है पीर क्या होता है आध्यात्मिक मार्दर सत्यानि जो हमें अल्ला के बारे में सारी बातें सही सही ब आपको बिल्कुल देखने की जरूरत नहीं है इंग्जाम प्उैंट आप उसे में कुछ भी मसाला नहीं है ठीक है तो यहापको면 मतलब नहीं है डी थीक है तुब यह कुछ भी मतलब नहीं तो आपका नाइन चेप्टर भी कंप्लीट हो गया मज़ा आ गया बच्चे अब एक छोटा सा विज्यापन यहां पर आपका होगा यानि एक छोटा सा विज्यापन होगा वॉच्ट दा हिंदू अनालेसिस बिद में डेली ऑन यूटूब एट 6 पीम यानि आज भी होगा मंड स्टेट सिबिल सर्विजस पास करना चाहते हैं तो भी यानि स्टेट PCS का एक्जाम अब हम लोग आ गए मेरे प्यारे बच्चों क्लैपिंग कर दीजिए आखरी चेप्टर पर आ गया मज़ा आ गया मज़ा गया यह भी यानि पोलेटिकल है बहुत ज्यादा इंपॉर्टे अब हाई वही मुगल सामराज का पतन है राज्यों का उदय यही सब राजपूतों की वतन जागिर यह सब हम पढ़ चुके हैं तो इस चेप्टर में भी कोई दम नहीं है मेरे प्यारे बच्चों मुगलों का पतन हैं सोवान सोवान देख सकते हैं 1707 में औरंग जेब की मृ तो बताने की जरूतनी अट्रामी सताब्दी में कौन-कौन से नहीं राज्यों का गठन हुआ आए यहां पर देखते हैं ठीक है ना तो यह मैप बिल्कुल मत करिएगा मुगल सामराज और परवर्दी मुगलों तो बताने की जरूतनी जो है यानि औरंग जेब ने दिकारी नहीं थे जमा और हासिल का अंतर होने लगा तो बहुत सी बाते हैं ठीक है ना तो इसलिए ये इनका पतन हुआ और इनहीं के आउसेसों पर छोटे छोटे राज्यों का उदे हुआ यही बात यहां बताई गई है मेरे प्यारे मच्चों क्या बताए गया है यही बा गटनाएं भी जैसे इरान के साथ सकत नादिर साह ने 1749 में दिली पर आकर्मण किया और इसने जो है मुगलों की सत्ता के पतन को और नजदी कर दिया इसके बाद नादिर साह के आकर्मण को एहमद साह अबदाली लगातार आकर्मण करता रहा उसने 1749 से 1761 की पांच बार उ पांडना है नादिर साह का दिली पाग कोई मतलब नहीं है इसको पढ़ने का उसने क्या किया ओवियस नर्संगहार किया ठीक है तो अब परवर्ती मुगलकाल में जो एलीट गुरूप था जो अभिजात्य बर्ग था जो बड़े-बड़े अमीर थे वो दो गुटों में ब और यही जो यह दरवार में इरानी और तुरानी गुटबाजी करने लगे और कभी वो एक रात इरानी किसी मुगल सासक का समर्थन करता तो तुरानी किसी दूसरे उत्राधिकारी का समर्थन करता और पूरा यानि इन ही के हाथों की कटबुतली बने रहे और अंजेब के ब बस बताने की जरूवत नहीं है, इसमें मुगलों के पतन का एक्जाम में तो आना ही नहीं है, प्रिलिम्स में जो मैंने बता दिया, कौन आप देखे, मोटे तोर पर अट्रामी सताबदी के राज्यों को तीन परस पर ब्यापी समुह में बगबाटा जा सकता है, पहला आवद बेंगौल वा हैदराबाद जैसे वे राज जो पहले मुगल प्रान थे, ठीक है ना, दूसरा, हालांकि इन राज्यों के सासकाति सक्साली थे और काफी हद तक सोतन थे, पर उन्होंने मुगल बास्ताओं से अवचारिक तोर पर अपने संबद नहीं तोड़े, दूसरा, ऐ ऐसे राज थे, जो मुगलों के कुर्णे सासंकाल में वतन जागीरों के रूप में काफी सुतंत्र थे, यानि जो राजपूत परधेश सामिल थे वो सुतंतर हो गए, तीसरी रेणी में मराट surrounds रिकार यानि मुगलों से सुतंत्र हो गए, लडाई करके तो तीन प्रकार गो आजेते तो आपको इसमें भी बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है यह जब हम मेरे प्यारे बच्चों बारामी क्लास के अंसीयाटी पढ़ेंगे विपिन चंद्रा मैं अभी से बताया देता हूं अट्रामी सताब्दी विपिन चंद्रा की जब ओल्ड पढ़ेंगे आप देखेंगे पहला चेप्टर ही है यही अट्रामी सताब्दी का भारत तो हम और विस्तार से पढ़ेंगे बहुत अच्छे से पढ़ेंगे तो पुराने मुगल प्रांतों से जिन उत्रादिकारी राज्यों को अद्धोगा उनमें अवद बेंगाल और सादत खान था बेंगॉल का संस्थापक मुर्शीत कुली खान था और हैदराबाद का संस्थापक निजामुल मुल्क आसप जाथा यह तीनों नाम आप याद रखेगा इनका मुगल दर्वार में उचा अस्थान था याद रखेगा ठीक है ना तो यह सारी बाते थी और इन आने की ज़रूरत नहीं है एक यह हो गया है और ठीक है कि आ और है राज्ज का युद्ध हमेशा महाराठों से चलता रहता था और तेलगु शिनन नयकों के साथ इनका युद्ध चलता रहता था तो यह हला पढ़ने के जरूरत नहीं कोई मतलब नहीं बच्चे आवद, आवद की अस्तापना, बुरहान उल्मुल्क, साधद खान को 1722 में आवद का सुवेदान नुप किया गया था, धीरे-धीरे उसने अपनी सुतन सत्ता की अस्तापना कर ली, याद रखेगा, बस और इसमें कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, वाकिया और कुछ मत पढ़िएगा, बेंगॉल, बेंगॉल में प्रांत पतिता मुर्शित कुली खान, देरे-देरे इसने भी मुगल नियंतरन से अलग हो गया, मेरे प्यारे बच्चों, बस, तो मुर्शित कुली खान ने बेंगॉल की अस्तापना करी, तो बताने की जरूरत नहीं है, ठीक ह मैं बारहमी क्लास के इंसियाटी जब होगी, तो इसमें बहुत बहुत अच्छे से दिया गया, इसलिए इसमें बहुत ज़्यादा राजपूतों की वतन जागिरी मैंने बताये दिया, वतन जागिर जो उनको सेवा के बदले में सम्मान के साथ मिलता था, तो ये आप बस व स्वतंत्र हुए, फिर आजादी शिक्षों ने भी आजादी हासिल करी, ठीक है, और खालसा अगर आपने अभी पीछे पढ़ाई, ठीक है, अब ये सब आपको अगली एंसियाटी में विस्तार से समझने को मिलेगा, तम मजा आएगा, ठीक है, तो यहां पर किवले एक रखेगा, पेश्वा इनके प्रदान मंत्री होते थे, एक दो फैक्ट आप दिमाग में रखेगा, फिर इसके बाद पेश्वाओं की देखरेक में मराठों ने एक अत्यंत सफल सैन संगठन बना लिया, और 1720 से 1720 मराठा समराज का काफी दिस्तार हुआ, दो सब्द यहां आएंगे चौत और सरदेश मुखी, यह वसूलते थे, तो चौत क्या होता था, जमीदारों द्वारा वसूले जाने वाल, भूराजर सुका 25 परसे, दक्कन में इनको मराठा वसूलते थे, और दूसरा था सरदेश मुखी, दक्कन में मुख के राजर संग्रा कर्टा को दिय जाने वाल, भूराजर सुका 9 से 10 परसे, चौत होता था, यानि कि एक प्रकार का ऐसा करता जो दक्कन के विभिन चेत्र मराठों के आकर्मन से बचने के लिए मराठों को दिया करते थे, और सरदेश मुखी ऐसा करता जो विभिन मराठा चेत्र में आने वाले देश मुख, यानि जमीदार जो सिवाजी को दिया करते थे, उसे सरदेश मुखी कहते थे, तो आप बस दो प्रकार के टैक्स आपको याद रखने है, बाकि कोई मतलब नहीं है, 1737 में दिल्ली पर मराठों ने धावा बोल दिया, यह यह सारी बाते बताए गई है, 1771 में पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठे अकेले लड़े और सब कुछ नस्ठ हो गया, आप सबको अच्छे से बताए, ठीक है, तो यह सारी बाते हैं, जो पढ़ने की जरूरत नही है, क्योंकि हम आगे की इसे बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, इसलिए यहाँ पर क्योंकि बहुत अच्छे से विस्तार नहीं दिया गया है, तो पढ़ने दो होते हैं, जाट 17-18 सताब्दियों में इनकी भी सत्ता सुद्रिल हो गई, ठीक है, तो जाट राजवन्स की इंटरेस थापित किया, देख सकते हैं, यहीं मुगलों की काल में जाट भी सतंत्र होने लग गए, ठीक है, तो यह सारी बाते हैं, और बस बाकिया और कुछ भी देखने की जरूरत नहीं, फ्रांसीसी करांती तो हमें यहाँ पढ़ने की जरूरत ही ने, बेशुद्यास में पढ़ी जाएगी, तो यह हो गया, यानि 10 के 10 शिप्टर कतम, एक विज्ञापन बच्चों, अच्छी वाली क्लैपिंग हो जाए, मज़ा आ जाएगा, साम को 6 बजे, Monday to Sunday, लाइब रहना है, याद रखे, बाद में मत देखे, लाइब रही है, तब मतलब मुझे भी मज़ा जाए, कि जाब वाले भी देख सकें, कैसा लगा बच्चों, मज़ा आया कि नहीं मज़ा आया, एक क्लास में सब खतम, कैसा लगा, कैसा लगा, कैसा लगा, कैसा लगा, मेरे प्यारे बच्चों, तो जो भी बच्चे, complete UPSC, थोड़ा बिज्यापन हो जाए, आन एकेडमी प पर कोर्स ले करके जुड़ सकते हैं, कोई भी जानकारी अगर आपको एडमीशन से संबंदी चाहिए, इसके live code यानि मेरा code है, तो इस नंबर पर ये मेरे counselor का नंबर है, इस नंबर पर आप call कर सकते हैं, और I hope कि आप सबको मज़ाया होगा, जो 2023, 24, 25 जब की भी आप त्या इन्रोल कर सकते हैं, history optional जल्द आएगा, वीडियो पसंद आया हो, like जरूर करिए, please like फटा फट, जिन से भी by mistaken रह गया हो, session को like कर दीजे, unacademy offline mock test bill लेने जा रहा, अगस्त 22-25 दिल्ली जैपुर लगनौ, SK live code के साथ आप उसमें भी enroll कर सकते हैं, इसके लाएं, CSC assure unacademy का एक admission process है, जिसमें अगर 2 साल का लेते हैं, तो 1 साल unacademy आपको 3 यानी 2 साल का क्योल पैसा लगेगा, 1 साल extra हो जाएगा, 3 साल, कोई भी ज telegram channel है, इस पर आप connect हो सकते हैं, जहां पर आपको PDF मिल जाएगी, मेरे प्यारे बचो, thank you so much, बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत आशिरवाद, और उम्मीद करता हूँ कि आप सबने class enjoy करी होगी, और comment करके बताएगा, क्या ये अच्छा नहीं है, daily एक घंटा कभी class है बच्चे, okay मेरे बच्चों, bye bye thank you so much, बहुत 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 प्यार, बहुत बहुत आशिरवाद, thank you, जैहें, let's create, God bless